हाँ जी तो जनता जनादन को प्रवीन चौधरी यानि के PC वाबा का तह दिल से वापिस से नमस्कार कैसे हैं आप सभी लोग जितने भी बच्चे आथ CSWT में हैं उनको वापिस से वह यहाँ पे गुड न्यूस जो है वो देना चाहूँगा वो यह कि आप सभी लोगों के लि प्रवाइट करेंगे और तेसरी सबसे अच्छे वाली बात वह यह कि जो आपका पूरा का पूरा मॉड्यूल है पूरा मॉड्यूल पूरा मॉड्यूल इन डेप्थ ठीक है पहले पेज से लेके आखरी वाले पेज तक पूरा मॉड्यूल आपको हम कवर करके देंगे और इ कि पैसा कितना लिया जाएगा आंसर है जीरू रुपीस not even a single penny एक single पैसा भी आपको पे करना नहीं पड़ेगा completely पूरे तरीके से आपको क्या लेगा ये free of cost रहेगा पूरा free of cost ठीक है apart from that शायद आपने ध्यान दिया होगा कि हमने economics जो है वो भी एक chapter record करके डाला था ठीक है और फिर इसके बाद में हम आज जो पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम क्या है legal aptitude and the logical reasoning देखे साब अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ logical reasoning के बारे में तो प्रवीन चौधरी is never a good choice मैं आपको logical reasoning जो है logical reasoning जो है वो मैं आपको अच्छे से नहीं पढ़ा पाऊंगा हाँ अगर यहाँ पे logical की spelling ल-ए-ड़-व-जी-आई-सी-ए-ल होती ठीक है तो मैं पढ़ा सकता था reason being what? reason being कि मुझे जैसा मैं आपको बताए कि eco and law ठीक है यह दो चीजों का knowledge है जो कि मैं पिछले 9 सालों से पढ़ा रहा हूं ठीक है तो ecology अगर आप बात करेंगे तो उसको मैं अच्छे साब को ज़रूर पढ़ा सकता हूं and हाँ अगर मैं यहाँ पे legal aptitude की बात कुरी यानि कि law अगर मैं बात करूं तो आगे चलके जब आप CS executive में आएंगे ठीक है and even जब आप CS professional में जाएंगे यानि कि सिरी सिरी बात यह है कि जब आप CS field में enter होते हैं वहां से लेके जब आप CS को टाटा बाय बाय बुलके जाएंगे CS studies को टाटा बाय बुलके जाएंगे जब आप CS बन जाएंगे उस time तक मैं आपके साथ में बना रहूँगा ठीक है CS executive के अंदर तकरीबन 5 subject ऐसे हैं जो कि मैं आपको पढ़ाता हूँ पहले group के अंदर 3 और दूसरे group के अंदर 2 फिर उसके बाद में अगर आप CS professional की बात करें तो उसमें भी कुल मिलाके 5 subject है जो कि मैं आपको पढ़ाता हूँ और सारे के सारे subject जो है वो law से ही जुड़े हुए है ठीक है तो मैं यह चाहूंगा कि जब आप CS WET में law पढ़ते हैं तो मुझसे ही आप वो law पढ़े ताकि कल जाके जब आप CS professional में CS executive में आएंगे तो उस time पे आप यह ना कहें अरे प्रवीन सार सौरी बट हमें यह वर्ड का मतलब पता नहीं और उस वर्ड का मतलब जो है वो आपको executive से ही पता होना चीए था उस वर्ड का मतलब जो है यह आपको executive से पता होना चीए था या फिर आपको CSWET से ही पता होना चीए था बट हमने क्या किया हमने CSWET में उस वर्ड को इग्रोर कर दा हमने वो topic पे ध्यान दिया लेकिन उस topic के अंदर जो एक important word आया था उस word पे हमने ध्यान नहीं दिया उसको हमने क्या कर दिया skip कर दिया ठीक है तो प्लीज हमको ऐसा करना नहीं है बस इसी intention से मैंने सोचा कि जिनको मुझे आगे executive में और professional में पढ़ाना है तो उन लोगों को क्यों ना मैं CSWET से ही in-depth गुरूम करके चलूँ ताकि आगे चलके आपको पढ़ाई करने में किसी भी type के कोई दिक्कत face करनी ना पुरू understood the point? done तो उसके इसाब से ये subject जो है वो मैं आपको यहाँ पर पढ़ाने वाला हूँ और knowledge किस तरीके के आपको आएगी वो आप बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर देख लेंगे अपार्ट फॉन देट मैं ये भी आपको बता दू कि इसका जो पहला chapter रहेगा that is the Indian Constitution जो कि सिर्फ औसफ CS के बच्चे के लिए नहीं बलकि हर किसी इंसान के लिए बहुत ज़ादा important वाला chapter है हमारी कंट्री का सन्विधान Dr. Bheem Rao Ambedkar जी ने ये सन्विधान हमारे लिए लाकि दिया था जो 26th of January 1950 में लागू हुआ था जिसके basis पे हम लोगों को क्या मिलता है fundamental rights मिलते हैं किसको country के citizens को तो क्या fundamental rights हैं उनको कैसे project किया जा सकता ये सारी चीजों के बारे में discussion जो है वो इस chapter के अंदर किया गया तो वो हम यहाँ पर अच्छे से पढ़ेंगे लेकिन हाँ इसके बात में अगर आप बात करते हैं element of the general law जिसमें कि हम contract act जो है उसके बारे में बात करने वाले हैं as well as law of tort जो है वो भी हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं and elements of the company secretary's legislation, element of the company law and legal reasoning यह पांच topic, पांच chapter यह पांच chapter जो है यह मैं आपको पढ़ाने वाला हूं जिसमें से चार chapters के classes जो हैं वो आपको YouTube पे नहीं मिलेंगे बलकि कहां मिलेंगे सर्थ? यह आपको मिलेंगे CS Cart India के app पर कहां पर मिलेंगे? CS Cart India का app. यह कहां से मिलेगा? यह app जो है वो आपको मिलेगा simply जो आपका Google का Play Store है Google का जो Play Store है वहां जाके आपको मिल जाएगा बहुत ही ज़्यादा काम वाला app है मैं आपको बता दूँ इतना ज़्यादा काम का यह app है कि अगर मैं ICSI के app को side में रखूं तो यह एक दूसरा ऐसा app है सिर्फ और सिर्फ दूसरे का ऐसा app है जिसके 50,000 से जादा download हो चुके 50,000 से भी जादा क्या हो चुके है download हो चुके ठीक है? इसमें आपको free के notes मिलते हैं, free के apps मिलते हैं, फिर उसके आदमें आपको amendments वगरा जो है, वो मिलते हैं updates वगरा जो है, सबसे पहले अगर आपको कहीं पर मिलेंगे, तो इसी application पर जाके मिलेंगे, चाहिए? तो अगर आप CS से belong करते हो CS में आप enter कर रहे हो and अगर आपके पास में ये वाला application आपके phone के अंदर नहीं है, तो ऐसे के इसमें मैं आपको बता दूँ कि आप बहुत ही important चीज को यहाँ पर क्या कर रहे हो बेटा, miss कर रहे हो जो कि आपको नहीं करना है, ठीक है? उल्टा, मैं तो यह कहूँगा कि वीडियो को अभी इसी वक्त पॉस करो, और पॉस करके क्या करेंगे? फटाक से जाके इस आपको डाउनलोड कर लेगे ठीक है? डन, हाँ, तो मैं यह कह रहा था कि पहला चेप्टर अभी फिलहाल आप देखी लेंगे लेकिन उसके बाद में अगर मैं दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचमा, यह पांच चेप्टर की बात अगर मैं करूँ, तो इनको अगर आप देखना चाते हैं, तो ऐसे के इसमें आपको CS Card, इंडिया का जो एप है, उसको डाउनलोड करना पड़ेगा, और वहाँ जाके ही, आपको इस चेप्टर जो है, वो मिल जाएगे understood, जाधा टाई यहाँ पे वेस नहीं करते हैं, और बढ़ते हैं सीधा हमारे Part A पे, जिसका नाम क्या है, Legal Aptitude इसमें भी अगर मैं बात को, तो सबसे पहला चेप्टरम को पढ़ना है, जिसका नाम क्या दिया गया है, Indian Constitution, और इस चीज़ को अगर हिंदी में बात की जाए, तो क्या कहा जाता है, इसे कहते हैं सन्विधान क्या कहा जाते हैं, इसको कहते हैं सन्विधान, ठीक है अब ये सन्विधान के अंदर सबसे ज़्यादा प्यारा और सबसे ज़्यादा important वाली चीज आती है जो कि मेरे हिसाब से शयदा 6th class से पढ़ते आ रहे हैं इसे भी Hindi में क्या नाम दिया जाता है Hindi में नाम देते हैं प्रस्तावना प्रस्तावना ठीक है यह Hindi में नाम दिया जाता है इस लिए पता है अब इस चीज को पुरा अच्छे से पढ़ना और इसको समझना बहुत मतलब बहुत जादा इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है राइट एक एक वर्ड को यहां पढ़ेंगे पढ़के उसका मतलब जो है वो समझेंगे और हमारे constitution में यह क्यों दिया हुआ है उसकी बात जो है वो भी अपन यहां पे करेंगे द्यान दीजेगा कहता है we we मतलब हम सारे के सारे लोग कौन से सारे लोग the people of इंडिया जो इस country के लोग है जो क्या है इस country के लोग है तकरीबन अगर मैं बात करूँ तो 140 करोड के आसपास हम लोग है right having solemnly resolved यानि कि है हम सब लोगों ने क्या किया है आपस में मिलके इसको resolve किया है right resolve to constitute इंडिया into sovereign socialist secular democratic republic and to secure to all its citizens the following things सबसे पहले यह जो पहला paragraph यहाँ पे लिखा हुआ है इसको यहाँ पे करते हैं हम decode बहुत ध्यान चे सुनियेगा वैसाब अगर मैं हमारे constitution के बात करूँ तो ऐसा कतही मत सोचिएगा कि सर एक सरकार बनी थी 1950 में उस सरकार ने हमारे सामने यह constitution लाके दे दिया नहीं नहीं क्या लिखा हुआ है बकायदे यहाँ पे लिखा हुआ है वी में कौन आता है बेटा आप भी आ गए और मैं भी आ गया हम कौन हैं सब ले हमना इंडिया के लोग हैं वी दे पीपल ओफ इंडिया हम लोग जो भारत के लोग हैं हम सारे के सारो मिलके having solemnly resolved हम सभी लोगों ने यह resolve किया है अगर lawful language में आप बात करेंगे कोई भी चीज़ को decide करना उसे कहा जाता है resolve करना ठीक है सब लोगों ने resolve किया है कि हम constitute करेंगे constitute करने का मतलब क्या होता है बनाना किसको हमारे भारत को किसमें into sovereign सबसे पहला word कौन से country हमारी sovereign country है जिसके dignity होती है integrity होती है sovereign दूसरा socialist समाजिक समाजिक का मतलब क्या है सर हम यहाँ पे किसी एक इंसान के बारे में सोचके नहीं चलते है या फिर हम किसी एक पड़लग class of people के बारे में नहीं सोचते है बलकि पूरी की पूरी society के बा कुछ भी नहीं हो सकता जो कि किसी एक society के किसी एक इंसान के लिए favorable रहेगा लेकिन दूसरे इंसान के लिए वही क्या होगा नुकसान दायक होगा हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं सोचा जाता ठीक है दूसरा secular secular का Hindi में मतलब होता है धर्म निर्पेक शुना हमारे country में किसी करोगे फिर उसके बाद में अगर आप अफगानिस्तान की बात करोगे इराग की बात करोगे इरान की बात करोगे कजाखिस्तान की बात करोगे यह जो तान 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 वाला पूरा का पूरा बेल्ट आता है अगर आप इसकी बात करोगे तो वहां Muslim धरम जो है उसको follow किया ज जाता है लेकिन क्या हमारे इंडिया को हिंदू कंट्री का जाता है नहीं मुसलिम कंट्री का जाता है नहीं सिख कंट्री कहा जाता है नहीं इसाई कंट्री कहा जाता है नहीं तो सब क्या कहते हैं हमारी कंट्री को सेकुलर कंट्री का मतलब क्या है मतलब यह है कि हमारे कंट्र में जो citizen होगा कौन होगा citizen ठीक है हर इंसान जिस धर्म को चाहे उस धर्म को पाल सकता है उस धर्म को मान सकता है पाल सकता है मतलब क्या है पालन कर सकता है ठीक है उसी धर्म का पालन कर सकता है किसी को force नहीं किया जाएगा कि आप अपने पुराने धर्म को छोड़ दीजिए और ये नए धर्म को अपना लीजिए किसी मुस्लिम को जबरन हिंदू नहीं बनाया जाएगा किसी हिंदू को जबरन मुस्लिम नहीं बनाया जाएगा किसी मुसलिम को जबरन क्रिश्टन नहीं बनाया जाएगा और वाईसा वरसा लेकिन दूसरी तरफ ये भी कहा गया कि अगर इन में से कोई भी इंसान अपना धरम चेंज करना चाहे कल तक कोई बंदा हिंदू था अपना जो certificate बनवाया उसमें उन्होंने no caste certificate बनाया और no religion certificate बनवाया मतलब मतलब यह कि हम किसी भी धरम को नहीं मांगते हैं ऐसा certificate जो है वो उन्होंने अपना बनवाया है तो बोले इंडिया में यह चीज चलेगी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है फिर उसके बाद अगला point क्या है democratic very much important sir हमारी country जो उसमें ऐसा नहीं है कि कोई एक वंश जो है वो पूरे के पूरे country पे राज कर रहा है जैसे इंग्लेंड के अगर आप बात करों इंग्लेंड में राजा का जमाना आज भी है आज भी आप वहाँ पे Queen Elizabeth के बारे में सुनते है प्रिंस चांसलर के बारे में आप वहाँ पे सुनते है हाँ या ना अरुगेड़ी ना point बोले हाँ सब बात करते हैं हाला कि वहाँ पे Prime Minister भी है President भी है बट उसके अलावा वहाँ पे राजा महराजा भी है और उनकी हिसाब से चीज़े जो हो देखके चलनी पड़ते हैं लेकिन अगर आप हमारी country की बात करते हैं हमारी country क्या है बेटा democratic country है Sir what is the meaning of democratic? लोक, तंतरिक लोक का मतलब क्या होता है? जनता ठीक है? तंतरिक का मतलब क्या होता है? Sir जादू टोना करने वाला अरे नहीं दे बाबा वो अलग चीज़ है यहाँ पे तंतरिक का मतलब है ऐसा तंतर ऐसा तंतर या ऐसा सिस्टम जिसको कौन चला रहे है लोग चला रहे है The system which is run by the people for the people of the people उसे कहते हैं democratic ठीक है? Democratic republic है and to secure all its citizens हम यह भी decide करते हैं कि country के जो भी citizen अब यह जान दीजगा भई यहाँ पे word क्या यूज क्या है? citizen कौन होता सिस्टिजन? बहुत सिंपल सा जो इंडिया में पैदा हुआ उसे कहा जाता है citizen लेकिन गलती से भी ऐसा मत सोचिएगा कि हाँ सिटिजन जो है उसको अपन दूसरा word यूज कर सकते हैं क्या? resident नहीं ऐसा नहीं है very much important resident का मतलब होता है ऐसा बंदा जो हमारी कंट्री में रहता है reside करता है reside करने का मतलब क्या होता है? रहना ठीक है? ऐसा बंदा जो हमारी कंट्री में रहता है उसे resident कहा जाता है और ऐसा बंदा जो इंडिया में पैदा हुआ होगा उसे इंडियन सिटिजन कहा जाता है ठीक है? तो ध्यान दीजेगा यहां हम नीचे कुछ सिक्योर करने की बात कर रहे है क्या करने की बात कर रहे है? कुछ सिक्योर करने की बात कर रहे है और यह हम किसके लिए सिक्योर करने की बात कर रहे है हमारे citizen के लिए किसी और के लिए है क्या नहीं सर शायद किसी और के लिए नहीं है सिर्फ हो सिर्फ हमारे citizen के लिए क्या क्या चीज़ है सबसे पहली बात justice किसी के साथ कुछ भी गलत नहीं होगा कानून सभी को एक समान मान के चलेगी और कानून जो है वो सभी के लिए एक समान रहेगा अगर आप गरीब हैं तो आप कानून का दरवजा खटटा सकते हैं अगर आपके साथ किसे ने कुछ गलत किया तो अगर आप अमीर हैं और आपने कुछ गलत किया example संजदत सल्मान खान और ऐसे case में अगर आपने यहां पर कुछ गलत किया होगा तो ऐसे case में तो ऐसे case में आपको सजा हो सकती है भले ही आप कितने भी बड़े celebrity हो या कुछ भी क्यों नो understood बड़ी के साथ फिर उसके बाद में social अच्छा justice किस तरीके से society के point of view से economic के point of view से and political point of view से यह justice जो है वो आपको दिया जाएगा apart from that liberty liberty का मतलब क्या होता है आजाद sir आप मैं या इस दुनिया के 140 कुरूर की जंता में sorry इस इंडिया के इस इंडिया के 140 कुरूर की जंता में से हर एक बंदा क्या है आजाद भारत का member है आजाद भारत मतलब independent इंडिया 1947 में हमारी country जो है वो अंग्रेजों से क्या हो गए थी independent हो गए थी ठीक है तो अगर independent हो चुकी है तो क्या मैं कह सकता हूँ कि हमारे खयालों का हमारे expressions का हमारे belief का हमारे faith का और हमारे worship का हमारे पास में क्या हुण अच्छी बिटा आजादी होनी चाहिए क्यूंकि country ऐसा तो नहीं है कि किसी politics की ही politician की है सिर्फ ऐसा बोलेंगी क्या नहीं ना किसकी ए country सर आपकी है country मेरी है country सबकी है country तो अगर country यह मेरी है, तो मेरी कंट्री में मुझे अच्छी चीजे करने की आजादी होनी चाहिए. अब यह बात ध्यान रखिये का वैसा, मैंने क्या बोला, अच्छी चीजे करने की आजादी होनी चाहिए, क्या मेरे पास में यह आजादी होनी चाहिए, कि मैं जाके किसी का मुडर करक नहीं अब ये मत बोलना सर अभी तो आपने बोला था कि आजाद भारत के आप मेंबर हैं तो बोले आपको अलाओ करना चाहिए ऐसा प्लीज मत बोलिएगा गलत हो जाएगा ठीक है अगर आप ethical काम करना चाहते हैं सही काम करना चाहते हैं सही सोचना चाहते हैं सही express करना चाहत सही belief दिखाना चाहते हैं या कोई चीज में faith रखना चाहते हैं या फिर किसी सही चीज में worship करना चाहते हैं तो कोई problem वाली बात नहीं है you have that liberty यह secure किया गया ठीक है फिर उसकी बाद equality जो मैंने आपको बताया equality of the status and opportunity मतलग कानून की नजरों में आपका status क्या है समान है चाहे आप बड़े हो चाहे चोटे हो गरीब हो अमीर हो सबके लिए समान है ठीक है exceptions दिये गए है genuine वाले genuine वाले for example ladies first exception होगे kind of exception होगे ठीक है वो genuine वाली चीज है उसको बोले दिया गया है otherwise अगर आप देखो कि तो हर चीज में क्या मिलेगा आपको equality मिलेगी ठीक है फिर उसकी बाद में अगर आप opportunity की बात करते हैं सब बोले government job जो है वो किसको मिलेगी सर्फ male को या सर्फ female को बोले ऐसा कुछ नहीं है male को भी मिल सकती है female को सर बोले किसी मंत्री के बेटे को मिलेगी किसी celebrity के बेटे को मिलेगी या किसी गरीब के बेटे को भी मिल सकती है, ऐसा भी कुछ नहीं है जो qualify करेगा उसको मिल सकता है, हलांकि ये चीज के लिए reservation जरूर किया गया था कहा गया था उस जमाने में 1950 के अंदर, कि अगर आप SC हैं, ST हैं या आप OBC हैं, तो आपके लिए reservation किया जा सकता है, क्योंकि वो टाइम पे आपके साथ क्या होता था गलत होता था, आपको opportunities जो हैं, वो मिलती नहीं थी ठीक है, बट अगर मैं normally बात करूँ, हर किसी को equality पे रखा गया है, अगर आप status के हिसाब से बात करो, या फिर आप opportunity के हिसाब से बात करते हो, and to promote among them all fraternity assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation understood the point and फिर उसके बाद में कहता है in our constituent assembly कौन से assembly, जो पारलेमेंट देखते हो आप, ठीक है, तो उसके लिए जो भी आपके constituent के assembly वहाँ पे बनाए गया होगी, जिसमें लोग ही कट्टा हुए था ठीक है, assembly this 26th day of November 1949, अरे सर आपने तो 26 January 1950 बताया था जान से सुनियेगा बेटा कि इस शीज को अप्रूव करने का जो डेट है वो अलग हो सकता है और ये कबसे effective रहेगा effective date कबसे होगी वो आपकी यहाँ पे अलग हो सकती है, तो प्लीज प्लीज यह गड़बड यहाँ पे कतही मत कीजिएगा effective date की बात अगर करूँ और approval date की बात करूँ तो इसमें गड़बड मत कीजिएगा effective date जो है वो 26 January 1950 था 1950 था December के बाद में जन्वरी दो महीने के अंदर इसको क्या कर दिया गया इसको effective बना दिया गया got the point, done do hereby, adopt हम सब इसको मिलते के क्या करते है adopt करते है, enact करते है enact करने का मतलब क्या होता है, लागू करना ठीक है and give to ourselves यह जान दिजेगा क्या लिखा हुआ है give to ourselves हम अपने आपको दे रहे हैं किसी बाहर वाले को नहीं दे रहे है ठीक है, इसी लिए कहा जाता है, कि अगर आप Indian Constitution की बात करते है it is by the people क्यों बोला ऐसा क्योंकि हम देखी, यहाँ पे लिखाता न हमने कहा था we the people of India हम लोग कर रहे हैं, खुद से कर रहे है, it is by the people ठीक है, by the people for the people right, यह सब जो बाते बोली गई किस के लिए बोली गई, इंसानों के लिए जो हमारी country में रहते हैं, हमारी country के citizen है, ठीक है for the people and to the people to the people का मतलब क्या है, किसको दिया ही है हमने अपने आपको यह दिया सब, तो यह ध्यान रखेगा, अगर constitution की बात की जाए, it is by the people, for the people and to the people और हाँ, एक और बहुत ही जादा important वाली बात, क्या, किसस, चूंकि आपको यहाँ MCQs पूछे जाएंगे क्या पूछे जाएंगे, MCQs, तो ध्यान रखेगा, सबसे पहली बात, justice की बात करी गई फिर उसके बाद, liberty की बात की गई फिर उसके बाद, equality की बात की गई justice, liberty और equality, ठीक है, equality की बात की गई और फिर उसके बाद में एक और चीज़, that is what, fraternity fraternity की बात की गई गट दा पॉइंट, तो यह ध्यान रखेगा, और अगर हाँ, justice की बात करूँ तो तीन चीज़ों में justice, सबसे पहले, social point of view से, दूसरा, economic point of view से, और तीसरा, political point of view से गट इट, फिर उसके बाद में अगर आप liberty की बात करते हो किसकी बात कर रहे हैं, liberty की बात कर रहे है, तो liberty क्या चीज़ों की दीखिए, बेटा, सबसे पहले, thought की liberty आप जो चाहो वो सोच सकते हो, कोई मनाई नहीं है, दूसरा, आप चाहो तो अपने आपको express कर सकते हो, इसमें भी कोई दिकत नहीं है expression कर सकते हो, तीसरा, आप कोई भी चीज़ में belief कर सकते हो, ठीक है, चौथा, कोई भी चीज़ में आपका faith हो सकता है और last but not the least आप जो चाहें वो worship कर सकते हैं आपके मरजी है ऐसा कुछ नहीं है कि आपको ये बगवान को मानना है आपको अल्ला को नहीं मानना है ऐस दे केस में भी ये समझ में आए? ठीक है सब equality की बात अगर आप करोगे तो दो चीजों में equality पहला स्टेटस में ठीक है और दूसरा opportunity में ठीक है एक्जाम में आपको ये भी पूछा जा सकता है fill in the blanks दे देंगे कि इस constitution जो है वो ensure करता है justice into social, dash political आपको dash जो है उसके जगह पे लिखना होगा क्या economy तो ये द्यान रखेगा ठीक है फिर उसके बाद में fraternity assuring the dignity of individual and unity and integrity of the nation fraternity ensuring ensuring दो चीज़ें पहला dignity of individual और दूसरा unity and integrity of nation unity and integrity of nation got the point चलिए तो लिख लीज़े ये वाली चीज़ को आप अच्छे से और फिर उसके बाद में एक और चीज़ जिसके हम यहां पे बात कर रहे थे उसकी बात अपनी यहां पे कर लेते हैं सर आपने यहां पे एक पॉइंट बोला that was about the citizen and resident वो क्या था सर कुछ समझ मिलिया बहुत द्यांसर सुनिएगा मान लीजिए कि there is a man कौन है कोई कोई इंसान ठीक है तो यह इंसान जो है इसको law के हिसाब से अगर बात की जाए तो आप कह सकते हैं that a person is a resident of India sir यह कौन होता है sir resident of India आप चुके आप CSET में हैं मतलब कि आप अभी just start कर रहे हैं तो यह सारी basic वाली चीज़ों के जिसके बारे में आपको discuss करना ज़रूरी होगा ठीक है resident in India की बात अगर की जाए तो भाई साहब जो इस देश में एक particular एक particular time के लिए रहता है रहता है किसी भी एक साल में किसी एक साल में the person who resides in this country into any one year just a second थोड़ा अगरी कट रहा होगा थोड़ा सा में setting कर देता हूं इसका ठीक है इसको थोड़ा सा पन उधर भी कर देते हैं यहां पर थोड़ा सा इसको पन उधर इस साइड भी कर लेते हैं राइट चले तो यह होगा कौन यह होगा रेसिडेट ठीक है साब बुले फिर उसके बाद में अगला आता है आपका कौन citizen citizen कौन होता भाई साब बुले ऐसा बंदा या फिर इंग्लिश में one who born in India अगर आप इंडिया में पैदा नहीं हुए आप क्या नहीं क्या लाएंगे इंडिया के citizen नहीं क्या लाएंगे अच्छा लेकिन एक बात और द्यान से सुनो क्या जो बंदा resident of India है पिछले एक साल में क्या करता है कुछ time के लिए असर आपने कुछ time क्यों बोला exactly आपने क्यों नहीं बताए कि कितने time के लिए तो ध्यान दीजेगा जब आप executive आएंगे न तो आप अलग-अलग law पड़ेगी हो सकता है कि आप income tax act जो होता है उसकी बात करें ठीक है हो सकता है कि companies act जो है उसकी आप बात करें companies act 2013 ठीक है या फिर insolvency bankruptcy code नाम की एक चीज आएगी Indian contract act जो होता है उसकी एक discussion जो होगा ठीक है तो अलग-अलग act में अलग-अलग duration दिया गया है कि पिछले एक साल में example में आपको बताता हूं अगर companies act के साब से बात की जाए तो companies act कहता है कि पिछले एक साल में जो यह पर्टलर टाइम है वो दिया गया है 182 डेज 182 दिन बुले आपका इंडिया में होना ज़रूरी पिछले एक साल के अंडर understood the point अच्छा दूसरी एक बात और यह तो शायद आपने 11-12 में पढ़ा है क्या साल जो है वो दो टाइप का होता है अगर आप साल की बात करोगे तो साल जो है वो दो टाइप का होता है कौनसा कौनसा सार एक होता है calendar year चीक है और दूसरा होता है जिसे आप कहते हैं क्या financial year आपने ये financial year नाम जो है वो तो शायद सुना भी होगा और आप इसके बारे में जानते होगे अगर आप commerce के student है तो लेकिन अगर आप science के student है तो ध्यान दीजेगा financial year आपका शुरू होता है 1 April किसी भी साल के 1 April से और खतम होता है 31st March of next year ठीक है ये 1st April of this year इस साल के 1 April से शुरू होगा और अगले साल के 31st March पे क्या होगा खतम होगा इसे कहते है financial year लेकिन वहीं पे अगर मैं calendar year की बात करूँ तो बहुत simple है जनवरी में शुरू होता है December में खतम हो जाता है एकदम simple इसे कहते है calendar year होना क्या होता है January में शुरू होता है और December में क्या हो जाता है खतम December वाले महिने में खतम हो जाता है Got the point? Done तो इसे कहा जाता है क्या calendar year तो ये ध्यान रखेगा अगर मैं ये 182 days की बात करूँ It should be in one financial year Calendar year नहीं दिया गया क्या दिया गया? One financial year But important point कि ये मैंने किस के हिसाब से बताया This is as per Companies Act This is as per Companies Act 2013 Sir, Income Tax Act के हिसाब से कुछ और हो सकता है तो अगर मैं आपको कहूँ कि नहीं Income Tax Act के हिसाब से भी यही होगा तो मैं गलत हो सकता हूँ ठीक है? वहाँ पे resident होना किसे कहा जाएगा वो अलग चीज है Understood the point? Done इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा For a particular time Done, देख लिजिए इसको अगर आपको लिखना है तो आप इसको note down कर लिजिएगा इसको आप अच्छे से note down कर लिजिए चली भई हो गया फटाफट फटाफट रिविजिन कर लेता है अब आपको कि सर क्या वही चीज़ बार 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 पढ़ा होगे अरे CSET के अंदर जितना डेप्थ जाके आप पढ़ोगे ना उतना आपको जो बेनिफिट मिलेगा वो एक्जिक्टिव में भी मिलेगा और प्रोफेशनल में भी मिलेगा यह द्यान रखेगा मेशा हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर एक चीज़ जिसका नाम दिया गया Constitution of India Constitution of India हिंदी में अगर नाम दूँ तो नाम दे सकते हैं सन्विधान भारत का सन्विधा ठीके साब अब इसके अगर बात की जाए तो इसको अप्रूफ कब किया गया था जरा बताओ अप्रूफ कब किया गया था भाई साब सब ले अप्रूफ किया गया था यह 26th of November 1951 ठीक है 1950 में किया गया था फिर इसके बाद में सरी इफेक्टिव कब से हुआ सब ले इफेक्टिव हुआ है आपका 26th of January 1950 में ओ स्वारी गडबड हो गई यह 1949 आना चीए देखा इसी तरीके से पंगे होता है अगर आपने प्रॉपरली रिवाइज नहीं किया तो इसी तरीके से पंगे होता है ठीक है तो इफेक्टिव फ्रॉम 26th of January 1950 और अप्रूव कब हुआ था 26 नवंबर 1949 में हुआ था फिर उसकी बाद में हमने कहा कि अगर आप कॉंसलिटिशन की बात करें अगर आप इसकी बात करो तो इसका ड्राफ्ट जो है ड्राफ्टेड बाई डॉक्टर भीम राओ अमबेडकर ठीक है भीम राओ अमबेडकर जी जो है उन्होंने इसको क्या किया था ड्राफ्ट किया था तो ये भी आप क्या करेंगे ध्यान में रखेंगे फिर उसके बाद में अगर आप प्रियम्बल की बात करते हैं अगर आप गिवन, Constitution is given to secure, क्या सिक्यार करना है, चार पांच चीज है, सबसे पहला क्या था, Justice, ठीक है, दूसरा क्या था, Liberty, तीसरा क्या था, Equality, चौथा क्या था, Fraternity, understood the point, ये चार चीज़े, और इसके अंदर, जो point आ रहे थे, वो अब आपको लिखने, Liberty, पांच चीज़ों की थी, जहां तक मेरा ख्याल है, Equality, दो चीज़ों की थी, Fraternity, to ensure था, Fraternity to ensure, दो चीज़े, understood the point, ठीक है, अच्छा, एक बात और बेटा में आप लोगों से कहना चाहूँगा, और ये मेरा सबसे बड़ा कारण है कि मैं CSWET के लिए आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, सबसे बड़ा करण, क्या, सबसे देखे कैसा है कि जब आप law की बात करते हैं, law is a language, agree करते हो, सब हिंदी एक language है, English एक language है, क्या मैं कह सकता हूँ कि mathematics is also kind of a language, आप maths के equation वगरा जो उसमें बात कर सकते हैं, अगर आप scientist वगरा की बात करेंगे, वो लोग उसमें discussion करते हैं, सेम इसे तरीके से law जो है वो भी एक language है, तो अगर आप यह चाहते हो कि law में आपको जो marks है, वो अच्छे मिले, तो आपको कुछ ऐसे वाले words, जो कि law में ही जादा यूज होते हैं, यह देखे, do, here, by, ऐसे काफी सारी words आएंगे आगे, मैं आपको hit करते रहूँगा, poke करते रहूँगा मैं बार बार आपको, कि देखो यह ऐसे words का इस्तेमाल अपने को करना है, ठीक है, या फिर इसके पहले, अगर आप यहाँ पर बात करेंगे, solemnly, solemnly का मतलब क्या होता बिटा, शपत लेके, ठीक है, और फिर उसके बाद में यहाँ एक और वर्ड यूज वा क्या, resolve किया, resolve करने का मतलब क्या होता है, kind of, अगर मैं बात करूँ, decide करना, ठीक है, अगर आप चाहते हैं, यहाँ पर आप ऐसे भी लिशकते दे, we the people of India, we the people of India, having decided, having decided to constitute India, बोल सकते हैं नहीं इसा, बोल सकते हैं यहाँ सर, लेकिन, point क्या है, सरी यह legal language, legal language अगर आपका है, तो decided word लिखने की बजाए, अगर आप resolve लिखेंगे, तो जादा proper दिखाई देता, और मैं आपको बता दू, यह वाले जो words है, इन words का executive में, और professional में बहुत जादा importance होगा, क्योंकि वहाँ जो आपको आंसर देने पड़ते हैं, वो objective नहीं होगे, बलकि कैसे होगे, subjective, आपको लिखने पड़ेंगे, ठीक है, और जो लिखना आपको पड़ेगा, अगर आप चाहते हैं, कि सर आपने पांच माग के question का answer लिखा, अगर आप ऐसा चाहते हैं, तो आपको उसके अंदर जो लिखना है, वो आपको लिखना है, professional writing में, there should be professional way of writing, जितना professional लिखोगे, उतना जादा आपके लिए क्या रहेगा, अच्छा रहेगा, यह ध्यान रखेगा, understood the point, done, ठीके साब, चलिए बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं, हमारे module के बारे में, ठीके, अब लिखिन यह module जो है, वो थोड़ा प्रॉपरली दिखना ही रहा है, तो इसको मैं थोड़ा सा set, फिर से कर लेता हूँ, this will be good, yes, this seems to be good, चलिए साब, अब इसमें सबसे पहरे, स्टार्टिंग का जो है, उसको तो पढ़ने की कोई जरुद नहीं है, लेकिन फिर भी पढ़ लेते हैं, क्या कहते हैं, हमारा Constitution जो है, वो किस पर बेस्ट है बेटा, fundamental values पर बेस्ट, ठीक है, अब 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 अबजेक्टिव, विच दे वांटे तो अचीव थू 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 बिल्कुल सर, हमने जाके देखा प्रेंबल पढ़ लिया था पूरा, the fundamental rights यह सबसे important है, ध्यान दीजेगा, जब अपन पूरे constitution की बात करेंगे न, तो हमारा जो यह constitution है, ठीक है, इसमें कुछ important बातें आपको दी गई है, कुल मिला के चार, सबसे पहली जो हमारे लिए, सबसे important है, वो क्या है, वो है, fundamental rights, ठीक है, fundamental rights मतलब, basic वाले अधिकार, एकड़म जो basic वाले होते हैं न, दिखने ही रहोगा तुम मैं इसको दोर नीचे कर देता हूं, एकड़म जो basic वाले होते हैं वो वाले अधिकार, fundamental rights वो जो उसको, ठीक है, सर यहां अपन क्या करेंगे, आगे चलके article number 14, सर Constitution में articles आपको दिये गए, kind of आप उसको धारा नाम दे सकते हैं, हिंदी मगर आप चाहें तो ठीक है, article number 14 से लेके article number 32, article number 14 से लेके article number 32 तक, अलग अलग बाते अपने को बताए गई है, sir citizen का right है, right of equality, citizen का right है, right of speech and expression, citizen का right है, right of education, ऐसे काफी सारी rights जो है, वो वहां पे discuss किये गए हैं और वो हमारे क्या है, fundamental right है, अब एक चीज़ बहुत simple सी, अगर आप हमारे country में बात करते हैं, तो हमारे country के अंदर क्या मैं यह कह सकता हूं, कि अगर देखा जाए, जो देखने में हमारे सामने आता है, तो लोग कहते हैं, मंत्री वगरा हो गए, मंत्री हो गए या फिर जो government office में काम करने वाले लोग हो गए, अफसर वगरा जो हो गए, इन ही का राज चल रहा है, ऐसा बोल सकते हैं, दिखने में वैसा ही आता है, लेकिन कानून यह कहता है कि नई, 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 माना की अफसरों के पास में प्राइमा फिसी, प्राइमा फिसी मतलग जब हम पहली बार उसी इसको देख रहे हैं तो, ठीक है, प्राइमा फिसी माना की उनके पास में अधिकार दिखाई दे रहे हैं, बट वो जो अधिकार दिये गए ना, वो दिये गए हमारी प्रजा के लिए, जनता के लिए, और अगर कभी भी ऐसा कुछ पदा चलता है कि कोई अफसर अपने उन अधिकारों का गलत इस्तेमाल कर रहा है, जनता के अगेंस्ट में, तो ऐसे केस में उसे कहा जाएगा, हमारे fundamental rights को infringe करना, तोड़ना, खराब करना, ठीक है, सबसे पहला point ही आ गया कि सब fundamental rights क्या-क्या होता है, करेंगे अपन बात उसके पाल, और अगर वो fundamental rights को harm किया गया, तो ऐसे केस में remedy भी प्रोवाइड की गई है, कहां दी गई सर, सर यहीं पर दी गई सर, Constitution के अंदर, सर उस remedy को क्या कहते हैं, उसे कहते हैं Constitutional remedy, क्या कहा जाता उसको, Constitutional, सर, जिस चीज की remedy, जिस चीज का इलाज, जिस चीज का solution, हमारे सन्विदान में दिया गया है, उसे कहा जाता है क्या Constitutional remedy, understood the point, ले ठीक है सर, लेकिन हाँ, एक बात और ध्यान रखिएगा, इसका मतलब यह नहीं है, कि आप अपने आपको खुदा समझे, आप हर बात पर यह कहें, अरे मेरे पास तो fundamental right है, fundamental right है, इसके अलावा आपके ऊपर एक और चीज जिसका नाम दिया जाता है, fundamental duties, जिम्मेदारी भी है आपकी कुछ, से क्या जिम्मेदारी है, करेंगे अपन बात आगे चलके ठीक है, फिर उसके बाद में एक चीज और दी गए है, जिसका नाम दिया गया है, directive policies, directive policy of state, ठीक है, तो उसके बारे में भी discussion जो है, वो अपने को यहां पर करना पड़ेगा, तो basic एगर मैं बात करूं, तो यही तीन important जो की हमारे सन्विधान में आती है, इस त्री तिंग्स आती है, ठीक है, ठीक है, तो यह देखे, यहां पर क्या बोला गया है, कि preamble जो है, उसमें आपको सारी चीज़े बता दी गई, अपर्ट फॉम्ट फंडमेंटल राइट्स जो है, वो अपना आगे चलके देखेंगे, फिर उसके बाद में एक और चीज़ यहां पर बोलागे है, क्या, directive principles, principle क्या होते है, आपके rules बगर ठीक है, लेकिन कौन से वाले, directive, directive मतलब जो आपको एक path देते हैं, जो आपको guide करते हैं, उसे कहते है directive, ठीक है, directive principles, of the founding father to the succeeding generation, together with the later part on the fundamental duties, तीन चीज़े मैंने आपको बताई, सबसे पहले right, दूसरा fundamental duty, और तीसा directive policies, तो यह तीन चीज़े जो हैं, वो हमारे सन्विधान में दी गई हैं, जिसके बारे में हमें discussion करना होगा, और किसी भी भारतिय को, किसी भी भारतिय को, कम से कम इंडियन को, यह चीज़ के बारे में पता होना चाहिए, कि उसका सन्विधान उसके लिए क्या कहता है, understood, ठीक है साब, the vision of socio-economic, सरी यह socio-economic का मतलब क्या होता है, जहां आप society के बारे में भी सोचते हैं, और आप इंडिया की economy के बारे में आप सोचते हैं, दोनों के simultaneous growth के बारे में आप सोचते हैं, उसे ही कहते हैं socio-economic होना, ठीक है, the vision of socio-economic change through the constellation is reflected in the preamble, ठीक है साब, the preamble expresses the idol and the aspirations of renuncent India, मतलब ऐसा इंडिया जो की काफी टैन से चला रहा है, और उसको हमने kind of यहाँ पर क्या किया है, renovate किया है, ठीक है, at independence, जैसे हमारी country आज़ाद हुई थी, कब हुई थी बेटा? बुले साब, 15 August या 26 January हुई थी, exactly पता नहीं, ऐसा तो नहीं है न, 15 August 1947 को हमारी country क्या हुई थी, independent हुई थी, तो यह ध्यान रखेगा, हो सकता एक्जाम में पूछ किया अचा है, emerging out of a long period of foreign domination and operation, अब यह ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर यह operation का मतलब किसी का इलाज करना नहीं होता, operation का मतलब होता है दबाना, exploit करना, misuse करना, तो foreigners यानि की कौन? England वार, उन्होंने क्या किया था? उन्होंने दबाई था ना हम लोगों को, हमारा misuse किया था ना, exploitation किया था, in a feudal system, the people were grimly struggling to be reborn into a life of dignity and a hope, अच्छा एक बात और, कुछ words यहाँ पर ऐसा हैंगे, उसका कोई मतलब नहीं आएगा, आप खुद ही बोरू जाओगे, तो अगर किसी word का मतलब समझ में नहीं आता है, तो प्लीज ऐसा मत कीजिएगा, कि आप मुझे मैसेज करो, सर यह word का मतलब समझ में नहीं आएगा, अरे भाइसा, जितने भी words है ना, सारे words का मतलब डिक्शनरी में आपको मिल जाएगा, तो सर मतलब आपको नहीं पूछेगा, अरे पूछो बिल्कुल, लेकिम पॉइंट यह है, कि अगर आप मुझे पूछने के लिए मैसेज करेगे, आपने क्या क्या, आपने मेरे नमबर पे मैसेज किया, लेकिन फिलहाल में क्या कर रहा हूँ, फिलहाल में recording कर रहा हूँ, शायद आपके लिए कर रहा हूँ, शायद executive के बच्चों के लिए कर रहा हूँ, शायद professional के बच्चों के लिए कर रहा हूँ, दिन बर आप क्या करते हूँ, मैं तो यह करता हूँ, सुबह से लेके शाम तक मैं recording करता हूँ यही मेरा passion है यही मेरा profession है ठीक है तो आपका जो सवाल था एक छोटा सा सवाल उसका जवाद देना क्या अभी क्या भी मेरे लिए possible होगा क्या आपको यह अच्छा लगेगा कि मैं किसी और की जवाब के लिए आपको क्यों कि अरे दो मिट वेट करना एक सवाल आया है इसका मैं जवाब देता हूँ होगा क्या नहीं कहना सब यह चाहता हूँ कि प्लीज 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 किसी भी बंदे पे completely dependent मत हो जाएगा यह आपके profession में एक बहुत बड़ी सीख है ठीक है maximum चीजों का जवाब जो है वो आपको कहा मिल जाएगा dictionary में मिल जाएगा हाँ legal word अगर आपका है ठीक है तो ऐसी case में अगर आपको कहीं पे जवाब नहीं मिल पा रहा है तो बिलकुल प्रवीन से के पास कभी पे आईए कोई दिक्रत वाली बार नहीं ठीक है ठीक है the judicial contribution judicial का मतलब क्या होता है जो judge वगरा होता है cases को solve करने वाले मतलब court system उसे कहते है judicial system ठीक है contribution to the synthesis and integration of the fundamental rights and the directive principles in the process of constitutionalizing the social and economic right has been crucial and realization of the directive principles यह कोई काम का नहीं है कोई काम का नहीं है इस पर सवाल आपको नहीं पूछा जाएगा ठीक है मेरी साब से यह भी आप छोड़ दीजिए इस पर भी सवाल आपको नहीं पूछा जाएगा लेकिन हाँ इस पर जरूरा जाओ यह आपके लिए important है इस पे सवाल आ जाएगा, यह तो बस नॉमली आपको history बता रहे हैं कि मतलब यह ऐसा किया गए, ऐसा किया गए, ऐसा किया गए, लेकिन, जब आप बात करते हैं framework के बारे में, तो सबसे पहली बात, कब से effect में आया, came into force का मतलब क्या होता है, effect में आना, सर्ट 26 जनवरी 1950 का है इंडिया का कॉंस्टिश्न जो है ये लारजस्ट लारजस्ट रिटन कॉंस्टिश्न ये भी आपको एक्जाम में पूछा जा सकता है जी के दौर पे जन्रल नौलजर के तौर ठीक है डन Apart from dealing with the structure of government Constitution किसमे deal करता है कि हमारी country का structure जो हो कैसा होना अच्छी ठीक है The Constitution makes detailed provisions for the rights of citizens यह तो भी बात होगी Fundamental rights की बात कर रहे होंगा आप शायग या फिर Another persons in a number of entrance provision and for the principles Directive principles To be followed by the state in the governance of the country Labeled as the directive principles of the state policy All the public authorities यह जान रखिएगा क्या बुला All the public authorities चाहे वो legislative हो सर यह क्या होते है जो कानून बनाती है या फिर वो administrative हो यह कौन है सर जो कानून बने हुए कानून को पालन करवाती है और judicial यह कौन है सर अगर कानून को पालन नहीं किया गया तो ऐसे case में remedy जो है वो provide करती है decision प्रोवाइड करती है judgment प्रोवाइड करती है उसे कहते हैं judicial ठीक है Drive their power directly or indirectly from the constitution which in turn drive its authority from the people अब यह बहुत ध्यान से सुनिएगा यह important point आपके लिए क्या सर हमने कहा हमारी country में कौन है बेटा जनता है ठीक है जनता ने क्या किया जनता ने बनाया constitution got it किस के लिए so for the people by the people of the people right तो इसके हिसाब से आपका जो constitution है उसने क्या किया उसने बनाई public authorities सर एक मिनट यह यह public का मतलब क्या है ऐसी authority जो जनता की सेवा के लिए बनाई गई है ध्यान रखेगा हमने क्या कहा constitution भी किस के लिए बनाई गई जनता के लिए ठीक है तो public authority किस के लिए बनाई गई जनता की सेवा के लिए लेकिन आपको यह बता दू कि जो public authorities है ना यह कुल मिलाके आपकी तीन है कित्ती बेटा तीन इसमें से जो पहली है उसका नाम क्या दिया गया legislative क्या बलेंगे legislative authority ठीक है साब दूसरा जो है उसका नाम क्या दिया गया sir administrative ठीक है साब और तीसरा जो है उसको क्या नाम दिया गया sir इसको नाम दिया गया judicial judicial authority got the point तीन बताए मैंने आपको पहला legislative दूसरा administrative और तीसरा legislative sir अगर मैं legislative की बात करूँ तो बोले sir यह कौन से authority होती है तो ध्यान से सुनिएगा authority which make any law क्या बनाती बेटा कानून बनाती है example आपने सुना होगा company's act 2013 या वो तो बात की बात है उसके भी पहले आता है constitution of India sir यह कहां बनाया गया यह कहां बनाया गया आपने सुना था word assembly constituent assembly ठीक है तो जो वो constituent assembly हुआ करती थी वो कौनसी बाड़ी थी बेटा legislative बाड़ी थी और legislative authority उसको कह सकते ठीक है simple तरीके से sir authority जो कि क्या करती है कानून बनाती है आज अगर हमारी country में आप बात करोगे तो 2600 से भी जादा कानून है पढ़ेंगे अपना आगे चलके executive में बहुत सारे आएंगे professional में बहुत सारे आएंगे यह यहीं पर आप बात कर लीजे constitution का देख लिया था फिर Indian contract act आएगा 1872 का है law of tort आपको पढ़ना पढ़ेगा फिर companies act 2013 आपको पढ़ना पढ़ेगा income tax का act बनाया था 1961 में वो आज तक चले आ रहा है फिर जो share market वगार होता है उसके लिए act बनावा जिसका नाम है सेवी act 1992 वो आपको पढ़ना पढ़ेगा GST का act दिया हुआ है 2017 का वो आपको पढ़ना पढ़ेगा insolvency bankruptcy code आपको दिया गए understood लेकिन सवाल याता है कि सर ये legislative body जो है वो दिखती कैसे किसे कहा जाता है legislative body तो ध्यान से सुनिएगा कि अगर आप इंडिया की बात करें as Indian constitution constitution has dual system क्या है हमारे यहां पर dual system dual system कौन सा कौन सा है ध्यान दीजेगा हमारा constitution जो है उसमें कुछ features है federal वाले और कुछ systems है union वाले कुछ federal वाले है कुछ कौन से है union वाले ठीक है तो dual system अब चूंकी ऐसा है because of that reason हमारे पास में दो authority है हमारे पास में दो legislative body है एक है अपने पास में जिसका नाम दिया गया है parliament सुना है क्या पार्लियामेंट और दूसरा होता है जिसको आप नाम देते है state legislature क्या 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 कहते है state legislature अच्छा हाँ एक बात और आप सुनिएगा मैं इसको पार्लियमेंट बोलने के बजाए इसको मैं नाम देता हूं houses houses of parliament ठीक है अब houses of parliament जो है वो further दो है अगर आपने कभी सुना होगा तो एक का नाम है लोक सभा और एक का नाम है राज्य सभा ठीक है लेकिन वहीं पर अगर आप state legislature की बात करोगे तो यह आपका हिंदी में आप नाम दे सकते हैं इसका क्या विदान सभा got it sir द्यान से सुनिएगा यहाँ पर मैंने आपको बोला कि हमारा जो system है वो कौन से वाला है बेटा federal वाला है federal features sir what is the meaning of this federal feature बहुत द्यान से सुनिएगा sir हमारे country के अंदर दो type की government है एक feature में आपको यहाँ पर फिलार बता रहा हूँ आगे अपन और discuss करें कित्रे type की government है दो type की government कौनसी कौनसी सर्फ एक है central government जिसमें control जो है वो सिर्फ और सिर्फ center के पास है और दूसरी है state government जिसमें हमारे country में अलग-अलग state government बनाई गई है अलग-अलग states बनाई गई है union territories बनाई गई क्या बनाई गई है union territory रेज़ेंटली आपने सुना होगा section 370 sorry article constitution के अंदर article 370 दिया गया था जिसके इसाब से जमुवन कश्मीर जो है उसका बोले अलग सासन रहेगा ऐसा कहा गया था इंडिया का part होके भी उसको इंडिया का part वहाँ पर माना नहीं जाता था अगर आप law के साब से बात करेंगे ठीक है तो अभी recently क्या किया गया था 370 को हटा दिया जा था उसको हटा के जमुवन कश्मीर को लिस्ट 1, लिस्ट 2, लिस्ट 3 और लिस्ट 4 लिस्ट 1 जो है उसे आप union list का नाम दे सकते हो लिस्ट 2 जो है उसे आप state list का नाम दे सकते हो लिस्ट 3 जो है उसे आप concurrent list के नाम से बिला सकते हो लिखने की ज़रत नहीं है मैं आपको आगर लिखवा के दूंगा और List 4 जो है उसे Residuary List के नाम से जाना जा सकता है Important point ये है कि जो Union List है उस matter पे जो भी कानून बनाना होगा या जो भी Decide करना होगा जो भी Resolve करना होगा वो सिर्फ औसरफ कहा Resolve होगा बेटा? Parliament के अदर State Legislature किस चीज़ के बारे में Decide करेगी? List 2 के जो भी Matters आएंगे State List वाले उसके बारे में Decide करेगी उसके अलावा कुछ भी Decide नहीं करेगी उसके अलावा कुछ भी Decide यहां पे नहीं करेगी, Understood the point? Done तो यह जान रखिएगा, सर यहां पे अगर मैं लिख देता हूँ यहां पे यह हो गया बट किसके लिए? For the Matters Matters related to List 1 That is Union List ठीक है? ठीक है साथ लेकिन वहीं पे अगर मैं इसकी बात करूँ तो It is for the Matters Related to List 2 List 2 That is State List Got the point? कानून बनाने का जो अधिकार है वो इनके पास में है कोई है जिसको यह सवाल हो कि सर एक Minute यह क्या नाटक कर रहे हो आप मतलब आपने बुला Constitution is by the people for the people of the people मतलब Constitution हम लोगों ने बनाया हमारे लिए बनाया ऐसा बुला आपने? बुले हास ऐसा बुला आपने? लेकिन एक Minute आपने अभी अभी बुला कि हमारे country में कोई भी कानून कैसा होना चाहिए इसके बारे में decision हम लोग नहीं लेंगे बलकि Parliament में लिया जाएगा सर यह तो गरत बात हो गई सब Parliament में call बैटते हैं अभी दान से सुनिएगा Parliament में कौन बैटते बैटा? बुले MP और MLA बैटते हैं MP बैटता और दूसरा कौन सा? MLA यह दो लोग बैटते हैं बुले हाँ सब अब इनको choose किस ने किया था? election हुआ था ना? जब election हुआ था तो इनको choose किस ने किया था? हम लोगों ने किया था ठीक है? जिसको maximum vote मिले थे उसी ने उसको choose किया और वही बंदा जाके क्या करेगा? यानि कि पारलेमेंट में जो बंदा बैटा है एक बात बताईए क्या पारलेमेंट में 140 क्रोड़ों लोग बैट सकते हैं क्या? क्या 140 क्रोड़ों की हर एक बात के उपर voting करवा सकते हैं क्या? हर एक एक के उपर? answer is no answer is no तो अगर ऐसा नहीं हो सकता अगर ऐसा नहीं हो सकता तो क्या किया? सब कुछ लोगों को choose किया गया जिनको हमने MP बनाया, जिनको हमने MLA बनाया और उनसे कहा कि तुम जाओ हमारे बिहाफ पे पारलेमेंट के अंदर या फिर State Legislature के अंदर और वहाँ जाके हमारे बिहाफ पे हाँ बोल दो, ना बोल दो, तुमारी मरजी है बोले, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं बोले, अगर ऐसा उस चीज में किया गया हुगा, तो फिर चलेगा ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है understood the point, बोले ठीक है साथ, लेकिन हाँ, एक बात और ध्यान रखेगा कि कोई भी एक्ट जो है कोई भी एक्ट जो है, वो इन दोनों हाउसेज में पास होने के बाद, final ascent जो है final ascent by president of India होना चाहिए ठीक है, final ascent किसका आचाहिए बीटा, president of India का और वहीं पे, अगर मैं state लेकिस सेचर के साब से बात करूँ, it should be final ascent by governor state का क्या होता है बीटा, governor होता है governor of the state यह समझ में आ गया ठीक है साब, फिर उसके बाद में administrative body कौन होता है हिंदी में English में लिख देता हूँ, the authority which यह authority who implement the law ठीक है जो कानून बनाये गया था, उस कानून को क्या करने का काम करती है implement करने का काम करती है उसको पालन करवाने का काम करती है ठीक है, सब कौन रहे गई है तो जान से सुनिएगा the all the ministries ministries at central level and state level ठीक है, सर एक्जम्पल है कोई बिलकुल बहुत सर एक्जम्पल है for example, ministry of defense ठीक है, दूसरा ministry of finance तीसरा ministry of corporate affairs ministry of health ministry of education ठीक है, तो ऐसी जो भी अलग-अलग ministry होगी ना, जो जो department आपके होगे वो सारे के सारे इसके अंदर आ गए उन सब को क्या बोला जाएगा administrative body के नाम से उसको जाना चाहेगा ठीक है, लेकिन फिर वहीं पर point आता है क्या judicial body अगर मैं judicial body के बारे में बात करूँ तो simple तरीके से कह सकते हैं all courts including including civil courts criminal courts ठीक है या फिर high court high courts and supreme court got it लेकिन हाँ एक बहुत important बात है यहाँ पर जो ध्यान देने वाली है वो यह कि अगर आप judicial system की बात करोगे judicial body की बात करोगे they work independently यह ध्यान रखिएगा कैसे काम करते हैं? independently वो किसी सरकार के नीचे दपके काम नहीं करता है क्या नहीं करते है सरकार के नीचे दपके काम नहीं करते independent आपने कई बार सुना भी होगा शहर कई बार आपने सुना होगा Supreme Court ने लगाई दिल्ली सरकार को फटकार Supreme Court ने लगाई महारास्त्रा सरकार Supreme Court ने Central Government को जापा Central Government को बहुत जान से सुनिएगा, जो मैंने आपको बोला, सीधी सीधी बात भाई साब, जो आपकी जुडिशेरी सिस्टम है, वो किसके नीचे काम कर रही है, कॉंस्टिटूशन के नीचे, जुडिशेरी सिस्टम यानि कि आपका हाई कोट हो गया, सुप्रीम कोट हो गया, या फिर आपका civil court हो गया, criminal court हो गया, उनके पास में जो power है, वो कहां से आती बेटा, वो constitution से आती है, क्या कर सकते है, क्या नहीं कर सकते है, सर कहां पे लिखा हुआ है, सर सन्विधान में लिखा हुआ है, constitution में लिखा हुआ है, कहा लिखा हुआ है, constitution में लिखा हुआ है, understood the point, तो इ पर चलिए तो आपने इसको प्रॉपरी नोट डाउन जो कर लिया होगा और बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हमारे अगले पॉइंट के बारे में ठीक है तो यहां अगर लास्ट में देखेंगे यह पेग्राफ अपना हो गया था प्रेमबल क्या है प्रेमबल क्या है इसके ऊपर भी आ सकता है यह पूरी की पूरी बात जो हो अपना अच्छे से कर चुके हैं यह पूरी चीज अपना अच्छे से पहले ही पढ़ चुके है तो दुबारा उसको रिपीट करने को मतलब नहीं आता है ठीक है साथ इसको पढ़ने की जरुड़त नहीं है ठीक है लेकिन इसके बार में एज डिसकस्ट अब होता है यहां पर W A S T D नहीं लिखा हो है क्या लिखा हो है वेस्टड वेस्टड मतलब देना या वी कन से गिवन ठीक है या ओठ्राइजड वेस्टड इन पीपल ऑफ इंडिया and political sovereignty is distributed between the union and the states ठीक है union का मतलब यहां पर क्या बेटा central government got it तो बहुत द्यान से वापर से द्यान से सुनेंगे जो legal वाली sovereignty है वो किसके पास में है जनता के पास में है लेकिन जो political वाली sovereignty है वह किसके पास में है वो union के पास में है और state के पास में तो यह बात को भी रियान में रखिएंगा मैं सको अलग से यहां पर लिखिता हुआ अगर व्री आप बात करते इसके बारे में sovereignty के बारे में तो sovereignty जो है वोब्रेग दो टाइब की दो टाइप की sovereignty एक आपके हो गई कौन से वाली लीगल वाली ठीक है और दूसरी जो है वो आपके कौन से हो गई political वाली political वाली किसके आथ में है in hands of government ठीक है अब अगर आप government की बात करोगे तो हमने क्या बुला government दो टाइप की होती है एक आपके होई कौन से वाली central वाली और दूसरी आपके कौन से वाली है state वाली understood बहुत ठीक है साथ लेकिन वहीं पर अगर मैं legal यानि कि law बनाने की बात करूँ तो इसकी जो authority दी गई है वो किसके पास में है people सर लेकिन आपने तो बुरा था को करना है तो एक बार इस इसको note down भी कर लिजे क्योंकि MCQs इसके उपर आपको simply पुछा जा सकता है understood the point चलिए आएंगे बापिस से बात करेंगे अगले point के बारे में the democratic word जो आपने यूज किया कौन से वर्ट डेमोक्रेटिक ठीक है character of the Indian polity is illustrated by the provisions conferring on the adult citizen the right to vote हमारे constitution को democratic क्यों कहा गया है क्योंकि हर एक Indian के पास में किस चीज का अधिकार है विटा vote करने का अधिकार and by the provisions for elected representative and responsibility of the executive to the legislature very much important तो सवाल ये भी आपको आ सकता है कि democratic क्यों कहा गया है सबसे पहला reason क्या बताया हम वोट कर सकते है दूसरा क्या बताया sir हमें represent करने के लिए लोगों को elect किया जा सकता है MPs को MLA को ठीक है फिर उसके बाद में and responsibility of the executive to the legislature कानून जो बनाए गया है उसके जिम्मधारी किसके बास में रहेगी executive body अच्छा एक बात और मैं आपको बता दूँ यहाँ पर लिख देता हूँ कि जिसको आपने administrative नाम दिया इसको आप executive body भी बोल सकते है ठीक है जो कानून को execute करने का काम करती है जो कानून को execute करने का काम करती है उसे आप नाम देते हैं क्या executive body ठीक है चली फिर उसकी बाद आपने word यूज किया क्या socialist अगर हम socialist word के बारे में बात करें तो यह पहले से नहीं था लेकिन जब 42nd amendment आया amendment sir constitution 1950 में बना था लेकिन 1950 से लेकिए आज तक कि अगर आब बात करोगे तो हमारे scenario के अंदर social scenario की बात कीजिए economic scenario की बात कीजिए political scenario की बात कीजिए बहुत बड़ा फरक हो चुका है बहुत ज़ादा फरक हो चुका है dynamics आ चुके है changes हो चुके है तो 1950 का जो constitution है वही अगर आज तक valid रहे सही होगा क्या आप खुद बताइगे क्या ये बात सही होगी answer is no ये सही करते ही नहीं होगा तो ऐसे case में क्या करना जरूरी है सब बहुत ऐसे case में जरूरी ये है कि आपको time to time अपने constitution को क्या करना पड़ेगा amend करना पड़ेगा बहुत सारे amendment आए अभी तक अगर आब बात करोगे तो बहुत सारे amendment आए लेकिन जो 42nd number का amendment आया था उस amendment में word को add किया किया क्या socialist और इस word से यहाँ पर कहना क्या चाहते है constitution में ध्यान दीजेगा इडेंस तो secure to its people justice, socially, economically and politically the directive principles of the state policy contain in part number 4 ये ध्यान रखेगा MC के वापिस से कि directive principles जो है वो कौन से part में cover की गए part number कौन सा है 4 आर डिजाइन फॉर दा achievement of the socialistic goal envisaged in the preamble the expression democratic republic signifies that our government is of the people, by the people and for the people ये बात में आपको पहले ही बता चुका understood the point तो एकदम ज्यान से वैसा आपने sovereign होने की बात करी social होने की बात करी secular होने की बात करी ये तीनों का मतलब क्या निकलता है अपने देख लिए फिर आपने democratic republic होने की बात करी उसका भी मतलब क्या निकलता है वो भी हमने क्या की अच्छे से देख लिए understood the point? done ठीक है सर फिर इसके बाद में एक बहुत ही बड़ा point यह आता है कि सर हमारा जो constitution है वो federal है या फिर unitary है कौनसा कौनसा? या तो federal और या तो unitary सर, unitary की बात अगर मैं करूँ तो बहुत simple सा जहां control किसी एक ही authority के पास होता है जहां control किसी एक ही बंदे के पास होता है उसे आप कहते हैं क्या होना? Unitary Economy होना या Unitary Government होना चाइना की बात आप कर लीज़े चाइना में चाहे आप किसी भी state की बात करो किसी भी city की बात करो Beijing हो गया Wuhan हो गया फिर आपका क्या बोलते हैं उसको शंगाई हो गया ठीक है? यह सारी की सारी जो जगह आपकी है ना It is only under the control of the Prime Minister of the China उसी के control में और किसी के control में भी नहीं है सब वहाँ पे state governments है क्या? नहीं सब कोई state government नहीं है कोई state government नहीं लेकिन अगर आप India की बात करोगे तो India में federal system भी है और unitary system भी है दोनों system लेकिन कैसे है क्या-क्या features उनके होते हैं तो बात इसके अपन कर लेते हैं ध्यान से लेखेगा Sir, अगर बुले आप हमारे consultation की बात करते हो तो it is federal लेकिन with certain certain मतलब कुछ निश्चित certain unitary features the majority of the Supreme Court judges in Keshav Nanda भारती अब यह जिन्दगी में पहली बार आपके सामने किसी case law का नाम आ रहा है ठीक है द्यान से देखेगा बेटा यहापे आपको मैं बता दूँ कि आगे चलके हो सकता है हो सकता है नहीं हो नहीं है confirm इस बात का तो क्या कि आपको ना ऐसा बहुत जगह पे लिखा हुआ मिलेगा क्या लिखा हो बेटा केशव नंदा भारती वर्सेस स्टेट ऑफ केरला AIR सरी यह All India rank है क्या नहीं All India rank नहीं है बात करेंगे क्या है 1973 SC 1461 ठीक है तो इस चीज़ को आज आप यहाँ पे समझ लीजिएगा लेकिन हाँ इसके बाद भी मैं आपको बता दू कि एग्जिक्टिव में प्रोफेशनल में जब इसके बारे में कोट करना आएगा तो आपको यह इतना लिखने की कोई जरुवत नहीं है यह वाला ठीक है यह जो All India Rank वगरा लिखा हुए ना Not exactly All India Rank मैं बताओंगा क्या मतलब इसका लेकिन आपको यह लिखने की यहाँ पे कोई जरुवत नहीं है सिर्फ अगर आपने लिख क्या केशव नंदा भारती versus state of किरला that will be sufficient पर सवाल ही आता है कि इसका मतलब आखिर क्या होता है कौन सी चीज का मतलब क्या निकलता है ठीक है तो बहुत ध्यान से ध्यान दीजेगा सबसे पहली बात अगर मैं केशव नंदा भारती की बात करू He was nothing but a petitioner सरी petitioner क्या कौन होता है जो case file करता है जसने court में क्या किया होगा case file क्या होगा उसे कहते हैं petitioner petition file करने वागा ठीक है ठीक है साब फिर उसके बाद में यहाँ पे आपने word यूज किया state of kerala सरी ये कौन है सरी इसे आप नाम दे सकते हैं defendant defendant और या फिर आप चाहो तो इसको respondent नाम भी दे सकते हो सर लिए एक मिनुट आपने नाम के लिखाया है state of kerala क्या कोई बंदा किसी government के अगेंस में भी case कर सकता है या पूरे kerala state के अगेंस में case कर दे चलेगा क्या हाँ बिल्खुल चलेगा द्यान सो सुनिए constitution जो है वो हमें fundamental rights देता है अगर हमारे basic वाले right को कोई भी public authority कोई भी public authority अगर infringe कर रही होगी तो ऐसे case में हम solution पाने के लिए remedy पाने के लिए कहां जा सकते हैं court के पास जो भी court के पास में जाना लग किया गया होगा उस court के पास जाके अपने इस चीज़ के बारे में बोल सकते हैं कि sir हमारे साथ में ऐसा ऐसा हुआ है understood the point? done ठीक है आप बोले लेकिन sir एक मिनट ये AIR अगर इसका मतलब All India rank नहीं है तो क्या All India Radio है answer is no इसका मतलब क्या है बेटा All India Report क्या इसका मतलब? All India Report, got the point? 1973 sir ये year of case है कौनसे साल में case file हुआ था ये वो है ठीक है और sir यहां जो SC लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है? ये तो शायद आपने guess करी लिया होगा बट फिर भी मेरा का मैं बताने का मैं यहां पर बता देता हूँ कि इसका मतलब क्या है? Supreme Court और फिर उसके बाद में सवाल आता है सबसे बड़ा कि यह 1461 क्या है? कुछ नहीं इसस केस नंबर उस साल का केस नंबर 1461 था अंडर सूट दा पॉइंट तो यह दियान रखेगा आगे से अगर कहीं पे भी आप इस तरीके का कुछ भी लिखा हुआ देखते हैं तो जिसने पहला जिसका नाम पहले लिखा हुआ है वो बंदा पेटिशनर कहलाएगा ठीक है? और हाँ एक बात और कई बार ऐसा होता है कि किसी लोवर कोट ने ओर्डर पास किया था उसके ओर्डर के अगेंस्ट में अपील करी जा रही है ठीक है? तो जिस बंदे को आपने यहाँ पेटिशनर बोला इन केस ओफ अपील, that person will be called as appellant just a second क्या बोलेंगे इसको अपन? appellant, A-Double-P-E-Double-L-A-N-T appellant इसको बुला जाएगा अपील करने वाला is called as what? appellant, understood the point? लिख रही है आप यह वाली चीज को चली, तो इस पडलग केस में आपका सुप्रीम कोट, सुप्रीम कोट के जो जजेज, ठीक है? उन्होंने क्या बोला? they were of the view that the federal features form the basic structure of Indian constitution मतलब हमारे constitution में अगर आप बात करते हैं कि हमारा constitution जो है, वो unitary features के base पे है, या federal वाले पे, तो कहा गया federal वाले पे based ठीक है? However, there are discussion as to whether the constitution establishes a federal system or a unitary form of system ठीक है? with some basic federal feature, thus to decide whether the constitution is federal, unitary और quasi-federal quasi-federal का मतलब क्या होता है बिटा? कि majorly अगर आप देखोगे तो शायद वोली unitary के features है, but हो सकता है कि एक अधर feature किसका हो federal बात, मतलब federal तो नहीं है बड़ उसके जैसा है, ठीक है? यहाँ पर मैं यह भी आपको बता दू कि word quasi, यह कोई English word नहीं है, बलकि Latin word, quasi का मतलब होता है alike ठीक है? और अगर यहाँ पर quasi-federal की बात करूँ तो कह सकते है federal but not exactly federal बोल सकते हैं, बोले federal type का है, but exactly federal नहीं है, उसे कहते हैं, आप क्या, quasi-federal होना, ठीक है? it would be better to have a look at the content of the constitution, उसे बुले, आप ध्यान देंगे तो आपको समझ में आजागा, ध्यान से सुनिएगा अगर बुले, आप federal polity और system की बात करें ठीक है? तो उसमें क्या-क्या features होते हैं, वो देखते हैं, सबसे पहला point सब उले dual government होती है, क्या हमारे country की जो government है, वो dual है क्या? yes sir, कुछ power है, जो कि central level पे है, कुछ power है, जो कि state level पे है, यानि कि dual government है, कुछ ऐसे matters है, जिसके उपर decision अगर लेना होगा, तो central level पे decision लिये जा सकते हैं, लेकिन, काफी सारे ऐसे matters है, जिस पर government, अगर तेलंगाना का रहा, तो तेलंगाना की government, ठीक है, वो लोग decide कर सकते हैं, तो yes sir, we have the dual government, पहली बात, दूसरी बात, there will be distribution of power, अगर आफ federal system की बात करें, तो power किसी एक के हाथ में नहीं होती, बलकि उसको क्या करते हैं, distribute क्या होता है, sir, बिल्कुल सही बात है, क्यान से सुनिएगा, आगे चलके मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, कि हम बात करने वाले, बात किसकी करेंगे, हम बात करेंगे about the companies act 2013, sir, अगर मैं इस act के इसाब से central government की बात तो, तो आपकी ministry है, जिसका नाम है Ministry of Corporate Affairs, M.C.A. M.C.A. के पास में power है, और उसे ही क्या कहा जाता है, government, लेकिन एक सेकिंड, एक सेकिंड, उसके बावजूद, company से जुड़े वे सारे के सारे जो काम है, वो M.C.A. नहीं करता, बलकि M.C.A. ने अपना जो power है, वो delegate कर दिया, किसके पास में regional director के पास, बड़ा लेक देता हूँ, मैं इसी इसको, किसके पास किया बेटा रिजिनल director के पास कर दिया, और original director के भी नीचे power को distribute किया गया है, जो कि किया गया है ROC के पास, ये भी मैं बड़ा लेक देता हूँ, ROC का मतलब होता है क्या Registrar Of Companies Understood the point तो आप जवाब बताइए कि क्या Company से जुड़ा हुआ पूरा काम MCA देखता है क्या नहीं साब, Power को क्या किया गया है Delegate किया गया, Distribute किया गया बोला गया है कि ये वाला काम आप देखोगे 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 अलग अलग लोगों को बोला गया ठीक है तो सर ये वे एक Federal Care System जो कि हमारे कंट्री में है फिर उसके बाद Supermacy of Constitution This is very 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 much important बाई साब बहुत ध्यान से ये बात को समझ लीजिएगा मैंने आपको यहां पर क्या बताया कि जनता जो है वो क्या बनाती है Constitution मतलब बनाया हम लोगों ने ये Constitution जो है वो अपने आपको दिया सर एक मिनट हमने बनाया कि Dr. Bhim Rao Ambedkar जी ने बनाया किसने बनाया सर भी भीम राओ Ambedkar जी नहीं नहीं उन्होंने ड्राफ्ट किया बटा उन्होंने ड्राफ्ट किया बट उसको एप्लिकेबल किसने किया हम लोगोंने स्टार्टिंग में लिखा हुआ था We the people of India क्या बनाया पने We the people of India solemnly resolved that कि हम लोग अपने आपको यह constitution दे रहे हैं ठीक है हाला कि ड्राफ्ट जो किया गया तो किसने किया था Ambedkar जी नहीं किया लेकिन उसको effective किसने किया हम लोगोंने किया ठीक है और दूसरी बात यह ध्यान दीजेगा इसके बाद मैंने आपको यहाँ पर यह दिखाया था कि सबसे बड़ा हमारे लिए कौन है बटा सबसे बड़ा है हमारे लिए constitution understood और जितनी भी चीजें है चाहे आप किसी भी public authority की बात कर लीजे फिर चाहे वो law बनाने वाले होंगे या फिर law को adhere करवाने वाले होंगे उसको implement करने वाले होंगे और या फिर वो judiciary system होगा सारे के सारे इन में से कोई भी किस के उपर नहीं है बेटा constitution के उपर नहीं इस हिसाब से मैं एक बात और यहाँ पे statement आपको बोल सकता हूँ कि constitution is nothing but mother of all the laws यह बात हमेशे धान रखेगा क्या constitution is mother of all the laws सर नहीं समझा कहना क्या चाहते हूँ सर वो games of throne में देखा था कि mother of dragon है यह लेकिन mother of all the laws यह क्या ना टक है बात धान से सुनियेगा आपको बताता हूँ सर हमने कहा कि इंडिया में 200 sorry 2600 से भी जादा क्या है laws ठीक है उसमें भी आपने एक्जामपल बता है Companies Act 2013 is also a law यह फिर apart from that there is something which is called as क्या Insolvency Bankruptcy Code 2016 यह फिर दिर दिर संथिंग कॉल्ड as GST जो कि 2017 का है यह फिर दिर संथिंग विच इस कॉल्ड as Income Tax Act जो कि 1961 का है यह फिर दिर संथिंग विच इस कॉल्ड as C-B Act Securities Exchange Board of India Act जो कि 1992 का है ऐसे बहुत सारे एक्ट असा ठीक है लेकिन ध्यान रखेगा कहा गया है कि इन सारे के सारे एक्ट में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ हो सकता जो कि Constitution के खिलाफ रहे Are you at the point? When you say Constitution is mother of all the laws इसका मतलब यह है कि जितने भी laws है Many more यहाँ पर लिख देता हूँ नहीं तो आप बोलोग इससा सिफ इनी में ठीक है? Many more Indian Indian laws इसमें ऐसा कुछ भी लिखा हुआ नहीं हो सकता है which are against the Constitution of India ठीक है? और अगर मान लीजिए ऐसा है लिख देता हूँ यहाँ पर if any provision in these laws if any provision in these laws are against the Constitution of India ठीक है? अगर है इसके against रहे then they will be called as then they will be called as unconstitutional क्या कहा जाएगा इनको? इनको unconstitutional कहा जाएगा against the Constitution ठीक है? एंड सर एक मिनट बात यहीं पर खतम नहीं होती होना होती होती है साथ में एक बात और भी कहीं होती है क्या? such provision provision shall be null and void क्या रहेंगे वो provision null and void होती होती है null and void का मतलब क्या होता है? not effective यह non गोल दो non effective होना ठीक है? उन provision के हिसाब से काम नहीं किया जा सकता उसको मानने की जरुरत ही नहीं है अगर वो unconstitutional रहा तो got it? लिक लिए जीजिए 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 पॉप और रहा जीजिए तो एल लिए लिए झाल झाल हन जी डन चलिए गोड़ते है आगे next point the political system introduced by our constitution possesses all the aforesaid essential of the federal polity as both the union and the state governments and their respective organ derive their authority from the constitution and it is not competent for the states to secede from the union this is not necessary that you against it there is a division of legislative and executive power between the union and state government this I have already told you that the power of both is distributed now the Supreme Court stands at the head of our judiciary to guard against the violation of the constitutional provision if you don't know then I will tell you what? that all if you talk about the Supreme Court then in our whole country there is only one Supreme Court right? but after that if you talk about the High Court we talk about the High Court this will be this will be who you talk about? the High Court so sir there is a High Court to represent every state every state what is the High Court every state what is the High Court it is the High Court which is the High Court the High Court is the High Court Supreme Court के सबसे बड़े जज़ को Chief Justice of India कहा जाता है ना कि Chief Justice of Supreme Court लेकिन वहीं पे अगर मैं बात करता हूँ High Court के बारे में तो sir even High Court में भी जो Judges होते हैं वो दो टाइप के होते हैं ठीक है एक आपका होता है कौन सा Chief Justice और दूसरा अधर लेकिन यहां आप Chief Justice of High Court बोलेंगे इसका क्यों क्योंकि sir High Court एक नहीं है पूरे country में High Court बहुत सार है तो सरी काम करते हैं Chief Justice of State बोल देते हैं बोल सकते हैं लेकिन ऐसा बोलते नहीं है बोल सकते हैं गलत नहीं होगा ठीक है लेकिन मैं आपको बता दे रहाँ कि जो आपका High Court का Chief Justice होता है उसे आपका Supreme Court का Chief Justice होता है उसे Chief Justice of Supreme Court नहीं बलकि Chief Justice of India उसे कहा जाता है Understood the point? ठीक है साथ फिर उसके बाद Supreme Court decide dispute between the union and the state अगर कल को जाके किसी भी type का कोई problem create होता है between the central government and between the state governments दोनों के बीच में अगर कोई confusion create होता है कोई problem अगर create होती है Supreme Court जो है वो इनका problem solve करेगा dispute को resolve करने की कोशिश करेगा ठीक है साथ और the states inter say states inter अए साबरे ये क्या आगया state inter say का मतलब क्या होता है मतलब होता है between two states ठीक है inter say word जब आप use कर रहे है इसका मतलब क्या है between तो अब ये एक बात और वापिस से हम आपको ठीक है लेकिन between states जब आप बोलते हैं तो between word कब आएगा पहले आएगा inter say word जो है वो कब आएगा बाद में आएगा तो ये चोड़ी चोड़ी बात है जो आपको क्या करने पड़ेंगी ध्यान में पड़ेंगी ठीक है done and interpret finally the provisions of the consultation ठीक है साथ the question as to whether the consultation has a federal or unitary consultation with some federal feature came up in the various cases before the supreme court and the high court मतलब ये topic जो बहुत बार आचुका है but in the most cases observations have been made in the particular context and and have to be understood accordingly the question rests mostly on the value judgment that is one's own philosophy आपकी मरजी है आप कैसे उसके बारे में discuss कर रहे हो या कैसे सूच रहे उसके उपर बोले क्या करेगा depend करेगा अब इसमें मैं आपको वापस से एक चीज़ जो लिखके दे देता हूँ ताकि आपको knowledge रहे उस बात का क्या that Indian constitution constitution is considered considered federal with some unitary features ठीक है सब federal क्यों बोला सब federal इसलिए बोला क्योंकि इसके नीचे मैं बना देता हूँ कि जहां पे भी federal system होता है वहां पे सबसे पहली बात dual government रहेगी not dull dual government रहेगी पहली बात दूसरी बात distribution of power होगा ठीक है तीसरी बात सूपरमेसी ओफ कॉंस्टिटिशन ठीक है कॉंस्टिटिशन जो है उससी को क्या माना जाएगा supreme power यहां पे माना जाएगा और भी कोई point था कि है जो अपने को देखना है वहां पे independence of the judiciary अगला point क्या है independent judiciary system ठीक है फिर उसके बाद में अगला क्या है written constitution ठीक है लिखा हुआ सनविदान हमारी country का लिखा हुआ सनविदान है ऐसे बहुत सारी countries है जिनका कोई written constitution नहीं ठीक है और फिर उसके अगले सबसे last बढ़ सबसे important point rigid procedure to amend the constitution अगर आपको constitution को एमेंड करना होगा तो आपको क्या करना पड़ेगा पूरा का पूरा rigid process जो है उसको follow करना पड़ेगा तो ये point मेटा ध्यान में रखिएगा आपको एक्जाम में कोर्शन आ सकता है कि Indian constitution is federal with some unitary features क्योंकि ये सारे के सारे जो features है एक, दो, तीन, चार, पांच और छे ये छे के छे features हमारे constitution में है सब्सक्राइब नोट इड़ा हाँ जी अगला चो हमारा topic है उसका नाम क्या है fundamental rights लेकिन इसके पहले कि हम fundamental rights के बारे में बात करें सर एक चीजान दीजेगा आपने कहा right, right का मतलब क्या होता है अधिकार लेकिन जब भी आप कहीं पर अधिकारों की बात करते है तो क्या मैं कह सकता हूँ कि आप किसी के against अपने अधिकार की बात कर रहे है सवाल ही आता है कि क्या आपके जो fundamental rights है वो मेरे against में है क्या नहीं, दान दीजेगा, very much important point आपके जो भी fundamental rights है they are always against state अब एक बात और बहुत मतलब बहुत ही ज़ादा important क्या, साव, अगर आप बात करते हैं about the government तो आपने कहा कि government दो टाइप के होती है एक होती है, central वाली दूसरे होती है, state वाली तो यहाँ पे एक गल्ती मत कीजेगा माना कि यहाँ पे मैंने word जो लिखा है वो कहा लिखा है, state यहाँ पे state का मतलब state government नहीं है बल्कि यहाँ पे state का मतलब क्या है बटा सीधा सीधा government है तरीके होते हैं अपने अपने बोलने के तो यहाँ पे अगर आप बात करोगे constitution में जो word लिखा गया है State, जब तक के specifically State Government लिखावा आपको ना मिले, ज़ान दीजेगा क्या कहा मैंने, जब तक के specifically State Government आपको लिखावा ना मिले, अब प्लीज, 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 इस चीज़ को State Government ही मानके नहीं चलेंगे, यहां पे State का मतलब मैंने क्या बताए सारी government भी आ गई and as well as मैं आपको ये भी बता दूँ कि सिर्फ government नहीं बलकि even अगर कोई government की agencies होंगी न तो वो भी इसमें count हो गई government agency भी बोला जा सकता है या फिर आप इसको नाम दे सकते है government instrumentality क्या ना दे सकते है government instrumental मतलब मतलब ऐसी संस्था ऐसा organization ऐसी body जो शायद हो सकता है दिखने से लगती हो कि private but actual में government उसके पीछे है और government उसको चलाती है उसे कहते है government instrumentality होना या फिर government की क्या होना बेटा agency होना तो बहुत ध्यान से सुनिएगा कि जो भी आपके fundamental rights है वो सारे के सारे किसी private individual के against में नहीं है अंबानी के against में है क्या नहीं Reliance company के against में है क्या नहीं किस के against में है? Government के against में और government का मतलब यहाँ पे है बीटा गवर्मेंट का मतलब है State State against तो सबसे पैला हमारा सवाल ही आता है कि साहब आपने जो यह word यूज किया है state, इस state का आखिर यहाँ पर मतलब क्या है, किस-किस इंसान को यहाँ पर आप count करने की बात कर रहे है, कौनसी-कौनसी government यहाँ पर count होगी, या फिर क्या ज़रूरी है कि किसी को government ही होना चाहिए, तो बहुत dancer सुनिएगा, अगर मैं यहा article number 12 जो है वो दिया गया, कौनसी article बेटा, article number 12, उसमें properly defined किया गया है, कि state का मतलब क्या होता है, ठीक है, देन से देखिये, कहता है with a few exception, कुछ संस्ता ऐसे होगी, जिनको अलग किया गया है, उनको state नहीं माना जाएगा, exempt कर दिया गया, with few exceptions, all the fundamental rights are available against the state, now under article 12, unless the context otherwise requires, legal words, otherwise requires, अगर कहीं और पे कुछ और बोला होगा, तो उसको follow कीजेगा, otherwise, जो आपको नीचे में दिया गया ना, इसी को follow करो, ठीक है, देन से देखिये, क्या कहता है, the state includes, अच्छा बेटा, एक ये बहुत ही जादा important वाली बात आती है, जो कि constitution of India से जुड़ा हुआ नहीं है, बहुत जादे important वाली बात और ये मैं आपको बता दूँ, आगे चलके executive में मुझे आपसे ये वाली गलती कते ही नहीं चाहिए, ठीक है, बहुत जान से सुनिएगा, sir, law नाम की जो चीज है ना, इसमें एक चीज यूज होती है, जिसको आप नाम देते है, definitions, बताओगा हमने definition होते है, economist में define किया हुआ है, वगरा, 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 ठीक है, ऐसे ही law में भी definitions होती है, law में sections के अंदर define किया हुआ रहता है, कि इसका मतलब क्या, इसका मतलब क्या, इसका मतलब क्या, बट अगर मैं definition के types की बात करूँ, तो definition जो है, वो उकल मिला के, तीन types की होती ह कितने टाइब भी बढ़े आप, तीन टाइब की, सबसे पहले एक आपके होती है, जिसको आप नाम देते हैं, एक्सो होस्टिव डेफिनिशन, सब ये एक्जाम में आएगा क्या, नहीं सब, ये शायद आपके एक्जाम में नहीं आएगा, लेकिन अगर आपको इसके बारे मे अगर आप पास भी हो जाते हैं, और CS बन जाते हैं, तो मैं आपको बता रहों कि काम जो है, वो आपको इतना अच्छा नहीं मिल पाएगा, सैलरी जो है, वो आपको अच्छे नहीं मिल पाएगा, the reason being, कि आपके पास में knowledge की कमी है, तो ये दियान रखेगा, knowledge की कमी नहीं हो होनी चाहिए, knowledge आपको बरपूर होना चाहिए, law के बारे में हर चीज का knowledge जो हो आपको रहना चाहिए, understood, चली, तो एक होता है, जिसे आप कहते है, exhaustive definition, दूसरा होता है, जिसे आप कहते है, inclusive, एक हो गया, exhaustive, दूसरा हो गया, inclusive, और तीसरा जो है, उसे आप यहाँ पे नाम दे सकते हैं, क्या, exclusive, ठीक है, तीन टाइप की definition होती है, सर, लेकिन एक सेकिंड, तीनों में differentiate कैसे करेंगे, किसका मतलब क्या निकलता है, क्या निकलता है, तो सबसे पहले बात करते हैं, exhaustive वाले के, ठीक है, सर, exhaustive, इसके अंदर जो भी आपकी definition रहेगी, तो उसमें, simple तरी लिखा है, बस वही है, इसके अलावा, अलावा कुछ और मानने की जरुरत नहीं है, समझा क्या, जो लिखा है, सो लिखा है, इसके अलावा कुछ और मानने की जरुरत नहीं है, अगर मैं इसका example दूँ, मैं कोई भी randomly example आपको यहाँ पर देता हूँ, जो मुझे याद आता है, ठीक है, अब चुकि हम लोग company law, company secretary हम लोग कहलाते हैं, तो company law हमारे रग रग मे बसा होता है, उसमें सबसे important इक definition आती है, जिसका नाम क्या है, company, ठीक है, company word को define किया गया, किसके हिसाब से बेठा, इसको define किया गया, section number 2, clause number 20, of companies act 2013 के हिसाब से, definition दिया गया बखाय तो, और ध्यांदी जया क्या कहा गया, कहा गया है, कि बहुले, अगर आप company की बात करते ह is a company, ठीक है, company means a company which is, which is registered under companies act 2013, जिसको क्या किया गया है, रजिस्टर किया गया है, किसके अंडर ने, under the companies act 2013, understood the point, उसे company कहा जाते है, अब एक बात यहां पे बहुत ध्यांद से सुनिएगा, word क्या लिखा गया है, means, means का मतलब क्या होता है, sir, company का मतलब, means का मतलब क्या होता है, का मतलब, sir, बले company जो है, companies act 2013 के लिए, सिर्फ और सिर्फ उसे ही कहा चाहेगा, जिसका registration जो है, वो companies act 2013 के इसाब से किया गया होगा, तो सवाल आता है, sir, अगर मान लिजे कोई company इंडिया के बाहर in corporate हुई, और उसका इंडिया से कोई लेना देना नहीं है, दूर दूर तक, जान से सुनिए, क्या काम ने, sir, ऐसी company जो कि इंडिया के बाहर in corporate हुई है, और इंडिया में उसका कोई क इसाब से कंपनी को, हम company जग 2013 के हिसाब से company काएंगे क्या, sir, नहीं काएंगे, क्यों, अरे, sir, माना कि generally वो वाली चीज क्या है, company है, but हमारे company जग 2013 के हिसाब से, उसको हम company नहीं मानते, sir, law में लिखा हुआ है, sir, exhaustive definition कब रहेगा, जब word यूस किया जाएगा, कौन से वाला means, यह ज्यान रखेगा, हमेशा ज्यान रखेगा, ठीक है, इसे कहते हैं exhaustive, जो दिया है, सो दिया है, ना इसके बाहर जाना, और ना इससे कम, इससे कम भी एक्जूम नहीं करना, जो दिया है, बस वही दिया है, ठीक है, done, ठीक है, sir, लेकिन फिर उसके बाद में point आता है, क जिसमें, जिसमें, कुछ और चीजों को, चीजों को assume किया जा सकता है, क्या कर सकते हैं, assume किया जा सकता है, भले ही, भले ही, वो mention नहीं किया गया, ठीक है, example, यह देखे, recent वाला एक दम, recent वाला यहीं पे ही, article number 12 में आपको बताया हुआ है, क्या कहता है, बेटा, article number 12 के इसाब से कहता है, state includes, word का use क्या गया है, includes, sir, मतलब क्या, मतलब यह कि यह जो यहां लिखा हुआ है, यह इतना हो गया, और यह इतना, यह तो बोले state है, बट इसके अलावा भी, हो सकता है, कुछ बोले हम यहां पर बताना भूल गए होंगे, specify करना भूल गए, वो भी state है, वो भी state है, अगर वो, यह जो features है, इन features को क्या करते होंगे, clear करते होंगे, not otherwise, यह नहीं कि आप यहां पे दिया हुआ है, बकायदा case हुआ है, अजय हसिया versus खालिद मुझिब, इनके बीच में case हुआ है, जिसमें, यह decide किया गया था, कि माना कि कुछ institutions को state नहीं बोला किया होगा, यह वाल institution, हो सकता है कि कुछ institutions को definition के अंदर states नहीं बोलागे, वर उसके बावजुद उनको क्या कहा जाएगा, state कहा जाएगा, ऐसा case में decide हुआ, करके हम आपे word क्या लिखा हुआ है, inclusive, includes, ठीक है, और या फिर, जब हम यह company law की बात कर रहे थे, तो मैं उसका example मैं यहां पर आपको देता हूँ, example, example आगे चलके word आपको आएगा, जिसका नाम होगा, body corporate, क्या नाम है, body corporate, ठीक है, और अगर मैं यह word body corporate की बात करूँ, इसको define क्या गया है, section number two, clause number 14, of companies at 2013, और क्या लिक है साथ, सर, इसमें लिखा हुआ है, body corporate, word पर ध्यान दीजेगा, includes, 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 a company, registered, outside India, ये लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, body corporate includes, a company registered, outside India, मतलब, ऐसी company, जो इंडिया के बाहर register करी गई होगी ना, उसको भी क्या कहा जाएगा, उसको भी बोले body corporate कह दिया जाएगा, ऐसा बोला गया, ठीक है, अब एक बालता हो, क्या इंडिया में जो company का incorporation किया गया है, उसको body corporate कहा जाएगा, क्या, क्या उसे ऐसी body कहा जाएगा, जिसका incorporation किया गया है, बोले तो body corporate, आपका जवाब है, नाम से तो ऐसा ही समझ में आ रहा है, body corporate, ऐसी body जिसका incorporation किया गया है, उसे body corporate कहा जाता है, और येस, इसको भी कहा जाएगा, लेकिन एक मिन, अगर आप definition में देखेंगे, तो कहीं पैसा लिखा है क्या, कि company registered in India, will be called as body corporate, लिखा है कैसा, नहीं समनी लिखा हो, बट स्टिल, स्टिल उसको ऐसा माना जाएगा, क्योंकि understand वाली चीज अब ऐसा हो, नाम क्या ही उसके है, body corporate, तो ये अलग से बताने की जरूत ही नहीं है, द्यान से सुन लिजिएगा, important बात मा आपको बताता हूँ, कि अगर इस definition के हिसाब से, आप body corporate के मतलब की बात करोगी, यानि कि किसको body corporate माना जाएगा, आप अगर उसकी बात करते हैं, तो द्यान से कहते हैं, foreign company, तो वो भी इसमें आपके account हो गई, ठीक है, foreign company, लेकिन इसके अलावा, एक minute, अगर आपकी company नहीं है, क्या है, bank, या फिर आपका bank नहीं है, लेकिन क्या है, PFI, Public Financial Institution, या फिर आपकी जो company है, basically वो insurance का काम करती है, वो एक आपकी insurance वाली company है, ठीक है, ये सब के स क्योंकि ये कोई ऐसी चीज नहीं है, partnership firm की तरह कि चलो दो लोग मिल गए जाके काम चालू कर देते, नहीं, नहीं, अच्छा, partnership firm से याद है, शायद आपनी ये word कभी सुना होगा, LLP, Limited Library Partnership, ठीक है, Sir, normal partnership firm जो है, उसको आप body corporate नहीं बोलेंगे, क्यों, क्योंकि उसका कभी incorporation नहीं किया जाता, उसका तभी incorporation नहीं किया जाता है, law की नजरों में उसका existence नहीं होता है, लेकिन, अगर आप बात करते हैं, LLP के बारे में, that is a Limited Library Partnership, अगर LLP की बात आप यहां पे करते हैं, तो LLP जो है, उसको आप यहां पे simply क्या बोलके चलेंगे, body corporate बोलके चलेंगे, लेकिन, sir, एक मिंट, ऐसा तो कहीं पे भी definition में लिखा हुआ नहीं है, ऐसा तो कहीं पे भी definition में लिखा हुआ नहीं है, लेकिन, sir, word के use किया गया है, includes, डियान रखेगा, जहां पे भी आपकी inclusive definition होगी, जिसमें आप कुछ ऐसी चीज़ें जिनको mention नहीं किया गया है, उनको assume करके चलना पड़ेगा मान के चलना पड़ेगा कि वो भी यहाँ पे क्या है वो भी यहाँ पे definition में covered है तब word use होता है कौन सा includes ठीक है और फिर उसके बाद में आता है last but not the least is what exclusive definition exclusive जो exclude करने का काम करती है कुछ चीजों को हटाती है निकालने मुले पाई साथ इसका मतलब यह है बट हाँ एक चीज़ बता दूँ कि इसके अलावा दो चीज़े और है जिसको यहाँ पे count किया नहीं जाएगा ठीक है बता देता हूँ things वापेस एक बार things mentioned in definition shall be excluded ठीक है एक्जामपल दीज़ेगा बैसा यहाँ जब अपने body copy की बात के ना तो basically मापको बता दूँ मैंने पूरा definition यहाँ पर नहीं लिखाता मैंने आपको मतलब बता दिया था पर पूरा definition अभी तक हुआ नहीं था पूरा definition अब पूरा करता है ध्यान दीज़ेगा मतलब क्या होगा exclude ठीक है does not include अब इसमें दो बाते बताएगे क्या any cooperative society cooperative society registered under any society act ठीक है माना की बले उसका registration हुआ है लेकिन किस में हुआ है society act में हुआ है तो उसको कह नहीं बोला जाएगा body corporate नहीं बोला जाएगा for the purpose of companies that पहली बार ठीक है फिर उसकी बाद में point आते क्या दूसरा दूसरा point तो बहुत ही विचित्तर है any other notified body corporate मतलब मतलब यह कि शायद हो सकता है कोई actual में body corporate है है उसने अपने incorporation करवा है तो वो क्या होगी body corporate लेकिन government ने notification दे दिया official gazette में sir किसमे official gazette बारती राजपतर sir क्या होता है वो बात करेंगा उसके बारे में बताऊंगा हम आपको उस चीज़ के बारे में main point हमारा फिलाल क्या है कि अगर आप exclusive definition की बात करें तो word क्या लिखा होगा does not include ठीक है does not include या फिर क्या बोलेंगे exclusive of ठीक है या फिर excludes ऐसा लिखा हो आपको मिलेगा यह तीनों में से कोई भी एक चीज़ जो है वापको यह आपको लिखी हुई मिलेगी understood the point अगर ऐसा लात उसे क्या कहीं या एक्स्क्लिजिव definition का नाम दिया जाएगा लिख लिख लिजे यह चीज़ को बहुत important है आगे हमेशा जिंदगी भर आपको काम आने वाली है अगा नाम दोन है नाम आख इंदगी है नाम परैंसे क्काम आरे टाएगा काम चलिए, so let's move on और बात करते हैं हमारे point के बारे में state की definition के बारे में जो की बहुत ज़्यादा important है, ध्यान दीजेगा क्या कहता है कि अगर state की बात की जाए यानिकि government की बात की जाए, तो it includes first of all government and the parliament of India government of India का मतलब क्या है बिटा, central government ठीक है, parliament of India बता चको हम आपको पहले, दूसरा government and the legislature of each of the state, यानिकि सिधी सिधी बार central government को count कर लिया, दूसरा parliament को count कर लिया, ठीक है फिर हर एक state government को count कर लिया and state legislature को भी count कर लिया but apart from that, यह देखो all the local or the other authorities local authority या फिर other authority, sir municipal corporation आपके शहर के जो भी municipal corporation होगी, वो भी किस में आगी बिटा, वो भी authority में आगी, state state में account, ठीक है, या फिर ऐसी कोई भी और authority होगी, उसको भी यहाप account कर लिया गया, लेकिन important point यह है, कि यह जो आप authority की बात कर रहे ठीक है, C वाला जो अपरी embassy बगरा होती ही, वो सब हो गए वो क्या है बिटा, government of India के control में, तो उसको भी क्या मान लिया जाएगा, state मान लिया जाएगा, अब यह बात ध्यान दीजेगा, law के अंदर यह हर एक बारी चीज को पढ़ना, समझना बहुत ज़रूरी होता है तो जब भी आप पढ़ाई करेंगे मेरे हिसाब से आपका पढ़ने का तरीका क्या होना चीए कि अगर article 12 काई का बेटा, of constitution खुद से लिखके देखो यह चीज अगर मैं article 12 of constitution के हिसाब से बात करूँ, तो यहाँ पर definition दी गई किसके? state के और क्या कहा गया है? state सबसे पहली बात, includes मीन लिखा है क्या? नहीं सर, मीन नहीं लिखा है क्या लिखा है? includes ठीक है? state includes इसमें सबसे पहली बात सर, central government and parliament सर, ऐसा लिखा तो चलेगा क्या? Central government, CG मत लिखना अगर एक्जाम में बात करूँ, मैं executive में जबाएंगे और हाँ, यह बात भी दान रखेंगे एवन executive के अंदर constitution आपको दिया गया है और इतने ही depth में आपको दिया गया है पूरा कपूरा constitution, same to same तो क्यों उसका वेट करने का? अभी से पढ़ लेते हैं अभी से पढ़ लेते हैं उस इसके बार है, ठीक है? तो central government and parliament पहली बात फिर उसकी बाद में दूसरी बात state government and state legislature मैं short में लिख रहा हूँ, वड़ आप क्या करेंगे? पूरा लिखेंगे ठीक है? फिर उसकी बाद में तीसरा तीसरा जो point है, उसमें sub point दिये गए क्या बोला गया है? local authority and other authority जो की इसमें फिर पहला point, जो की working within within territory of India इंडिया की जो territory है उसमें काम करते हैं, इंडिया के जो आपका पूरा border दिया गया है उसके अंदर-अंदर में काम करते हैं, ठीक है? और या फिर और दूसरा point यहां पर आपको दिया गया है, जो क्या कहता है? और working under the control of government of India समझा? तो यह भाई साब सिदा-सिदा क्या हो गया? state की definition होगी. state के बारे में ये बाते जो है वो आपको simply बोली गई है. लेकिन जैसा मैंना आपसे कहा, सिर्फ और सिफ state के अगेंस्ट में fundamental rights नहीं है. हमारे जो fundamental rights है, वो state के अगेंस्ट में होने के साथ साथ, state instrumentarity जो है या state agency जो है उनके अगेंस्ट में भी है. तो देखे उसके बारे में बहुत सारे case laws वगरा हुए है, जिसमें कि इस चीज के बारे में क्या किया गया है, decide किया गया है. द्यान से सुनिएगा, क्या कहता है? सबसे पहली बात अगर बुले, आप local authorities की बात करते हैं. It means the authorities like municipality, district boards, panchayat, improvement trust, port trust, mining settlement board, etc. ठीक है? और बाकाईदग केस हुआ, Ajay Hasiya vs Khalid Mujib, ठीक है? इसका केस हुआ, Supreme Court has initiated the following test for determining whether an entity is the instrumentality or agency of the state or not. मनलब कोई भी organization, कोई भी department, जो है, वो state की agency है कि नहीं है, government की agency है कि नहीं है, यह government की instrumentality है कि नहीं है, उसको अगर आपको पता करना है, तो बुले, आपको यह following चीज़े जो है, उनको ध्यान रखना चीज़े, क्या क्या चीज़े, सबसे पहली बार, if the entire share capital, company का share capital, एक company है, उसको क्या कहना चाते हैं, उसको आप state कहना चाते हैं, लेकिन state कहने के पहले आपको यह देखना होगा, कि क्या उसका entire share capital, जो है, is held by the government, अगर हाँ, तो जवाब है yes, the company is an instrument of the state, सिद्धी सिद्धी बार, ठेक है, it would go a long way towards indicating that a corporation is an instrumentality or agency of the government, माना जाएगा उस चीज़े, फिर दूसरा आता है, where the financial assistance of the state is so much as to meet almost the entire expenditure of the corporation, अरे बाप रे बाप, माना वो company को government क्या करती है, financial assistance provide करती है, पाईसा देती उसको, पर इतना देती है, कि almost entire expenditure, इसी से पूरे हो जाते हैं, माना पूरा खर्चा, government bear कर रही है, अगर कोई college ऐसा है, अगर मैं college की बात करूँ, तो private college भी होते हैं, private universities भी होती हैं, अब कोई university जो है, कोई college जो है, उसको state का instrument कहा जाएगा, या state की agency कहा जाएगा, यह किसमें depend करेगा, यह depend करेगा सबसे पहली बात, क्या उसका share capital, पूरा का पूरा government के पास में है, पहला, दूसरा, या फिर government जो financial assistance प्रवाइड करती है, उससे उस college का almost पूरा खर्चा निकल जाता है, 100% शायद नहीं भी निकलता होगा, शायद 90% निकल लेकिन यह भी क्या है, almost हो गया, थोड़ा बहुत contribute नहीं किया, almost सारा खर्चा जो है न वो आप ही निकाल दे रहे हो, तो उस college को भी क्या कहा जाएगा, government का instrument कहा जाएगा, government की agency कहा जाएगा, understood, done, it would afford some indication, ठीक है साब, next, whether the corporation enjoy a monopoly, status which is conferred or protected by the state, example, Indian railway, क्या Indian railway कोई authority है, नहीं साब एक organization है, क्या करती है, से train के service प्रोवाइड करती है, but एक minute, क्या ऐसा है कि कल को जाके, अगर अम्मानी चाहे, कि जीयो नाम की train जो है, वो चलनी चाहे तो वो चला सके, नहीं साब, फिलाल तो ऐसा नहीं, अगर फिलाल ऐसा नहीं है, मतलब, Indian Railway के पास में क्या है बिटा, Monopoly है, यह Monopoly किस ने दिया, Government ने, It is comforted by the state, तो ऐसे केस में, Indian Railway को भी क्या माना जाएगा, Instrument of the state माना जाएगा, Got it, ठीक है साब, फिर उसकी बाद, Existence of Deep and Pervasive Control of the Government, अरे बाद परे, मतलब, आपकी कंपनी की जो अफेर्स है, वो कौन मैनेज करता है, Government मैनेज करती, Deep Control है, Pervasive Control है, तो आपकी जो कंपनी है ना, वो Government के कंट्रोल में मानी जाएगी, उसको भी state मान लिया जाएगा, ठीक है, फिर उसकी बाद, if the function of the corporation are of public importance, मतलब company जो भी काम करती है, वो जनता के लिए करती है, public importance, ठीक है, and closely related to the government function, तो भी उसको क्या मना जाएगा, state मना जाएगा, and last but not the least is, if a department of the government is transferred to a corporation, government का department, जो था ना, उसी को उठा के क्या कर दिया, किसी corporation में transfer कर दिया, पर बन जाएगा, अब ध्यान से दिखेगा, भाई साब, मैं आपके सामने, पूरी काथा जो है, वो यहाँ पर लिखके देता हूँ, first of all, first of all, as per constitution, as per constitution, fundamental rights, FR, short में क्या लिखेंगे, इसको पन, FR, fundamental rights, are available to Indian citizen and other people, other people, but in some cases, ठीक है, in some cases, against the state, ठीक है, against the state, and state, instrumentality, or state agency, ठीक है, in case में क्या है, हमारे पास में, available है, लेकिन सवाल आता है सब, कि what is the meaning of state, अगर बोरे हम state की बात करते हैं, तो यह वाली चीज़ को define किया गया है, किसके अंदर, आर्टिकल नंबर ट्वेल्फ, ट्वेल्फ, आफ कॉन्स्टिटूशन, ठीक है, हमारा जो कॉन्स्टिटूशन उसके आर्टिकल नंबर ट्वेल्फ में ही दिया गया है, और कहा गया है, क्या, that state, गल्ती से भी, आप क्या नहीं लिखेंगे, means नहीं लिखेंगे, सक्यों ऐसा, क्योंकि जैसे ही आपने means लिखेंगे, इसका मतलब यह हुआ, कि जो आप इसके नीचे लिख रहे हैं, उसके अलावा किसी को भी state बोला, नहीं जाएगा, लेकिन ये क्या होगा बटा, आपका गलत हुचाएगा, स्टेट साथ में वर्ड क्या आएगा, इंक्ल्यूट्स, स्टेट इंक्ल्यूट्स, सबसे पहला पॉइंट, सेंट्रल गवर्मेंट और पार्लिम्ट, सर बार-बार क्यों लिख रहे हो, आप सोचो अगर मैं बार-बार लिख रहा हूँ, मैं कौन हूँ, कंपनी सेक्रेटरी, बन चुका हूँ क्या, हाउ सर, बन चुकियो, एक्जाम पास कर लिया, हाउ कर लिया, तो मेरे को बार-बार लिखना जरूरी कहा, नहीं साब, बट मैं क्यों लिख रहा हूँ, एक रिविजिजन टाइप का हो जाएगा, हमेशा के लिए दिमाग में बैट जाएगा, तो सर, अगर प्रवीन सार ऐसा कर रहे है, तो क्या मुझे करना जरूरी है, कि बिंग ए स्टुडेंट, बिलकुल, पचास बार लिखो, बार-बार लिखोगे, तो चीज़े आपको याद होगी, आप अपने आइडिया की साबसे चीज़ों को करोगे, आपके अंदर स्किल डेवलिप होगा, जिसका नाम होता है एनालिटिकल स्किल, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है, ठीक है, चलिए, सीजी अन पारलियमेंट, दूसरा, स्टेट गवर्मेंट एंड स्टेट लेगिसलीचर, तीसरा, लोकल ऑथरेटी एंड अदर ऑथरेटी, लेकिन इसमें क्या बोला गया, पहली बात की, पहली बात विदिन टेरिट्री ओफ इंडिया, ठीक है, और, और दूसरा एक काम और करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर लिखते हैं, वर्किंग, वर्किंग विदिन टेरिट्री ओफ इंडिया और दूसरा, जस्त अ सेकिंड, अंडर कंट्रोल ओफ गवर्मेंट ओफ इंडिया, चाहिए इंडिया के बाहर अगर काम कर रहे हैं, तो गवर्मेंट ओफ इंडिया के कंट्रोल में होना, चाहिए उससे का गया है क्या स्टेट, फिर उसके बाद में लेकिन अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो यहाँ पर आता है, कि what is the condition for the state instrumentality or the state agency, अभी ध्यान से देखिएगा, क्या, following criteria, may be evaluated, ठीक है, अगर आपको ध्यान होगा, तो कुल मिला के कितने criteria दे गए थे हैं, छे criteria आपको दिए गए थे, सबसे पहला क्या बोला गया था, entire share capital, SC मतलब क्या हो गया, share capital is held by government बोल दो या state बोल दो, अभी अपन state बोल रहे हैं तो यहाँ पर अपन बार बार क्या बोलके चलेंगे, state बोलके चलते हैं, यह पहला point, फिर दूसरा, FA मतलब financial assistance, मैं short में लिख रहा हूँ, आप क्या करेंगे, अच्छे से लिखे, financial assistance provided by state meets almost all expenditure of such organization, बराबर वो organization के जो खर्चे है, पूरे के पूरे लगबग, पूरे के पूरे के पूरे कौरे कौन meet कर रहा है बटा, government जो है, वो meet करती है, ठीक है, तीसरा, such organization, such organization enjoy monopoly, कहांजा कर रही है, monopoly which is conferred, comfort by state, वो उसको किस ने दिया, state ने दिया, got it, और फिर उसका रही चौथा, organization doing something of public interest, वाला उसका काम जो है, वो क्या है, public interest वाला है, लेकिन साथ में एक point और भी था है, यहां पर, पहला, दूसरा, तीसरा, यह रहा, and closely related to the government functions, closely related to government functions, ठीक है, फिर उसके बाद में आता है, आपका आगला पांच्वा point, पांच्वा point क्या के ता भाई साथ, deep and pervasive state control, deep and pervasive control of state, ठीक है, यह हो गया, और फिर उसके बाद में last but not the least, क्या था, department of the government department is transferred to the organization, any government department is transferred to such organization, got it, तो यह 6 ऐसे-से cases होंगे, जिसके अंदर यह मान लिया चाहेगा, कि वो जो organization है न, वो कोई और नहीं है, सिर्फ state की क्या है agency, तो अगर अगर इन में से किसी भी organization ने किसी भी Indian citizen के fundamental rights के साथ में छेड़-चड़ करी, क्या क्या, fundamental rights के साथ में छेड़-चड़ करी, तो ऐसे case में अपन, अपने fundamental rights को enforce करने की बात कर सकते हैं, कौन से case में किया गया था, कोई तो बिता है अजय और खालिद, मुजिद, sorry, अजय हसिया, ठीक है, इतना ही याद रखो कि तो चलेगा, क्या चीज, case कौन सा था, अजय हसिया versus खालिद, मुजीब, got it, यह अलए case में था, और यह लिखने है आपको, just a second, हाँ जी, चलिए, तो कर लीजिए नोड़निस से इसको भी आप, हाँ जी, so a very good morning to all of you, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे अगले topics के बारे में, जो कि आपके constitution नाम की chapter से जुड़े हुए है, ठीक है, अब यह topics में अगर मैं बात करूँ तो इसके पहले कि हम यहाँ पर fundamental rights के बारे में discussion करें, किसके बारे में, fundamental rights के बारे में, मैं आपको बता दू कि यहाँ article कौन सा है, 14, 14 से शुरू होगा, लेकिन इसके पहले हमने एक चीज़ discuss की थी, जिसका नाम आपने क्या दिया था, state, ठीक है, state का मतलब हमने क्या बताया था, government, ठीक है, government जो कि central level पे भी हो सकती है, state level पे भी हो सकती है, या फिर local authority, other authorities, या फिर state instrumentality और या फिर state agencies जो है, उनको भी हमने क्या किया था, cover किया था, और हमने ये कहा था, कि अगर आप बात करते हैं, fundamental rights के बारे में, तो हमारे जो भी fundamental rights हैं, वो हमेशा किसके against में रहेंगे, state के against में रहेंगे, understood the point, बुले, हाँ से बात तो समझ भागी, लेकिन एक second, इसके पहले कि हम fundamental rights के बारे में discussion करें, यहाँ पे एक point जो है, वो आपको दिया गया है, that is to be called justifiability of the fundamental rights, जो की है आपका article number 13, article number 13, अब आपको एक बात और यहाँ पे बता दू, चूंकि आप यह law के मामले में नए student है, ठीक है, तो उसके हिसाब से, आपको एक चीज़ और पता हो नीची है, कि there is something in law that is called as what, doctrine, क्या केते इसको, doctrine कहते है, sir, doctrine मतलब क्या, doctor की बीवी, नहीं, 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 law की कुछ theories हैं, जैसे हमने economics में theories के बारे में बात करी है, theory of demand, theory of supply, ठीक है, सेम ऐसे ही, यहाँ पे law में भी कुछ theories हैं, जिनके basis पे हमें law जो है, उसको understand करना होता है, और law को समझने के काम आता है, understood the point, ठीक है साथ, अब यहाँ पे देन से दिखेगा, sir, article 13, जो है, it gives tith to the fundamental rights, अरे बावरे, मतलब, fundamental rights जो है, उनको खतरनाक बनाता है, उनको क्या करता है, खतरनाक बनाता है, state के against में अगर बात की जाये, तो कौन, article number 13, it lays down the rule of the interpretation in regard to the laws, which are inconsistent with or in derogation of the fundamental rights, मतलब साहब, अगर कल को जाके, हमें यह पता चलता है कि किसी भी particular act के अंदर, किसी भी particular act के अंदर, कोई भी ऐसा provision दिया गया है, क्या दिया गया है, प्रोविजन दिया गया है, जो कि किसी भी इनसान के fundamental rights को हाम करता होगा, क्या करता होगा, fundamental rights को हाम करता होगा, तो ऐसे case में क्या किया जा सकता है, article number 13 के हिसाब से आपको solution जो है, वो मिल सकता है, understood the point, ठीक है साब, अब यहां पर दियान से दिखिएगा, सब भी existing laws, कौन से laws, existing laws, ठीक है, article number 13, सब article 1, सर, existing laws का मतलब क्या है, बहुत दियान से सुनियेगा, हमने कहा कि हमारा जो constitution है, वो 26th of January 1950 से क्या हुआ, लागू हुआ, एगरी करते हैं इस बात को, बुले हां से, कब से लागू हुआ, 26th January 1950 से, हमारा जो constitution है, वो क्या हो गया, लागू हो गया, बुले हां, लेकिन, मैं आपको पता दू, इसके पहले भी, इसके, before this also, there were some laws, जिन्हें आप नाम क्या देंगे, existing laws, example मैं आपको देता हूँ, आगे चलके हम पढ़ने वाले हैं, Indian Contract Act, जो की 1872 आएगा, year देखिया आप, year क्या दिया हुआ है, 1872, या फिर, आप बात करेंगे, Transfer of Properties Act के बारे में, जब आप Executive में आ जाएंगे, तो उसका जो year है, that is 1882, ठीक है, फिर उसके अलावे एक Act आपका आता है, जिसका राम है, Indian Stamp Act, जो की 1899 का है, ये सारे के सारे Acts की बात अगर की जाए, या फिर, apart from that, आप Sales of Goods Act की बात करेंगे, जो की 1930 का है, 1930 में बनाता है, या फिर, आप Partnership Act की बात करेंगे, जो की 1932 का है, understood the point, ये सारे के सारे जो Act है, ये आपके Constitution के आने के पहले ही आ चुके थे, understood the point, तो अब सवाल ही आता है, कि Sir, अगर कोई existing law है, जो की Constitution के आने के पहले आ चुके थे, मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ, कि इसके पहले, कि हमारे country के citizens के fundamental rights के बारे में बात की जाती है, उसके के इसमें क्या करें, हो सकता है कि वो जो existing law होगा, वो किसी भी Indian citizen के fundamental rights के against है, तो क्या करेंगे इस case में, ठीक है, तो बहुत द्यान से देखे रहे हैं, यहां पर क्या कहता है, कहता है, Article 13.1 relates to the laws already existing in the force, that is, मतलब laws which were enforced before the commencement of the Constitution, यानि कि इस date से भी पहले वो laws बने हुए थे, Okay, now a declaration by the court of their invalidity, court ने declare कि वो जो laws रहेंगे, वो क्या रहेंगे, invalid होगे, but कब, however, will be necessary before they can be disregarded and declared that pre-constitution laws are void to the extent to which they are inconsistent with the fundamental rights, अरे बापरे बापरे बापरे, क्या कहता है, बहुत सिंपल सी बाप कहता है, कि अगर कल को जाके पता चलता है, कि आपके existing laws में ऐसी कोई भी बात लिखी हुई है, क्या क्या हुआ है, ऐसी कोई भी बात लिखी हुई है, जो कि क्या है, constitution या फिर fundamental rights के against, यानि कि unconstitutional हो गया, बुले हां सर, तो कहा गया, कि वो पूरा का पूरा पार्ट आपका जो होगा, वो क्य होता है, कोई चीज का effect नहीं होना, उसे कहते हैं, वाइड होना, क्या होगा, वो सिदा-सिदा वाइड हो जाएगा, ऐसा कहता है, article 13, sub article 1, फिर उसके बाद में, अगला point आता है, 2, article 13 का sub article 1 सा, 2, जो कि किसकी बात करता है, future laws, future laws मतलब, इस date के बाद जितने भी laws आएंगे, ठीक है, 26 जनुरी 1950 के बाद जितने भी laws आएंगे, for example, अगर आप बात करते हैं, आज के एट में Companies Act, जो कि 2013 का है, इसके पहले 1956 का हुआ करता था, उसके पहले कप का होता था, 1956 का होता था, ठीक है, या फिर apart from that, आपका Income Tax Act है, जो कि 1961 का है, बराबर 50 के बाद में ही आया, या फिर उसके अलावा आप बात कर लीजे, सेबी Act के बारे में, सेबी Act जो कि 1992 में आया, उसकी बात आप कर लीजे, तो कहता है, future laws मतलब ऐसे वाले laws, जो कि ये वाली date के बाद में लाए गए होंगे, उसमें क्या कहा गया, कहता है, laws mate, वगरा वगरा वगरा, shall not make any law, आपक कोई ध्यान देना होगा, state कोई ध्यान देना होगा, क्या, कि you do not have to make any law which takes away or abridges the right comfort by the part 3, part 3 का मतलब कहा है, constitution में जो article 14 से लेके 32 तक, आपको जो right दिये गए है, वो constitution के part number 3 में आते है, ये भी ध्यान रखेगा, ठीक है, and if such a law is made, it shall be void to the extent to which it curtail any such right, understood the point, done, ठीक है, the word law according to the definition given article 13 itself includes, उसमें क्या-क्या आता है, ये देखें, यहाप आपको बता दिया, कि क्या-क्या चीज़े इसमें cover करी जाती है, ये समझ में आया कि बट आपको, ये गबर आप देख लिजे, पूरा का पूरा, ठीक है, इसके लिए मैंने काम और किया आपके लिए, मैंने प्यारे से नोट से याप आपके लिए बना दिया, आप इसको सिंपल तरीके से क्या कर सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं, ये देखें, सबसे पहले अगर मैं article 13, सब article 1 की बात करूं, जो कि existing law के बारे में बात करता है, pre-conciliation laws भी आप इसको नाम दे सकते हैं, एक्दम इसके अंदर कोई भी ऐसा पार्ट है, जो कि fundamental rights से inconsistent है, तो उसको क्या मान लिया जाएगा, void मान लिया जाएगा, it is void to the extent, it is against the fundamental rights, ठीक है, लेकिन वहीं पे बाकी जो भी आपका पार्ट रहेगा, वो क्या रहेगा, आपका valid माना जाएगा, और उसके हिसाब से काम जो है, उ post-constitutional law, आपका जो constitution आया तो उसके बाद का जो भी laws है, ठीक है, nothing of such laws shall contain anything, इसमें कहीं पे भी ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए, जो कि fundamental rights के क्या है, against में, लेकिन फिर भी, अगर होता है, तो ऐसे के इसमें उसको भी क्या माना जाएगा, void माना जाएगा, till that extent, यह आपको सम सक्यू पतम नहीं होती है, ध्यान से देखे, सब बोले, article number 13 जो है, अगर इसके हिसाब से हम बात करें, मान लिजे कि पुराना एक law है, कोई भी law लगा लिजे, Indian contract act लगा लो, partnership act लगा लो, कोई भी act लगा, ठीक है, मान लिजे कि उसका एक आदा part जो है, वो inconsistent है with the fundamental rights, any part, any part is inconsistent with the fundamental rights, ठीक है, तो आपने कहा कि उसको वाइड करना है, आपने कहा कि उसको मान के नहीं चलना है, लेकिन इसके पहले एक सवाल ही आता है, कि सर, जिस पार्ट को आप वाइड करने की बात कर रहे हो, क्या उसको अलग करना possible है, क्या ऐसा, मतलब सिरी सिरी बात है, आपने ख खिचडी के अंदर चावल भी है, उस खिचडी के अंदर दाल भी है, खिचडी बनने के बाद में क्या उस चावल और दाल को अलग करना possible होगा क्या, सम्टाइम्स यू विल से, नो सर, इट विल ना बी possible, बराबर है, लेकिन कई बार ऐसे भी चीज़ें हो सकती है, जिसको अलग करना आसान हो सकता है, possible हो सकता है, बिना सही चीज़ को छेड़े, है ना, तो ऐसे के इसमें यहाँ पे आपके सामने आते हैं क्या, doctrine, doctrine of eclipse, eclipse का मतलब तो शायद आप जानते ही होंगे, ग्रहन, ठीक है, ग्रहन का मतलब क्या होता बेटा, बोले सर ये एक पार्ट, ठीक लिए आप इसको ग्रहन अगर बात बोल रहे हैं, तो आप इसको क्या कह सकते हैं, सूरज, ठीक है, ये एक सूरज है, और इसके उपर ग्रहन लगता है किस चीज़ का, चंदरमा का, अगर आप इसको सूरे ग्रहन का नाम देना चाहते हैं, तो ठीक है, तो हमने क्या कहा, हमन ये वाला पार्ट जो कि क्या है वैलिड है इसी को ही हम effective मानके चलते हैं इसे कहा जाएगा क्या doctrine of eclipse है बहुत द्यान से सुनिएगा बेटा हमने कहा ये जो सूरज आपका है हो सकता है कि इसका ये वाला जो पार्ट है जो कि green में हमने cover किया है ये क्या है inconsistent है क्या है inconsistent है आज inconsistent है लेकिन हो सकता है कि कल को जाके जैसे हमने पहले पढ़ा था कि सर कॉंसलिटिशन में 42nd amendment आ चुका है 42nd नहीं अभी तक कि अगर आप बात करोगे तो 74, 78 ऐसे amendment जो है वो भी आ चुके है तो कल को जाके अगर कोई amendment आता है और जो पार्ट आज आपका inconsistent है तो क्या दुबारा सेक्ट बनेंगे तो यहां पर solution दिया गया कहा गया कि अभी फिलहाल जो चीज़ आपके concentration के हिसाब से inconsistent है उसको छुपा दो उसको छुपा दो मतलब यह है कि आपका जो ग्रीन वाला पार्ट रहेगा यह क्या बन जाएगा null and void बन जाएगा बात यहां पर खतम हो गई यह क्या बन जाएगा आपका null and void बन जाएगा और सिर्फ और सिर्फ यह वाला जो पार्ट आपका है यही क्या रहेगा बेटा यह आपका रहेगा operative understood the point इसे कहा जाता है doctrine of eclipse क्या कहा है मैंने जो पार्ट inconsistent है with the fundamental rights किसी भी existing law का उस पडलब पार्ट को क्या करेंगे कुछ time period के लिए हम eclipse कर देते हैं छुपा देते हैं ठीक है और कल को जाके अगर constitution में इसके favor में amendment आ जाता है तो accordingly इस eclipse को क्या कर देंगे यहां से हटा और पूरा का पूरा यह जो पार्ट आपका होगा वो क्या हो जाएगा operative हो जाएगा understood the point done तो यह मतलब किसका हो बेटा eclipse का ठीक है लेकिन सर हो सकता है एक और possibility क्या severability just a second हाँज़ हो सकता है एक और possibility that is to be called as what severability sir severability का मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है अलग करना ठीक है sir अगर मान लीजिए आपने कहा कि एक particular act है और आपको यह पता चला कि इस act का इतना part जो है ना वो inconsistent है क्या ही है inconsistent है और अगर इस इतने part को sorry अगर इस इतने part को अलग किया जाना possible है तो क्यों नो उसका अलग कर दिया जाए और यह कह दिया जाए कि actual में जो act था वो आपका इतना ही था जब आपको यह पता चलता है जब आपको यह पता चलता है कि आपका act जो है उसका कोई ना कोई part inconsistent है with the constitution या फिर inconsistent है with the fundamental rights जो कि कहां दिये गए है consultation में ही दिये गए तो ऐसे case में क्यों ना यह जो आपका inconsistent वादा पाट था इसको अलग ही कर दिया जाए severable अलग कर देना जब आपको यह पता है कि कल को जाके इसके लिए कोई भी amendment नहीं आ सकता जो इसके favor में हो ठीक है तो उसे कहेंगे क्या doctrine of severability फिर उसके बाद में अगला doctrine of perspective over ruling over rule करना मतलग जो लिखा है वो लिखा रहे हैं दो उसको आगे चल के क्या कर देंगे over rule कर दें prospective का मतलब क्या है future के हिसाब से किसके हिसाब से बैटा future के हिसाब से understood the point over rule करना मतलग जो भी उसमें लिखा हुआ है उसको इग्नोर करो और आगे बढ़ो right फिर उसके बाद में acquiesants etc for interpreting the provisions of the article number 30 ये समझ में आए बटा ये देखें मैं आपको अलग से यहाँ पे नूट बुक में बना के दे दिया है सबसे पहले अगर मैं doctrine of severability के बारे में बात करूँ तो देखें क्या कहता है if any existing law example ये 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 या फिर ये और part there of is in contravention मतलब against में होना in contravention होना का मतलब क्या है वेटा against में होना किसके fundamental rights के और या फिर constitution के और या फिर constitution के ठीक है अगर है आपने कहा yes sir है तो सवाल या आता है कि whether the inconsistent part is severable क्या उस पार्ट को अलग किया जा सकता है क्या जैसे मैं आपको बता है सख खिचड अगर बन चुकी है तो अलग करना मुस्किल होगा अगर उसको अलग नहीं किया जा सकता है तो क्या कर द कर देंगे क्या कर देंगे एकलिप्स कर देंगे लेकिन अगर अलग कर सकते हैं तो क्यो ना उसको क्या कर दिया जाए अलग कर दिया जाए ठीक है वापिस एक बार whether the inconsistent part is severable without affecting the main substance or the objective of existing law मतलब बाकी जो पार्ट है आपके existing law का उसको छेड़े बिना क्या हम यहां अपने इस पडलर चीज़ को अलग कर सकते हैं जो की inconsistent है अगर आपका जवाब आता है बिलकुल सर कर सकते हैं तो ऐसे केस में क्या कहा गया that only inconsistent part shall be declared as invalid and remaining part shall continue वो वैसे वैसा आपका क्या होगा continue होगा लेकिन अगर ऐसा नहीं कर सकते तो पूरा का पूरा act क्या माना जाएगा invalid माना कर देंगे invalid declare कर देंगे यह समझ मैं आप नहीं करेंगा यह ध्यान रख दीगा पताला अगर लोग को invalid declare करने के लिए आप निकल पड़े ठीक है आप नहीं करेंगे parliament ऐसा करेगा ठीक है साथ लेकिन अगर in contravention है ही नहीं तो फिर क्या दिक्कत जब contravention में ही नहीं तो फिर problem क क्या है चलने दो जैसा चल रहा चलता रहेगा understood done तो ऐसे किसमें क्या होगा there will be no issue ठीक है साथ फिर उसके बाद देखें अगला भी मैंने आपको यहां पर provide कर देख देट इस तो बी कॉल्लेज वाट डॉक्ट्राइन ओफ एकलिप्स से अ सी किस्क्ड वे यूक्षारक्षड – ऑ्ल्ession सी किस्ट कदसस्ट किस्ट बारी था तो अब कुछ भी यहां पर कटेगा नहीं ठीक साब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में इसका नाम के दिया गया है Doctrine of Eclipse Got it? क्या कहता है साब? यह कहता है कि If on the commencement of constitution any part of existing law Everything is said about what? Existing law. ठीक है? Existing law or the whole existing law becomes inconsistent with the fundamental rights So what do we do? Then such inconsistent part shall remain inoperative or dormant Dormant का मतलब क्या होता है? सोई रहना Effective नहीं होगा बले क्या हो जाएगा? Dormant हो जाएगा Inactive हो जाएगा But shall not be declared or assumed to be dead उसको अलग नहीं करने का क्या मालने कि उसको? सोया है कुम करने की नीम सोया ऐस समान के चल ठीक है? Done And on amendment in the constitution If any fundamental right is abolished अगर कोई भी fundamental right को कल को जाके क्या करते है? हटा दिया जाता है Abolish करना मतलब क्या होता है? छीन लेना, खत्म कर देना कल को अगर कोई constitution में amendment आया उसकी वज़े से अगर छीन लिया जाता है या फिर changed amendment उसके अंदर आ जाते है changes उसके अंदर आ जाते है Then such part or the whole of existing law shall again become active and operative जैसे कि मैं आपको पहले भी बताया ठीक है? बड़े ठीक है साब Now next point is doctrine of waiver of the right अब ये बात बहुत जान से सुनिएगा क्योंकि नया topic है क्या कहता है doctrine of waiver of the right Sir आपको fundamental rights दिये गए है क्या क्या अधिकार दिये गए है आगे चलके मैं आपको बताऊंगा Normally अगर आपको अभी भी जानना है तो equality का right आपको दिया गया है बोलने का right आपको दिया गया है express करने का right जुह है अइसे काफी सारे rights जो है हम आपको दिये गए लेकिन आपने का कि नहीं मुझे ना इन मेंज़िवए कोई अधिकार नहीं चाहिए या तो आपको कोई भी नहीं चाहिए और या तो कोई एकाद आपको नहीं चाहिए ठीक है तो क्या government आपके उपर ये force कर सकता है कि नहीं आपको ये अधिकार दिया गया है तो आपको इसको enjoy करना पड़ेगा द्यान से सुनो भाई साब जब आप ये कहते हैं या कोई भी कहते है कि मैं आपको एक अधिकार दे रहा हूँ राइट दे रहा हूँ तो हमेशे रहा रखेगा जब भी अधिकार मिलता है तो उसमें ये भी अधिकार हमारे पास में मिलता है कि हम उस राइट को enjoy ना करें अरे option दिया ना भाई साब मिल को अगर आपने का कि नहीं तिरको ये यूज करना ही पड़ेगा तो उसको अधिकार थुड़ी बोलेंगे उसको तो ये कहा जाएगा कि कोई चीज है जो कि आप मेरे उपर थोपने की बात कर रहे हो बाई साब मैं चाहूं तो exercise करूँ और चाहूं तो उसको exercise ना करूँ ऐसा बकाइदा बूला गया है और कहा गया है कि मैं चाहूं तो voluntarily यह important point है मेरी मर्जी से voluntarily का मतलब क्या होता है मेरी मर्जी से मैं क्या कर सकता हूँ अपने उस अधिकार को wave off कर सकता हूँ मैं कह सकता हूँ छोड़ो मेरे को नहीं चाहिए ठीक है डन any person on whom any right is conferred fundamental वाले क्योंकि आपन constitution की बात कर रहे है मैं voluntarily important point उसके ओपर दवाब नहीं होना किसी भी type का अपनी मर्जी से voluntarily ठीक है voluntarily wave of और leave such fundamental right वो उसको छोड़ सकता है जाने दिय सकता है ठीक है but subject to condition that he has knowledge of यह सबसे important point आप एक बारा एक चीज़ बताओ आप आप मैं से कितने लोगों को यह exactly अभी फिलहाल पता है कि constitution के इसाब से आपको क्या-क्या दिकार है maximum चीजों के बारे में आपको नहीं पता होगा हाँ शायद एक आदे चीज़ हो सकते है जैसे अभी यह CAA NRC वाला fund चल रहा था तो हो सकता है कि आपने पढ़ा होगा कहीं पर पर कहीं पर सुना होगा कि हमारी country जो है वो secular country है और अगर यह NRC वागर लेके आते हैं तो ऐसे कि इसमें constitutional right जो है fundamental वाले उसके against में आप decision लेने की बात कर रहा है ऐसा आपका सोच ना हो सकता है लेकिन इसके अलावा right of equality के बारे में क्या आपको कुछ पता है I don't think so the reason being कि आपने क्या नहीं किया आपने constitution जो है वो अभी तक पढ़ा नहीं right of expression का right of assembly कहीं पर इखटा होना right of movement आपको पता है जरूरी नहीं है कि आप इंडिया के कौन से पार्ट में पैदा हुए इंडिया के किसी भी पार्ट में अगर आप पैदा हुए हैं उसके बावजूद अगर इंडिया के दूसरे कोने में जाके आप रहना चाते हैं वहाँ आप अपना काम करना चाते हैं अपना business करना चाते हैं अपना profession करना चाते हैं कर सकते हैं कोई आपको रोकेगा नहीं कोई आपको रोकेगा नहीं ये आपका constitutional right है fundamental right है basic वाला right है जो सन्विदान ने आपको दिया कोई मना में कर सकता example शायद आपने सुना होगा काफी बार कि मुंबई में जो बिहार के लोग है यूपी और बिहार के जो लोग है उनको निकालने की बात करी जा दी थी बर इनको हटाओ यहाँ पर सिर्फ मराठी मानुश जो है वो यहाँ पर काम करेगा कैसा कर सकते हैं नहीं ऐसा नहीं कर सकते हैं अगर ऐसा किया जा रहा होगा तो it will be called as what unconstitutional तो सब भूले ऐसा करने वालों के अगिश्च में action क्यों नहीं लिए गए अरे सब कैसे लेंगे कैसे लेंगे जो कुछ पार्टी वाले लोग थे जो कि उस टाइम पे एक पड़लर एर की बात है उस टाइम पे जब बिहार और यूपी के लोगों के पिछे पड़ गए थे डंडे मार रहे थे भगा रहे थे ये कर रहे थे वो तो वो government थोड़ी वैसा वो state थोड़ी है द्यान से fundamental right जो ना वो किस के गिंस्ट में है state के गिंस्ट में अगर दो लोग आपस में जगडा कर रहे होंगे कि तुमको यहां रहने का अधिकार नहीं है तुमको यह करने का अधिकार नहीं है तो उसको आप यह नहीं कहेंगे कि मेरे constitutional right को harm किया जा रहा है यह समझ मैं है चलिए ठीक है साब सो सबसे पहली बात उसको यह पता होना ची कि उसके पास में क्या है कोई अधिकार है और दूसरी बात वो जो wave off करेगा वो कैसे कर रहा है voluntarily कर रहा है अपनी मर्जी से कर रहा है got the point तो यह होना जरूरी हो कर ठीक है साब फिर उसके बाद में अगला point आता है क्या single person law single person law अब ध्यान से सुनो हमने कहा हमारी country में अलग-अलग type के लोग रहते हैं और अगर आप यह categorize करने की बात करो अगर आप differentiate करने की बात करो तो आप language के बिस्स पर बोल सकते हैं ठीक है कई लोग बंगाली बोलते हैं कई लोग हिंदी बोलते हैं कई लोग मराथी बोलते हैं कई लोग बिंग अपना क्या बोलेंगे भोजपुरी बोलते हैं कई मराथी बोलते हैं ठीक है काफी कि यह अलग-अलग class of people के लिए क्या बन सकता है law बन सकता है लेकिन कई बार आपको ऐसा मिलेगा कि किसी एक पड़लग class के अंदर सिर्फ एक ही बंदा है single person is there only one person एक यह बंदा है उसके उपर कोई है नहीं सिर्फ एक बंदा ठीक है तो कहा गया है कि even उस एक बंदे के लिए भी law बन सकता है subject to condition कि वो एक बंदा क्या करता है किसी class को represent करता है मान लीजिए for example आपने कहा कि हमारे देश के अंदर हमारी country के अंदर पहले पुराने जमाने में आदिवासी लोग हुआ करते थे कौन ते आदिवासी लोग आज है क्या कुछ लोग कहेंगे नहीं सर अभी तो मतलब कितना आगे चल गई यह country अच्छा खासा काम हो रहा है कहां आदिवासी रहेंगे अभी लेकिन नहीं काफी सारे ऐसी जगह है 36 गड़ में आप बात कर लीजे महरास्ट्रा में आप बात कर लीजे या फिर आप MP में बात कर लीजे ठीक है तो इन जगों पे उडिसा में इन जगों पे आदिवासी लोग आज भी रहते हैं ठीक है तो उन आदिवासीं के अधिकारों को सुरक्षत रखने के लिए क्या ब दिवासी केटिगरी में सिर्फ एक ही बंदा अगर बचता है, only one person is there, ठीक है, तो even इस एक बंदे के लिए भी लौ जो है, वो बनाया जा सकता है, एक बंदे के लिए भी लौ बन सकता है, ठीक है, लेकिन subject to condition कि ये एक बंदा जो है, वो किसी ना किसी class को क्या करता है, represent करता है Got it, द्यान से देखिया, क्या कहता है भाई साब, any law or legislation made for the single person shall be valid and operative, but only if such one individual represent a class, अगर हो क्या करता है, class को represent करता है, तो, to make any classification there should be reasonable nexus, nexus का मतलब क्या होता है, relation, reasonable relation होना चाहिए, nexus का मतलब क्या बता है, मैं आपको, relation होना चाहिए, ठीक है, between such classification and the object to be achieved, किस purpose के लिए आप ये classification कर रहे हो, और उसके पीछे, object क्या है, उसका, और उस class का क्या बनना चाहिए, रिष्टा जो है, वो बनना चाहिए, understood, done, वीडियो को pause करके, आप क्या करेंगे, इस चीज को properly note down कर लेंगे, आपके लिए, सबसे पहला ये वाला पार्ट देख लीजे, नीचे वाला भी मैं जूम कर दूँगा, ताके उसको भी आप प्रॉपरली लिख पाए, ठीक है, फिर उसके बाद में, डॉक्ट्रेन आफ एकलिप्स से सबसे पहले, फिर उसके बाद में, डॉक्ट्राइन आफ वेवर आफ राइट, ठीक है, और फिर उसके बाद में, सिंगल पर्सन लॉप, चलिए, तो नेक्स्ट पॉंट्ट जो हमारा है, वो क्या है, फंडमेंटल राइट, तो फैनली हम किसकी बाद करेंगे, आपे, फंडमेंटल राइट्स आपके जो दिये गए हैं, उसके बारे में, डिस्कुशन जो है, वो हम यहाँ पर सिंपल तरीके से करें, सबसे पहले जैसा कि आपका ये सर्कल पूरा का पूरा आपका बता रहा है, वही आपसे कहता है, कि एक तो आपका राइट है, अगर मैं इसके बात करूँ, तो इसके लिए आपको आर्टिकल नमबर 14 से लेके, 18 तक जो हैं, उसको डिस्कुस करना होगा, फिर उसके बात में राइट टू फ्रिडम की बात अगर मैं करूँ, तो आर्टिकल नमबर 19 से लेके 22 जो है, वो right to freedom के बारे में discuss करता है फिर उसके बाद में point आता है right against the exploitation चीक है इसकी बात अगर करूँ तो article number 23 and 24 जो है वो इसके बारे में discuss करता है फिर उसके बाद में point आता है right to freedom of religion अगर इसकी बात की जाए तो article number 25 से लेके 28 तक अच्छा एक बात और दहर में रखेगा काफी सारे बच्चे ऐसे जिनका ये बोलना होता है कि सर हमें ये articles के जो number है और जो sections है वो हमें याद नहीं होता है आगे चलके आप एक से दिखेंगे जिसमें आपको कह दिया होगा section आपको दिया होगा ठीक है तो मेरी हिसाथ से अगर आप company secretary बनने के बारे में बात करें तो आगे चलके जिन्दगी भर आप बात करने वाले हैं sections के अंबर लेकिन starting में बच्चे क्या करते हैं कि सर हमको ना section के number और article के जो numbers है ना वो याद नहीं होते हमें यह समझ में नहीं आता कि कौन से article में क्या बात लिखी हुई होगी यह हमको याद रहता नहीं है तो मैं आपको बता दू एक important चीज कि आपने अभी तक इनको याद करने की कोशिश ही नहीं करी अगर कोशिश करी होती तो बिल्कुल याद होते हैं तो बिल्कुल आपने कोशिश करी होगी लेकिन कोशिश जो है वो सही तरीके से नहीं करी आपने क्या किया? जास रिडाओट कर लिए आपने जास रिडाओट क्या? या आपने रटाफिकेशन क्या आठिकल 14 से लेके 18 तक किसका है, right of right of right, right of equality का है, article 19 से लेके 22 तक का है, freedom का है, right 2324 किसका है, exploitation का है, 25 से लिएक कर तक का है, religion का है, इस तरीके से अगर आप याद करने की कोशिश करेंगे, तो आपको articles या फिर sections का content जो है वो याद होने वाला नहीं, सब कैसे करें फिर लिख के दिखो बार बार उस चीज़ को लिखो अपने से लिखने की कोशיש करो एक बार आपने यहां पर पढ़ने की बाद में दुबारा उसको लिखने की कोशिश करो ठीक है जितनी जादा एक चीज़ को लेके आप writing practice करेंगे उतना जादा वो चीज़ आपको क्या होगी memorize होगी अगर ratification करने की बात करोगे तो maybe हो सकता है for the timing आपको याद हो जाए लेकिन long term की बात अगर मैं करूँ तो याद होने वाला नहीं होगा understood the point? done ठीक है साथ फिर इसके बाद एक है culture and education अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये आपका रहेगा 29 and 30 article number 29 and 30 और फिर उसके बाद में last but not the least is the constitutional remedy जिसके बारे में simply एक ही section आपको यहाँ पे दिया गया है और वो है आपका article number 32 article number 32 got the point? तो ये धान रखी का वैस सब जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप fundamental rights के बारे में बात करते हैं चाहिए? तो fundamental rights आपके जो है ये आपके constitution के part number 3 के अंदर दिये गए है article number 14 से लेके 32 के तो सबसे पहले आपको ये लिखना चीए खुद से आपको खुद से ये लिखने की कोशिश करने चीए कि fundamental rights जो है वो part 3 में दिये गए है article number 14 से लेके कहा तक 32 तक फिर उसके बाद में एक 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 पॉइंट को दुबारा से लिखने की कोशिश करें चलिए करते हैं में को याद नहीं है तो मैं यहापे लिखने की कोशिश कर लेता हूँ याद करने की कोशिश करता हूँ ठीक है बहुत जहां से देखेगा हमने कहा कि अगर आप बात करते हैं fundamental rights के बारे पर ठीक है fundamental rights जो है वो दिये गए है into part 3 of constitution के अंदर ठीक है और यह article number 14 से लेके कहा तक दिये गए है 32 तक दिये गए understood the point बोले ठीक है अब इसके अंदर सबसे पहले अगर मैं article number 14 से लेके article 18 की बात करूँ तो यह बात करते हैं about the right of equality के बारे ठीक है फिर उसके बात में अगर हम article number 19 से लेके 22 की बात करें तो यह बात करते हैं about the right to freedom के बारे में किस किस चीज का freedom वो अपन बात करेंगे आगे चलके लेकिन freedom के बारे में बात करता है फिर उसके बाद में article number 23 and 24 दो ही article आपको यहां पर दिये गए हैं they are to be called as what right against exploitation ठीक है सर पुराना जमाना हुआ करता था 1950 की बात यहां पर चल रही है ठीक है उस जमाने में लोगों को exploit किया जाता था चुवाचात के नाम पर चुवाचूत यह चुवाचात जो भी है ठीक है उसके नाम पर कहा जाता था कि एक चारपई के उपर जो S.C.S.T. वाले लोग है वो बोले सेम चारपई पर बैठ नहीं सकते जस ठाली में हम लोग खाना काते हैं उस ठाली में वो लोग खाना नहीं का सकते अगर हमारे करके बरतन आपने यूज की होंगे तो वो बरतनों को आपको धोके क्या करना होगा रखना पड़ेगा या फिर एवन ऐसा हुआ करता था कि कई लोग जो कि किसी जमीदार के यहां पर काम करते थे नौकरी करते थे उनका रहना खाना पीना उनके बरतन उनके कपड़े उनके बिस्तर वगरा जो ना वो भी एक्टम अलगी रखे जाते थे ताकि उनके बिस्तर जो है वो उच्च कोटी के लोग क्या ना कर सके यूज ना कर सके ऐसा पुराना वो ववा करता था ठीक है तो उसके इसाब से यहाँ पे क्या बनाया गया इसा एक्सप्लाडिशन जो है 1950 के बाद में किसे के साथ में किया नहीं जा सकता फिर उसके बाद में अगला पांट आता है आर्टिकल नंबर 25 से लेके आर्टिकल नंबर 28 तक यह किसकी बात करता है यह रिलिजन की बात करता है आधर हें गया मुसलिम अपना ले ऑंपना यह जो अपना आपको अपनाना आ है वह आप अपना सकते हो तो उसके इसाब से क्या अधिकार आपको दिये गए हैं उसकी बात यहां पे की फिर उसके बाद में अगला पॉंट आता है आर्टिकल नमबर 29 and 30 29 and 30 जो की बात करता है about the right of education किसकी बात करता है right of education के बारे में बात करता है और फिर आर्टिकल नमबर 32 अरे प्रवीन सर आप 31 के बारे में भूल गए बीच में नहीं भूले नहीं है उसको क्या कर दिया गया है डिलीट कर दिया गया है एमेंडमेंट लाके तो उसके बारे में discussion करने के ज़रत नहीं है ठीक है आर्टिकल 32 जो है वो बात करता है about the right of constitutional remedy किसकी बात करता है right of constitutional remedy सर इसका मतलब क्या होता है बहुत एंसर सुनिएगा हमें article number यहां से लेके यहां तक बताया गया कि आपके कुछ अधिकार है लेकिन सवाल ही आता है कि सर मान लिजे कि किसी state ने या किसी government ने हमें इन में से किसी भी एक अधिकार से क्या कर दिया वंचित कर दिया या हमें उस अधिकार को enjoy नहीं करने दिया तो हम क्या कर लेंगे कोई solution है उस चीज़ का बिल्कुल solution है solution यह है कि जिसके against में यह काम किया गया होगा वो बंदा क्या कर सकता है वो बंदा सीधा जा सकता है Supreme Court के पास article number 32 के इसाब से वो बंदा सीधा Supreme Court के पास जा सकता है और writ petition फाइल कर सकता है कौन से petition बेटा writ petition बराबर और यह कह सकता है कि सर मेरे कुछ अधिकारों को यहां मुझसे क्या किया जा रहा है छीना जा रहा है मुझे उन्हें enjoy करने नहीं दिया जा रहा है यह बात कहके आप क्या कर सकते हैं आप relief जो है वो ले सकते है और इसको नाम क्या दिया गया है constitutional remedy राइट आर्टिकल 32 के इसाब से जो आप Supreme Court के पास में जाके writ petition फाइल कर सकते हैं petition का मतलब यहां पे क्या है बेटा case फाइल करना और यहां फिर we can simply say application फाइल करना अगर आपको simple words में इस से इसके बारे में बुलना होगा तो क्या करना application को फाइल करना understood the point बढ़े ठीक है साथ अब इसके बाद में एक एक करके हम यहां fundamental rights जो हैं उनके बारे में discussion करेंगे अब देखें यहां पर आपको बता दिया गया right of equality यहां दिया गया है यह बता दिया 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 तो ज़्यादा इस पर ध्यान देने की जरुरत नहीं लेकिन हां point आता है कौन सा article number 31 वाला right so previously the right to property right to property article 31 किसकी बात करता था right to property के बारे में कि आप कही पे भी property वारा जो वो ले सकते हैं वो था article 31 में it was also granted as fundamental right which has been removed by the 44th amendment जो कि कब आया था 1978 में था now right to property is not a fundamental right मतलग property आप रख सकते हो property आप purchase कर सकते हो property आप बेच सकते हो लेकिन property को रखना property को बेचना property को ओन करना fundamental right नहीं है constitutional right नहीं बोला जाएगा इसको understood the point done it is now only a legal right मतलब यह एक ऐसा अधिकार है जो कि हमारे country का जो कानून है वो आपको provide करता है बट यह रहाल रखेगा कि ऐसा नहीं हो सकता कि कल को जाके अगर कोई government आप से कहती है कि यह property आप नहीं रख सकते तो आप सेधा कहां चले गए court के पास शरी ऐसा amendment क्यों लाए गया ऐसा change क्यों लेकर आए गया बहुत simple सी बात है आपके जो government होते है उसको development करने होते है कहीं पे metro rail जो है वो बनानी होती है उसके stations बनाने होते है अब आप सोचके देखिए कि आपके city है ठीक है आपके city के किसी square पे एक metro का station बनाने की बात की जा रही है metro station बनाने की बात की जा रही है अब ज़रा बताईए कि जिस square पे already flats बने होए है commercial shops बने होई है अगर वहाँ पे metro का station बनाने की बात करेंगे तो क्या मैं कह सकता हूँ कि वह shops को तोड़ना पड़ेगा वह flats को तोड़ना पड़ेगा हाँ या ना बले हाँ सब तोड़ना पड़ेगा अब point यह है कि अगर अगर property को own करना fundamental right होना उस property को own करना fundamental right होता तो क्या आप वह property को छोड़ते answer is no अगर आप वो property को नहीं छोड़ते तो क्या metro का station बनता अंसर is no अगर metro का station नहीं बनता तो क्या economy में development होगा अंसर is no ये सिर्फ एक example है metro station वाला इसके अलावा road बनाने की बात कर लिजे dams बनाने की बात कर लिजे highway बनाने की बात कर लिजे ये सारी चीजों को बनाने में अडचन आती अगर right to property को fundamental right की category में ही रखा जाता तो इसी वजे से इसको क्या कर दिया गया है abolish कर दिया गया तो ये point पे अपने अलग से यहाँ पे लिख सकते हैं क्या लिखेंगे अपने यहाँ पे अपने लिखेंगे sir article 31 जो की बात करता था about right of property ठीक है इस परलज चीज को क्या कर दिया गया है abolish कर दिया गया है कब किया abolish abolish by 44th ये exam में आपको पुछा जा सकता है कि कौन से amendment में किया गया था ठीक है 44th amendment right in 1978 ये भी आपको सवाल जो है वो पुछा जा सकता है कि कौन से year में ये किया गया था right ठीक है साब now after that now this right is no more a fundamental right क्या नहीं है ये fundamental right नहीं है हला कि right है ठीक है but only a legal right ये सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एक लीगल राइट है आप ये बोल सकते सर मेरी प्रॉपर्टी है मेरी प्रॉपर्टी को चीना जा रहा है तो मुझे कुछ compensation प्रॉपर्वाइड करो ये करो वो करो लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि मेरी प्रॉपर्टी को चीना ही नहीं जा सकता है आप ये नहीं बोल सकतो इसको दर रखी understood the point done ठीके सब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हमारे अगले point के बारे में सब बले apart from this article 12 किसकी बात करता है state की अभी जान से सुनो जब आप बोलते सर कि मुझे articles का number याद नहीं होता है तो उसका एक और तरीका याद करने का क्या link लगाना जब आपने बात करी यहाँ पर article number 12 sir अभी recently मैंने पढ़ा था इसलिए मुझे याद है तो मैं क्या करता हूँ मैं यहाँ पर लिख देता हूँ article 12 किसकी बात करता है state की बात करता है फिर आता है आपका article number 13 sir यह किसकी बात करता है sir यह बात करता है about the existing and future law existing and future law not to be inconsistent with fundamental rights क्यान यह ने ची है fundamental rights से inconsistent होने नहीं ची है ठीक है यह क्या कहते है यह कहते है that they deal with the definition of state and the law respectively article 33 235 deal with the general provisions relating to the fundamental rights ठीक है article number 33 से लेके 35 जो है वो किसकी बात करता है general provisions की बात करता है यह भी अपन यह आपे लिख देता है article 33 से 35 talk about what general provisions of fundamental rights ठीक है यह इसकी बात करता है फिर article 12 अगर अभी आपको यहाँ पर दिये गए हैं तो एक काम करते हैं उनको भी आपन पीछे क्यों छोड़े और अपन पढ़ चुके हैं तो फिर भी आपन यहाँ पर क्या करेंगे लिख लेंगे जस्ट टु इस आर्टिकल नंबर बारा टॉक अबाउट डेफिनिशन अफ स्टेट चेक हैं फिर आर्टिकल नंबर थर्टीन तोक अबाउट लॉज नॉट टॉबी इनकंसिस्टेंट विद फंडामेंटल राइट्स जो भी लॉज आपके बनाए गए हैं वो क्यानी होने चीए फंडामेंटल राइट्स के इनकंसिस्टेंट नहीं होने चीए उनके कॉंट्राविंशन में नहीं होने चीए उनके अगिंस्ट में नहीं होने चीए understood the point, done, write it down लिख लीजे ये वाली चीज़ को आप और बहतर होगा, अगर आप अपने खुद के राइटिंग में, खुद के लेंग्विज में लिखेंगे तो ज्यादा आपके लिए क्या होगा बहतर रहेगा आर्टिकल 12, 13 फिर उसके बाद में ये पूरा का पूरा और ध्यान रखेंगे, इन में से किसी भी चीज़ पे आपसे सवाल पूछा जा सकता है, there can be question on this इन में से किसी पे भी सवाल आपको आ सकता है MCQs के तौर, ये ध्यान रखेंगे ठीक है, चलिए, बढ़ते हैं आगे So no fundamental right in India is absolute, very much important, सरी ये आप एक एक line पढ़के बताओगे क्या, बोर हो रहा है सर, एक एक line पढ़के बताओगे तो बात तो सही है, बोर हो रहा होगा, लेकिन एक second डान दीजेगा, अब मुझे एक बार बताइए, कि अगर यही वाले line पे आपको question पूछ लिया गया, तो क्या करेंगे जरा बताओगे एक बार आप अगर यही वाले line पे आपको question पूछ लिया गया तो क्या करेंगे, जरा बताओगे एक बार ठीक है, no fundamental right in India is absolute इसे पे question आ सकता है and reasonable restrictions can be imposed in the interest of the state by valid legislation and in such case the court normally would respect the legislative policy behind the same मतलब, मतलब यह कि आपको क्या दे दिया गया है आपको fundamental right दे दिया गया इसका मतलब यह नहीं है कि हर चिसके मालिक आप होगा इसका मतलब यह नहीं है कि आप जो चाहे वो कर सकते है और आपके यह fundamental right को क्या नहीं कर सकते है restrict नहीं किया जा सकता है, ऐसा नहीं है बुले उनको restrict भी किया जा सकता है अगर public interest में, अगर government interest में कहीं पे भी जरूरी रहा तो ठीक है, बड़े ठीक है साब People's Union of the Civil Liberties यह इस case में decide किया गया, case कौन सा है People's Union of the Civil Liberties versus Union of India पीछे का यह अगर आपने नहीं भी पड़ा तो भी चलेगा ठीक है साब Now, from the point of view of person to whom the rights are available the fundamental rights may be classified as follows अगर 15, 16, 19, 30 की बात की जाए तो यह सिर्फ और सिर्जन को मिलते हैं उसके अलावा यह वाले जो भी rights आपको दिये गए हैं they are available to any person on the soil of India, बले ही वो बंदा इंडिया का citizen होगा और या फिर वो बंदा कौन है, foreigner Got it? And the right guaranteed by the article number 10 are absolute limitation upon the legislative power यह तीन पॉइंट जो है इसको भी ध्यान में रखेगा यह बहुत ज़्यादा important आपके लिए हो जाता है, ठीक है article number 15, 16, 19 और 30, sir एक बार वापिस से ज़रा देख लेते हैं अगर मैं article number 15 के बारे में बात करूँ, 16 के बारे में बात करूँ, तो यह दोनों 14 से 18 के बीच में हाते हैं, तो कही नहीं है किसकी बात कर रहूंगे? right of equality की बात कर रहूंगे फिर उसके बार में पॉंइन आता है कौन सा उननेसवा सरी ये right of freedom की बात कर रहा होगा ठीक है फिर आता है तीसवा सरी ये right of education की बात कर रहा होगा exactly तो नहीं पता कि कौन से point पर बात कर रहा है लेकिन हाँ जितना अभी तक हमने पढ़ा तो उसके basis भी ये ज़रूर कह सकते हैं कि right of education की बात यहां पर कर रहा होगा फिर उसके बाद में article number 14 equality की बात करता है 20 freedom की बात करता है 21 freedom की बात करता है 22 भी freedom की बात करता है 23 exploitation की against बात करता है 25 religion की बात करता है 27-28 भी religion की बात यहां पर करता है ठीक है फिर उसके बाद में 15 equality की बात करता है 17 equality, 18 equality, 20 freedom की बात करता है 24 exploitation की बात करता है ठीक है तो इस तरीके से आप चीजों को क्या कर सकते है प्रॉपली revise कर सकते है स्टेट का मतलब क्या होता है यह अपन पहले ही बात कर चुके है अच्छे तरीके से यहां से लेके यह पूरा अपने पढ़ लिया था और इसको भी अपन अच्छे से देख चुके हैं यहां से लेके यहां तक अगला जो topic हमको discuss करना होगा वो रहेगा आपका article number 14 से लेके 18 तक जिसका नाम क्या है right of equality understood the point? done अगर note नहीं किया अगर इसको note कर लेजे हाँज़ी अगला जो हमारा point है उसका नाम क्या है article number 14 to 81 जो कि right of equality के बारे में बात करता है और अगर मैं right of equality के बारे में भी बात करूँ तो देखे किते अच्छे तरीके से module में इसके बारे में बताएगा क्या कहता है सबसे पहली बात equality before law सर कानून की नजरों में हर कोई बंदा चाहे आप हो चाहे मैं हूँ चाहे सल्मान गान हो चाहे संजदत हो या कोई भी और बंदा क्यों न हो हर कोई क्या है सेम कानून की नजरों में हर कोई सेम है equality before law का मतलब यही निकलता है क्या कहा गया कानून की नजरों में नजरों में सब एक समान है got the point quality के साब लेकिन फिर इसके बाद में एक point और भी आता है क्या prohibition of the discrimination on the ground of religion, race, caste, sex or the place of birth क्या कहा जा रहा है यह आपका article number 15 जो है वो ऐसी बात यहाँ पर करेंगा क्या कहता है कि सर्थ किसी भी बंदे के साथ में कोई भी discrimination के नहीं किया जा सकता है कौन से business पे religion के business पे यह नहीं कहा जा सकता कि यह तो उस दर्म से belong करता है यह हमारे बराबर नहीं यह नहीं कह सकते कि यह तो उस जाती का है हमारे बराबर नहीं है ठीक है या फिर male female के बीच में differentiation नहीं हो सकता transgenders के साथ में आप इस तरीकेसे नहीं कर सकते और या फिर place of birth के business पे जो मैंने आपको मुंबई और बिहार के लोगों के बारे में पता है ठीक है तो ऐसा किया नहीं जा सकता फिर उसके बाद में point आता है क्या equality of the opportunity in the matters of public employment अब आपके सामने सवाल हैगा यह public employment जो है इसका मतलब क्या होता है what is the meaning of public employment government offices में जो job आपको चाहिए होती है government offices में या फिर government की जो companies उसमें जो आपको job चाहिए होती है उसमें किसी भी type को कोई भाव बेदबाव जो है वो नहीं किया जाएगा सब को equal treat किया जाएगा और अगर differentiation किया जाएगा तो that will be on the basis of qualification and nothing else हलांकि इसी चीज में साथ में क्या दिया गया है exception भी दे दिया गया exception भी दिया गया है और कहा गया है कि अगर आप पिछडी जाते से belong करते हैं backward class से अगर आप belong करते होंगे स्ट होंगे स्ट होंगे ठीक है तो ऐसी केस में possibility है कि आपको क्या मिले reservation जो है वो मिल जाए जिसके ओपर काफी सारी controversaries जो है आज कल बहुत जादा चल रही है सब उले पुराने जमाने में ठीक है कि स्ट के साथ में इस तरीके के benefit जो वो दिये जा रहे थे क्योंकि वो टाइम पे SCST जो है वो क्या थे वो कही न कही थोड़े पिछडी जाती के थे लेकिन अब अगर आज के टाइम की बात की जाए तो ऐसा कुछ भी नहीं है बलकि उल्टा आपको मिलेगा कि काफी सारे ऐसे लोग जो कि general category में count के जाते हैं उनके पास में पैसा नहीं है वो गरीबी से जूज रहे और कई ऐसे लोग जो कि SCST या फिर आपके OBC category में आते हैं उनके पूरे खंदान के पास में क्या है government jobs उनके पूरे खंदान के पास में क्या है government jobs ठीक है तो अब उनके उपर controversy जो है जैसा मैंने आपको बताया कि अगर कोई पिछड़ी जाते से belong करता है तो ऐसे case में इतना जादा गलत उनके साथ में किया जाता था कि एक ठाली में खाना नहीं खा सकते हैं जस glass में हम लोग पानी पी रहे हैं उस glass में तुम पानी नहीं पी सकते ठीक है उनके गाउं में कोई जाएगा नहीं ऐसे ऐसी चीज़े हुआ करते हैं जिसको क्या कर दिया गया है फिर उसके बाद में abolition of title अब इसमें से अगर मैं सब की बात करूँ तो ये जो है ये article number 16 में लिखा हुआ है ये आपके article number 17 में लिखा हुआ है और ये जो लिखा है वो आपके article number 18 में लिखा हुआ है ये देखे आप अच्छे तरीके से सर लिंक बन गया सबसे पहले मैंने क्या किया मैंने wide angle यहाँ पे देखा सबसे पहले मैंने article number 14 से लेके 18 तक की बात करे जिसमें ये समझ में आ गया कि article 14 से लेके 18 तक किस की बात करता है right of equality की बात करता है लेकिन उसमें भी अगर मैं 14, 15, 16, 17 और 18 की बात करूं तो उसको अपन अलग-अलग यहापर study कर सकते है ठीक है चलिए ठीक है साथ द्यान से लिखेगा the general principle find expression in 14 particular application particular मतलब specified specifically on the basis of race वगरा specifically on the sorry in the public employment अगर उसकी बात की जाए तो ये बुले आपको article 15 और 16 में दिया गया है and still more specialized application सबसे पहला untouchability वळा और दूसरा कौन सा titles वला सर ये title वाले का क्या मतलब है बहुत simple सब पुराना जमाना हुआ करता था जब अगर आप राजा महराजाओं के परिवार से विलॉग करते हैं तो आपके सामने word लगता था राजा महराजा राजकुमार राजकुमारी ठीक है या फिर उसके अलावा और बहुत सारे ऐसे चीज़े मान लिजे फर एक्जामबल जमीनदार चौदरी पहले टाइटल पहले लगते थे ठीक है तो अब यह कहा गया कि नहीं भाई साम ऐसे किसी भी टाइब के टाइटल जो है न वो इंडिया में यूज नहीं किये जा सकते और इवन अगर किसी फॉरिन गवर्मेंट से या फॉरिन युनिवर्सटी से आप ऐसा कोई टाइटल लेना चाहते होंगे तो पहले आपको इंडियान गवर्मेंट की पर्मिशन जो है वो लेनी पड़ेगी ऐसा सिंपल तरीके से यहाँ पर आपको क्या किया गया है कहा गया है ठीक है बढ़ी के साब देखते जान से सबसे पहले यहाँ पर आता है आपका आर्टिकल नबर 14 अब यही वाली चीज़ अगर मैं बात करूँ जो कंटेंट आपको इतना दिया गया है मैंने क्या किया मैंने उसके उपर बहुत ही प्यारा सा नोट जो है वो बना लिया अब सिरी सिरी बात अब आपको क्या करना है आपको MCQs को सॉल्व करना MCQs जो आपको पूछे जाएंगे वो इनी टॉपिक्स के उबर पूछे जाएंगे तो एकदम पूरा वहाँ पर जाके AKK की लाइन को पढ़ना जिसमें repetitive वाली चीज़े आपको दी गई होंगे उससे अच्छा क्या होगा कि हम यहां से सिदा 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 इसको पढ़ने सबसे पहले अगर मैं right of equality की बात करूँ article number 14 इसके बारे में बात करता है और कहता है that the state state का मतलब क्या है government मैं चाहूं तो आपके साथ में बेदबाव कर सकता हूं क्योंकि मैं कौन नहीं हूं मैं government नहीं हूं ठीक है लेकिन जिनको government बोला गया है sir मैं याद नहीं कर रहा था लेकिन मुझे यहां article number 12 याद आ गया जो कि state के बारे में बात करता है एसे याद होते है articles ऐसे याद होते है section ठीक है article number 12 जो state के बारे में बात करता है कहता है sorry article 14 कहता है that state shall not deny deny मतलब मना नहीं कर सकता किसको to any person किसी भी इंसान को citizen बोला क्या नहीं क्या बोला any person हो सकता है वो बंदा इंडिया का citizen होगा या हो सकता है कि वो किसी foreign का citizen होगा foreigner होगा any person equality before the law मतलब कानून की नजर में हर इंसान क्या है same है चाहे वो इंसान इंडिया का citizen हो ये इंडिया के बाहर का citizen हो चाहे वो इंसान अमीर हो चाहे वो इंसान गरीब हो चाहे वो इंसान male हो चाहे वो इनसान female हो, चाहे वो इनसान बच्चा हो, चाहे वो इनसान बड़ा हो, या फिर बुड़ा हो, ऐस जा किस में, हर कोई बंदा जो है, वो कानून की नजरों में सेम है, पहली बात, और दूसरी बात, equal protection of the law, ये क्या कहता है, सर ये आप से कहता है, कि अगर, अगर मान आली आता है, कि अगर आप की जान को खत्रा है, और आप जाते हैं, गवर्मेंट के पास में, और ये कहते हैं, सर मुझे सुरक्षा चाहिए, तो क्या, police protection आपको मिलेगी, answer है, yes, yes, आपको भी मिलेगी, ठीक है, and कानून में जो भी लिखा हुआ है, अगर चीजें आपने ग बना हुआ है, law में आपको benefit भी मिलेगा, और अगर आप गलत काम करते हो, तो आपके against में action जो है, वो भी लिया जाएगा, तो दो important वाली बाते आती हैं, article 14 में पहला, equality before the law, जिसका हिंदी में मतलब है, कानून की नजरों में सब एक समान है, दूसरा, equal protection of law, सरक कानून, भी मिलेगा, कोई बेदबाव इसमें किया, नहीं जाएगा, within the territory of India, ये बहुत important वाला word है, क्या, इंडिया की territory के अंदर, सर, foreign में आपके साथ में कुछ गलत हो रहा है, हम करने की कोशिश कर सकते हैं, बट इसके लिए ये मत बोलना कि सर, इंडिया के बाहर हमारे साथ में कुछ गलत हो रहा था, और इंडियन government ने इस पे step नहीं लिया, it is against my fundamental rights, ऐसा नहीं बोल सकते हैं, वहाँ प्या, ये कहा गया है कि इसके अंदर, article number 14 के अंदर, that's it, simple, कतम बाद, इसके आगे इसके अंदर कुछ भी नहीं, ठीक है, फिर उसके बाद में अगला आपका आता है, article number 15, ये क्या कहता है, prohibition of the discrimination on the ground of religion, सब बोले, धरम के नाम पे, race के नाम पे, जातपात के नाम पे, क्या नहीं कर सकते, discrimination नहीं कर सकते, भेदबाव नहीं कर सकते, ध्यान से देखिए, क्या कहा गया है, इसमें अगर आप सब articles की बात करोगे, तो article number 15 में, sub article 1, sub article 2, sub article 3, and sub article 4, चार बाते आपको यहाँ पे बोली भी, सबसे पहली बात क्या कहता है, against, state को बोला गया है, किसको बोला गया है, state को बोला गया है, that state cannot discriminate against, any person बोला क्या, नहीं, sub, क्या बोला है, any citizen, ड्यान से सुनिएगा, article number 14, जो है, वो हर एक इनसान को protection प्रोडिक्शन प्रोडिक्शन कर रहा है, लेकिन 15 की बात अगर आप करोगे, तो क्या यहाँ पे any person बोला गया, नहीं, क्या बोला गया, any citizen, यह article 15 का जो अधिकार है ना, यह सिर्फ और सिर्फ भारतिय नागरिक के पास में है, foreigner को मिलेगा benefit, नहीं, foreigner को नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ Indian citizen की बात की जा रही है, on the ground only of, कौन से points पे आप बेदबाव नहीं कर सकते, कहा गया है, religion के base पे, race के base पे, caste के base पे, sex के base पे, place of birth के base पे, ठीक है, कितने point होगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच point होगे, या फिर any of them, इन basis पे आप differentiate नहीं कर सकते हैं, discriminate नहीं कर सकते हैं लोगों के बीच, ठीक है, ठीक है साब, लेकिन ध्यान दीजेगा, साथ में ये भी कहा गया, no citizen shall be subjected to any disability, or restriction, or condition, with respect to access to public place, important point, अगर मैं mall भूमना चाहता हूँ, क्या मैं कह सकता हूँ, mall public place है, जा सकता हूँ, हाँ जा सकता हूँ, हाँ जा सकते है, अच्छा, एक भिखारी है, उसके पास में पैसा है, वो mall में जाना चाहता है, वहाँ से कुछ खरीदना चाहता है, क्या वो खरीद सकता है, हाँ खरीद सकता है, एक भिखारी है, उसके वास में पैसा है, वो restaurant में जाके खाना खाना चाहता है, क्या वो खा सकता है, बिल्कुल खा सकता है, कोई problem वाली बात नहीं, या फिर मान ल में बोला गया है कि किसी भी Indian citizen को ऐसा बंदा जो India का citizen है ठीक है उसको क्या नहीं किया जा सकता उसको disabled नहीं किया जा सकता उसके उपर restrictions नहीं डाले जा सकते उसके उपर condition नहीं डाली जा सकती है अगर वो किसी भी public place को access करना चाहता है तो एक गरीब है एक भीकारी है जो कि थेटर में जाके movie देखना चाहता है क्या वो देख सकता है? हाँ देख सकता है जैसे आप देख सकते हो जैसे मैं देख सकता हूँ वैसे वो भी देख सकता है उसको मना नहीं किया जा सकता है अगर किया जा रहोगा, दियान से दिखिए गाँ, public places की बात की गई, सिर्ट क्या, public park में जा सकता है, हाँ जा सकता है, लेकिन एक मिनट, एक मिनट, अगर आपने अपने घर पे park बनाय हुआ है, क्या उस park में कोई भिखारी आके बैठ सकता है, सर नहीं सर, वो मैं decide करूँगा अगर मैं अलाव करूँगा तो, अगर मैं मना करूँ तो चलेगा, हाँ चलेगा, कोई दिक्कत वाले बाद, क्यों, क्योंकि that is not a public place, that is what, that is a private property, understood, भले ठीक है साथ, now apart from that, even उस पे restriction वगरा नहीं हो सकते हैं, for the use of the things which are maintained out of the government funds, अगर ऐसी कोई चीज है जिसको की government के funds से बनाया गया है, again kind of public place हो गया, या फिर we can say something which is nothing but a public property, कौन से property बटा, public property, उसको enjoy करने से मना कर सकते क्या, नहीं, ठीक है, या फिर dedicated for the use of general public, क्या बस में बैठने से मना कर सकते बिखारी को, नहीं, अगर वो ticket pay करता है, बैठो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, flight में भी बैठ सकता है, वो भी चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, understood the point, डल्टी के साथ, now state can make special provision for the women and children, हाँ sir, ये चीज हो सकती है, जगह जगह पे आपको ये मिल जाएगा, कि महिलाओं के लिए आपको मिले, कि लेडिस first, या या फिर हो सकता है, कि आप जब कहीं वे train से जा रहे होंगे, तो जब आपके station पे train आई, तो आपको वहाँ डबा दिखाई देगा, केवल महिलाओं के लिए, है तो public property ना, लेकिन वहाँ पे reservation दिया गया है, क्या का गया है, केवल महिलाओं के लिए, हो सकता है क्या, ये sir हो हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, या फिर हो सकता है, कि अगर बच्चा हो, तो कहा जाए, कि उसकी ticket नहीं लगेगी, या फिर half ticket लगेगी, ठीक है, तो क्या किया गए बटा, special provisions किया गए, कर सकते गया इसा, बिल्कुल सा, या फिर apart from that, other special provisions हो सकते है, for SEBC, या फिर ST और या फिर SC, scheduled caste, scheduled tribe, ठीक है, या फिर, जो socially और economically backward class वाले होंगे, इनका full form जो मैं यहा पर लिख देता हूँ, ताकि आप इसमें confused ना हों, ठीक है, सबसे पहले, SEBC, C, scheduled caste, sorry, scheduled economic, नहीं, sorry, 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 scheduled नहीं आएगा है, या पर, social, social और economical, backward, backward class, ठीक है, अगर आप इससे बिलॉंग करते हैं, या फिर ST, scheduled tribe, ठीक है, और या फिर SC, scheduled caste, कास्ट, ठीक है, सर, scheduled caste का मतलब क्या है, सर, ऐसी caste जिसको की constitution के schedule के अंदर लिखा हुआ, आपको ये भी बता दूँ, कि हर एक act आपका जो होता है, कानून जो आपका होता है, या constitution की बात कर लीजे, उसमें mean content के अलावा ennexures आपको दिये हुए होते है, ennexures मतलब साथ में attach किया हुआ document, उसमें आपको schedules मिल जाएंगे, schedules में आपको बताया होगा, कि कौन से कौन से caste को ये benefit मिलेगा, या फिर, ऐसे tribe आपको बताया गए होंगे, कह सकते हैं, kind of जाती, आपको बताया गए होगी, जो कि schedule में लिखी हुई है, और उनको अलग से benefit जो है, वो दिया जा सकता है, तो ये दिया गया किसके अंदर, article number 15 के अंदर, फिर उसके बाद में अगला point आता है, आपका कौन सा, article number 16, किसकी बात करता है, public employment, यानि कि government service, ठीक है, उसमें equality of the opportunity, बेदबाव नहीं किया जाएगा, कौन से basis पे, again, religion के basis पे, race के basis पे, caste के basis पे, sex के basis पे, इन सब चीजों के basis पे, सर, एक महिला जो है, अगर वो इंडियन आर्मे में मरती होना चाहे, तो कर सकती है क्या, हाँ, कर सकती है ना सर, eligibility होनी चाहिए, qualification आपके पास में होना चाहिए, कुछ conditions दी गई है, जो कि सब के लिए एक समान है, वो conditions को आपको पूरा करना होगा, अगर वो आप पूरी करते हैं, तो ऐसे के समें अब महिला है, पुरुष है, डोजन मेटर, अब अमीर है, गरीब है, डोजन मेटर, आप कौन सी कास्ट को बाल आप करते हैं, डोजन मेटर, सर, आज के टाइम पे, ऐसी मतलब बोलना नहीं चाहिए, platform पे, लेकिन the point इस, कि ऐसा माना जाता है, कि जो आ बिल्कुल साथ, खुले दिल से बढ़ती होती है, बहुत सारे लोग हैं, अगर आप पुलीस की बात कर लीचे, बहुत सारे लोग हैं, जो की बढ़ती किये गए, understood the point, sir हमारा constitution, लोग क्या सोचते हैं, उसके basis पे constitution नहीं बनाया गया, सही क्या है, justice क्या है, just क्या है, fair क्या है, equal क्या है, उसके basis पे constitution जो है, वो बनाया गया है, ठीक है, तो आप हिंदू है, मुसलिम है, सिख है, इसाई है, it doesn't matter at all, अगर public employment है, अगर government service की बात की जाए, तो हर किसी को opportunity मिलने का equal अधिकार है, लोग क्या सोचते हैं, उससे कोई फरक पड़ता, नहीं है, understood the point, done, ठीके सा क्या कहा गया, अच्छा, ये भी अगिन ध्यान नीजे भाई सब, all citizens, अब खुद से ही आपको समझ में आ गया हुआ कि यहाँ पे any person क्यों नहीं बूला, sir, अगर कोई पाकिस्तानी बंदा इंडिया में आता है, वो कहता है, कि मुझे इंडियन आर्मी जोइन करना है, करने क्या कोई बंदा है, वो इंडिया में आके कहता है, कि मुझे इंडियन आर्मी जोइन करनी, क्या उसको करने दिया जाएगा, बिल्कुल भी नहीं, अलाओ यह नहीं होगा, ठीक है, done, sir, all citizens shall have equal opportunity for the employment and appointment in the public offices, shall be no discrimination, there shall be no discrimination against a citizen on the basis of same सारे के सारे, पूरे पांचों पॉइंट से, religion, race, caste, sex, और place of birth, यह पांचों के पांचों पांचों पॉइंट, ठीक है, done, ठीक है, sir, लेगिन फिर उसके बाद में कुछ exceptions भी दिये गए, मतलब क्या कहा जा रहा होगा, sir, कुछ conditions डाले जा सकते, कुछ restrictions जो है, वो डाले जा सकते, क्या-क्या, सबसे पहली बाद, Parliament can make a law that residents within the state or union territory, UT का मतलब क्या है, यहाँ पे, union territory, लिख दे तो मैं, UT का मतलब है, union territory, ठीक है, UT is essential qualification, ठीक है, ऐसा हो सकता है, डिपेंड करता है, अगर आप किसी दूसरे state के अंदर रहते हैं, और किसी state government का जो post है, उसको अगर आप लेने की बात करें, तो हो सकता है कि थोड़ा problem रही, ठीक है, तो genuinely public policies के basis पे यह differentiation वाँ पे किया चाह सकता है, या फिर, there can be reservations, जो कि है already, reservations can be made for the backward classes of the citizen, और या फिर, office related to any religious institution can be reserved for a person who profess that relation, तीसरे वाला पॉइंट, बहुत जादा इंपोर्त, office related to the religious institution can be reserved for a person who profess that religion, अब जरा एक बार एक बात बताईए कि क्या किसी मस्जिद के अंदर सोचने वाली बात है, ठीक है, क्या किसी मस्जिद के अंदर जो मुलाना होते हैं, क्या करते हैं, तालीम देते हैं, क्या उसके अंदर किसी क्रिश्चन फादर को अपॉइंट किया जा सकता है, नहीं, क्या क आपने उसी धर्म के इंसान के लिए पोस्ट को रिजव किया तो सही होगा बिल्कुल सब सही होगा उसमें कोई दिक्कतवाली बात नहीं है understood तो यह कहता है आपका article number कौन सा बेटा 16 वाला understood ठीक है सब फिर उसके बाद में आता है क्या article number 17 जो की बात करता है abolition abolition का मतलब क्या होता है बेटा हटाना हटा देना ठीक है किसी इसको untouchability छूवा छूथ छूथ ठीक है दोनों चीज़ा आ गई and its practice in any form is forbidden forbidden मतलब सक्थ मना है allowed ही नहीं है restriction नहीं है forbidden कर दिया गया मना कर दिया गया करी नहीं सकते यह वाली चीज़ा forbidden and such practice will be a punishable offense अगर कहीं पे भी ऐसा पाया चाता है example शायद आपने एक movie देखे होगी जिसका नाम है article number 15 movie है जिसका नाम क्या है article number 15 अगर मैं article number 15 के हिसाब से बात कुरूए यह देखे article number 15 ठीक है इसी article के उपर पूरी की पूरी movie बनी हुई है जिसमें यह कहा गया है कि आप किसी भी बंदे के साथ में छुआ छूद जो है नहीं कर सकते आईश्वान खुराना की वो movie है और मैं चाहूंगा चूंकि आप एक law के student है और चूंकि आपने एक consultation जो है इसको आज यहां पर पढ़ लिया है तो जाईए और उस movie को देखिए पूरा का पूरा example है मैं तो कहूंगा सिर्फ 15 नहीं उसमें पूरे इसकी बात की गई है पूरे right of equality की बात जो है वह वहां पर करी गई है मैं आप चाहूंगा कि आप और वह अले movie को देखिए ठीक है ठीक है ठीक है साब आटिकल नंबर 17 क्या कहता है कि आप चुआ चुद जो है उस पर वरोसा नहीं कर सकते हैं and then comes what आटिकल नंबर 18 क्या कहता है टाइटल को abolish कर दिया गया इसके हिसाब से क्या बो लगया बैसाब no title except military और academic sir अगर military के हिसा किसी को सुविदार कहा जाए चलेगा अगर military के हिसाब से किसी को major कहा जाए commander कहा जाए दोड़ेगा साब military में Air Force में या फिर academic बहुत important sir आपने doctor करी हुई है आपके नाम के सामने DR लग रहा है चलेगा क्या दोड़ेगा sir आप एक chartered accountant है नाम के सामने CA लग रहा है चलेगा क क्या दोड़ेगा sir आप कल को जाके company secretary बनने वाले हैं नाम के सामने CS लग सकता है क्या हां sir क्यों नहीं अगर आपने engineering कर ली और नाम के सामने ER लगाया यह फिर आपने architect किया है नाम के सामने AR लगाया चलेगा क्या दोड़ेगा sir आपने किसी field में PhD किया है और फिर से आपके पहला military के basis पे military जिसने सब आ गए आपका air force आ गया army आ गया और navy आ या फिर दूसरा academic जिसमें ये सारे आ गया ठीक है या फिर आपने क्या किया है law किया और आपके नाम के सामने ADV advocate अगर use करने की बात की जाए कर सकते है क्या बिलकुल साब कोई दिक्कत नहीं ठीक है distinction shall be comfort by the state ठीक है साब no citizen वापिस से ही right किसको citizen को क्या कहता है he shall not accept any title against the foreign state अरे बापर हो सकता है कल को जाके आप Indian government में ambassador का का काम परते हैं और foreign में जो इंडिया की embassy है वहाँ पे आप job कर एंडिया की जो government है वो government आपको कोई title देना चाहती है तो क्या आपको accept करना चीए सबसे पहले कहा कि है नहीं करना चीए या फिर या फिर आपने शारुक खान के बारे में सुना हो कप किसी Oxford University से उन्होंने PhD करी doctorate करी या कोई और university होगी I don't know exactly कौन सी university थी but करी ये confirm है right और उनके नाम के सामने doctor word जो है वो use किया ज़र है कौन देरा title foreign government foreign state foreign university which is nothing but the instrument of a foreign state ले सकते हैं but उसके लिए आपको क्या करना होगा आपको permission लेनी होगी ये रेखे यह आपके दिया हुगा no person other than the citizen shall accept any title from the foreign state or any present और any present or involvement kind of present ही होगया price होगया without the consent of president अगर आपको लेना भी चाते होगे आपको क्या करना होगा president का consent जो है वो आपको लेना पड़ेगा ये समझ मैं done तो ये है बेटा right of equality अगर मैं पूरा का पूरा यहाँ पे बोलूँ तो लिख लीजिए इसको प्रॉपरली इसको no down कर लीजिए इसको मैं साफ कर देता हूँ ताकि प्रॉपरली आप इसको लिख सके और जहां जहां पे short term use किये गए सबसे पहरे आप यह लिख लीजिए आप right of equality article no.14 right of equality article no.14 फिर article no.15 वीडियो को pause करते जाएए लिखने के लिए पहला point फिर यह दूसरा point जहां पे एक word आ रहा है wrt इसका मतलब बनता है with respect to ठीक है यह आपका हो गया point no.2 फिर point no.3 और point no.4 point no.4 में SEBC इसमें आपका आगया क्या socially economically backward class ST की बात अगर आप करोगे तो इसको आप नाम दे सकते हैं scheduled tribe और SC की बात अगर आप करोगे तो इसको आप नाम दे सकते हैं scheduled caste ठीक है तो यह भी आप लिख लीजी वीडियो को pause करके फिर उसके बाद में article no.16 जो है equality of opportunity in matters of public employment article no.16 वाला फिर इसका जो content है वह आप लिख लीजे यहां पर UT word use किया है अपने exception में इसका मतलब क्या है union territory ठीक है Union territory for example Delhi हो गया recently Ladakh had हुआ था वो हो गया done with this next is article no.17 abolition of untouchability इसके बारे में पुरा content वीडियो को pause करके आप लिख लेंगे and its practice in any form is forbidden and such practice will be punishable offense अगर ऐसा कहीं पे भी पाया जाता है करते हुए तो उसमें आपको punishment जो है वो दी जाएगी ठीक है next point abolition of title article no.18 इसको लिख लीजी आप without the consent of president done चलिए यह पूरा प्रॉपरली यहां पे लिख लीजी हां जी so welcome back everyone सबसे पहली बात तो यह कि article no.14 जो है उसकी बात हमने कर ली फिर उसकी बात में article no.15 जो था उसका भी पूरा discussion जो है वो हमने कर लिया अब यह देखिए content अगर आप module में देखेंगे same वही दिया गया है जो अपने discuss किया अगर आप यहां पे देखेंगे तो article no.3 सब article no.3, 4, 5 और 6 यह क्या करते हैं exceptions create कर ला ठीक है exceptions में क्या-क्या बोला गया है वो अपनने पूरा discuss वहां पे कर लिया कि अगर आप backward class के हैं तो उस case में आपको benefit मिल जाएगा ठीक है तो यह पूरी जो चीज़ें हैं यह अपनने क्या किया चार्ट में study अच्छे से कर लिया तो आपको module को refer करने की ज़रद नहीं पड़ेगी इस चीज़ के अंदर ठीक है फिर हमने article number 16 के बारे में जो बात थी वो भी यहाँ पे देख ली फिर article number 16 के बाद में 17 वाला जो point था untouchability वाला वो भी हमने कर लिया और फिर उसके बाद में आया आपका article number 18 जो की titles को abolish करने की बात करता है उसको भी हमने यहाँ पे एकदम अच्छे तरीके से देख लिया है understood the point यह पूरी के पूरी बाते यह देख लीजे आप अच्छे तरीके से पूरी के पूरी बाते जो है यह हमने अपने charts में properly बना लिया और अगर MCQs की बात करूं तो इन ही points में से MCQs आएगा जो हमने के अपने chart में discuss करी ठीक है done लेकिन हाँ फिर उसके बाद में अगला हमारा point यहाँ पे आता है जो की article number 19 से शुरू होगा और यह कहां तक जाएगा आपका 22 तक ही जाएगा article number 19 से लिए के 22 तक जो की किस की बात करता है freedom की बात करता है आजादी की बात करता है अगर मैं यहाँ पे आजादी के बारे में बात करूँ तो ध्यान दीजेगा सबसे पहले आपका article जो है वो दिया गया है 19 इसके अंदर कुल मिला के 1, 2, 3, 4, 5 और 6 article number 19 के सब article 1 के अंदर यह 6 बाते जो है वो आपको दी गई है इस तरीके से दिया गया है सबसे पहला बोलता है freedom of speech मतलब अगर आप अपने कुछ विचार व्यक्त करना चाते हैं कुछ बताना चाते हैं कुछ बोलना चाते हैं बोल सकते हैं अगर आपको लगता है कि इस economy के अंदर या इस country के अंदर कुछ सही नहीं हो रहा है उस पर आप कुछ बोलना चाते हैं आप बोल सकते हैं एक्जांबल शायद आपने news channel वगर आपे देखा होगा कि काफी सारे politicians लोग जो होते हैं या businessmen जो होते हैं वो आते हैं और इवन जो सरकार हमारी काम कर रही होती है उसके against में जो opposition है वो भी वहाँ पर आते हैं और criticize करते हैं कि मेरे इसाब से ये काम ऐसे नहीं होना चाहिए था उस तरीके से होना चाहिए था ध्यान दीजेगा आपने कहा कि हम आजाद भारत के citizen हैं इसमें हम क्या है इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें किया करने का काम करना ठीक है किसी की मान हनी करना है ऐसा कुछ काम कर रहा है तो वह लाउड होगा क्या नहीं सब तो common sense वाली बात होगे कि यहाँ पे general restrictions जो है वो लगाए जा सकते हैं जिसमें आपको का जा सकता है कि आप बोल तो सकते हैं पर ऐसा आप कुछ नहीं बोल सकते हैं जो कि हमारे देश के खिलाफ हो जो कि किसी person के liberty के खिलाफ हो किसी person को injury create करता हो या फिर किसी को defame करने का काम क करेंगे लंबी चोड़ी बातें इस पटलर topic में भी आपकी रहेगे ठीक है तो सबसे पहली बात तो यह article 19 जो है उसका sub article 1 उसके अंदर एक clause दिया गया है जो कहता है कि हमें अपनी बात रखने का और अपने expressions दिखाने का अधिकार है जो भी मैं सोचता हूँ जो भी मेरा मा आनना है उसको express करने का अधिकार जो है वो मुझे देता है constitution ठीक है फिर उसके बाद में दूसरा देखे असेंबल peacefully असेंबल होने का मतलग क्या होता है इकटा हो कैसे शांती पुर्वक मतलब मैं दंगे करने की बात नहीं कर रहा है अगर आप दंगे करने के लिए assembly create कर रहे हैं आपस में खटा हो रहे तो वो allowed होगा क्या नहीं सब वो allowed नहीं होगा लेकिन हाँ अगर चार-पांच लोग बैट के आपस में बात करना चाते हैं खेलना चाते हैं यह फिर मान लीजिए आपको system की किसी बात से problem है और आप धरना देना चाते हैं अंदोलन करना चाते हैं भूक हर्थाल करना चाहते हैं, कर सकते हैं क्या, अरे डिफिनेटली कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, it is allowed, allowed है क्योंकि आप ultimately अपने विचारों को व्यक्त करने की बात कर रहे हैं, और हर बार ये ध्यान देना जरूरी है कि भाई सब, we are part of independent India, कौन से इंडिया का part हैं हम लोग, हम लोग independent इंडिया का part, ठीक है, और इसका जितना अधिकार आपके पास में है, उतना ही अधिकार मेरे पास में है, और हर किसी के पास में है, हमारी country के अंदर कोई भी इंसान बड़ा या छोटा नहीं है, सारे के सारे क्या हैं, एक समान है, और हाँ, एक और important वाली बात, कि जितने भी ये नेता वगरा हैं, मंत्री वगरा हैं, ये government officials हैं, इन लोगों को किस ने चुना, हम लोगों ने चुना, तो ये जो किस के लिए काम कर रहे हैं, हमारे लिए काम करना चाहिए, ठीक है, हमको इनके नीचे दब के रहने का point नहीं है, इसलिए ये सारी बाते जो वो यहां पर बोली गई, क्या काज अरब ऐसा, कि without arms, arms का मतलब यहां पर क्या है, हतियार वगरा नहीं होने चाहिए, peacefully, अगर हम assemble होने की बात करें, तो हमें assemble करना क्या है, allowed, apart from that, form, association, or union, हम लोग क्या कर सकते हैं, कोई भी association, create कर सकते, association का मत union भी बना सकते हो, आपने सुना हो, auto union के बारे में, labor union के बारे में, trade union के बारे में, ठीक है, तो एक community के जो लोग है, वो अपने community को grow करने के हिसाब से, अगर चाहें, तो union बना सकते हैं, या फिर association को भी create कर सकते, allowed है, apart from that, we can move freely throughout the territory of India, sir, मैं फिलाल महारास्टा में रहता असम चले जाओ, जा सकता हूँ क्या, बिल्कुल साब, कोई problem नहीं है, या फिर मैं असम में रहता हूँ, मैं सोच रहा था, क्योंना गुजरात चले जातो, क्या मैं वहाँ जा सकता हूँ, अरे, sir, बिल्कुल, आपको यहाँ एक state से, दूसरे state में जाने के लिए, कोई passport या वीजा की ज़रत नहीं है, आप क्या कर सकते हो, आप freely move कर सकते हो, इसी country के territory के अंदर, एक जगह से दूसरी जगह पे, यह important ज्यान रखेगा, क्या कहा गया है, territory के अंदर, इसके बाहर नहीं, इसके बाहर जाओगे, तो आपको उस country की जो rules वगर होंगे, उनको follow करना जा सकता हूं क्या, बिल्कुल जा सकते हैं, कोई problem नहीं है, understood the point, बल्टीक है साथ, या फिर आप सिर्फ move होने की बात नहीं करें, बल्कि आपने कहा कि मैं वैसे तो पैदा हुआ था महारस्टरा में, बट मैं सोच रहा था कि काश मैं पंजाब में जाके settle हो जाओ, तो क्या allowed है, और या फिर practice कर सकते हो, any profession जो आपको काम करना है, वो कर सकते हैं, सर मैं सोच रहा था, मैं किसी भी state में जाके खेती बाड़ी कर लो, कर सकता हूं क्या, allowed है सर, मचली पालन करना चाह, अरे सर allowed है, सर मैं कल को जाके company secretary बन जाओंगा, लेकिन जिस शहर में आज मैं रहता मैं metro cities में जाके काम करना चाहता हूं, क्योंकि मैंने सुना है, कि metro cities में काम जो है, वो अच्छा खासा रहता है, और वहां पे growth भी अच्छी हो, तो अगर मैं मुंबई जाना चाहूं, पुने जाना चाहूं, या फिर मैं डेली जाना चाहूं, चिन्नी जाना चाहूं, कौलक ट्रेड या फिर बिजनस कर सकते हैं लेकिन हाँ यह दियान दीजेगा अगर आपको कि सर मैं सूच रहा था कि जादा गुस्तों मैं करने ही पाऊंगा क्योंकि पड़ाई बड़ाई में मन लगता नहीं है तो क्यों ना मैं सुपारी लिने का काम कर देता हूं मतलब सुपारी म इस वापस से आती है अगर आप आप आर्टिकल नंबर 19-20 की बात करें तो काफी सारी बाते जो हैं वो यहाँ पे आपको दी गई इनी सारी की सारी बातों को मैंने क्या किया है मैंने एक चार्ट के अंदर वापस से इसको पिरो लिया है जो कि आपको पढ़ने में और समझन में बहुत ही आसान जाएगा यह देखिए इसी चार्ट के अंदर पूरी की पूरी कान ही आ गई मॉडल साब मैच करके देख लीजेगा लगे तो ठीक है सबसे पहली बात अगर मैं आर्टिकल नंबर 19-right to freedom के बारे में बात करूं तो उसमें मैंने कहा कि सब आर्टिकल 1 अधिकार है, Assembly करने का अधिकार है, Association क्रेट करने का अधिकार है, Movement करने का अधिकार है, Reside करने का अधिकार है या फिर कही पर भी Trade या फिर occupation या फिर Profession जो है उसको continue करने का अधिकार है लेकिन इसके उपर کچھ restrictions जो हैं वो भी लगाए जा सकते हैं, They can also be imposed, but subject to falling conditions, अभी दान से सुनिए सर सबसे पहले आपने कहा कि आपके पास में क्या है बुले साहब फ्रीडम है आजादी है जो करना चाहो करो क्या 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 आजादी दी स्पीच करने की एक्सप्रेस करने की फिर उसके बाद में असेंबली करने की असोसियेशन क्रेट करने की फिर उसके बाद में म यह फिर आप महरास्टर में रहते हैं जहाँ पर एलकोहल अलाओड है और आप जाना चाहते हैं गुजरात में जहाँ अलकोहल क्या है बिलकुल भी अलाओड नहीं है तो क्या आपको वहां अंदर जाना अलाओग किया जाएगा answer is no, मतलब restrictions डाले जा सकते हैं, बहले हाँ सकते हैं, अब restriction डाले तो जा सकते हैं, लेकिन subject to certain condition, सब क्या है condition, तो ज़रा देखते हैं यहां पर जान से, just a second, subject to certain condition, उसमें भी सबसे पहला point क्या है, कि आपका जो restriction रहेगा, वो lawful होना चाहिए, illegal restrictions गवर्मेंट नहीं डाल सकती ह है, पहली बात, ठीक है, दूसरी बात, जो भी restriction डाला जाएगा, उसके पीछे एक कारण रहना चाहिए, it must be reasonable, ऐसा नहीं कि उटे सुटे आपको मना कर दिया, नहीं नहीं वैसा, sorry माफ करना, आप क्या हैं, आप बिहार और यूपी से आई हुए लोग हैं, नॉर्थ इंडि ले यहां से, ऐसा कर सकते हैं, नहीं साथ, there should be a justified reason behind any kind of restriction जो भी किसी के उपर impose किया जा रहा होगा, article number 19-1 के against, got the point, ठीक है, फिर उसके बाद, जो भी restriction इंपोस किया जाएगा, वो किस में होना चाहिए, public interest में होना चाहिए, restriction डाला जा रहा है, इसलिए डाला जा रहा है, त अगर आपको drugs लेके, अफीम लेके, या फिर कोई भी और illegal वाली चीज़े लेके, किसी भी state में गुसना, अगर allow कर दिया जाए, तो क्या यह public interest में होगा, answer is no, public interest में नहीं होगा, तो क्या हो आपको allow किया जाना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं साथ, वो आपको कतही allowed नहीं ह ठीक है, ठीक है साथ, फिर उसके बाद में, अगला point आता है क्या, protection against ex post facto laws, article number 21, very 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 much important, क्या, sir, अगर मैं कानून की बात करूँ, अगर मैं एक्स की बात करूँ, अगर मैं constitution की बात करूँ, मैंने आपको क्या बताया, अभी तक बहुत सारे amendments आ चुके हैं, module में ही 42nd amendment, 44th amendment जो है वो अपने देखा, ठीक है, और अभी तक अगर आप बात करूँगे, तो 78th amendment तक आ चुका है, got the point, अब point यह सर, ऐसा हो सकता है न, कि कल तक कोई चीज जो है, वो legal हुआ करती थी, बट आज illegal कर दी गई है, अगर law में change कर दिया गया होगा तो, या फिर उल्टा, सर, कल तक कोई चीज जो है, वो illegal थी, लेकिन आज वही चीज को lawful कर दिया गया है, आज वही चीज को क्या कर दिया गया है, lawful कर दिया गया है, ऐसा possible है, बोले हाँ सा possible है, ठीक है, एक example में आपको देता हूँ, सर, for example, अगर आप यहाँ पर बात करेंगे, तो there is a section which is called as 377, section 377, क्या है, LGBT, ठीक है, lesbian, फिर gay, फिर bisexual, I guess, and transgenders, ठीक है, सर, एक time था जब यह कहा जाता था कि यह सब लोग अगर है, ठीक है, यह सब लोग अगर आपस में relations create कर रहे हैं, तो it was what? It was illegal, ऐसा पहले बोला गया था, लेकिन अब अगर आप बात करोगे, तो आपका जो supreme court है ना, उसका ruling आया है कि नहीं नहीं वैसा, यह एक normal human, क्या बोलागी, genetics है या ऐसा कुछ तो भी है, जिसके वज़े से अगर ऐसा कुछ भी पाया जाता है, तो it is legal, allowed बोले, अभी तो यह भी बोल दिया गया है, कि साहब, अगर दो lesbians हैं, वो अगर आपस में शादी करते हैं, allowed है, अगर दो gay हैं, दो लड़के हैं, वो अगर आपस में शादी करते हैं, allowed है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, legal बोल दिया गया इस चीज़ को, लेकिन कोई जमाने में यह क्या होता था, illegal होता था, अब कहता है, साथ ध्यान से देखिएगा, यह आपको कहता है, that no person, सबसे पहली बात तो यह, कि क्या यह सर्फ citizen को बोला गया है, नहीं, यह किसको बोला गया है, any person, कोई भी बंदा, no person shall be convicted, convicted का मतलब क्या होता है, क्या बोलेंगे इस चीज़ को, जिसके उपर जुर्म जो है, offense जो है, वो प्रूव हो चुका है, convicted मतलब, offender, जिसने offense किया है, ठीक है, उसको convicted बोलेंगे, right, of any offense except for the violation of current laws, अगर आज आपने जो भी law, आज चल रहे हैं, जो laws आज के date में valid है, अगर आपने उनको नहीं माना, तो ऐसे case में आपको convicted माना जाएगा, लेकिन कोई जमाने में law हुआ करते थे, उसके हिसाब से आज काम करना जरूरी है क्या, नहीं सब, उसके हिसाब से आज काम करना करते ही जरूरी नहीं है, right, तो जब उसके हिसाब से आज काम करना जरूरी नहीं है, तो उसके हिसाब सब सजा कैसे दे दोगे, punishment कैसे दे दोग केस फाइल करना no person shall be prosecuted and punished ध्यान दीजेगा important वाली बात ये law का एक बहुत ही important चीज वर्ड क्या यूस किया गया बीच में and क्या कहा जा रहा है कि sir no person can be prosecuted किसी भी बंदे पे आप case file नहीं कर सकते and उसको punishment नहीं मिलना चाहिए for the same offense more than once very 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 much important sir एक बंदा है उसने किसी दूसरे इंसान का murder कर दिया ठीक है अब इस आशंका पे कि उस बंदे ने murder किया था court में क्या हुआ case चला court में क्या हुआ case चला एक example मैं यहां पे लेके चलता हूँ मान लीजे एक इंसान मान लीजे एक इंसान जिसको नाम आपने क्या दिया सुशान सिंग सुशान सिंग नाम सुनाओ को शायद आपने ठीक है सुशान सिंग राज़कूद इनके बारे में बोला यह गया था कि सर ये बंदे ने क्या किया सुसाइड किया बट साथ में ये भी अटकले लग रही थी कि सर ये सुसाइड नहीं अब मान लीजे कि बॉलिवुट के अंदर किसी एकादे एक्टर पे या फिर किसी एकादे डिरेक्टर पे और या फिर जो भी nepotism वाले लोग होंगे उनके ऊपर किसे ने क्या किया case file किया actual में ये काम हुआ भी था actual में बिहार में बकाईदा case जो है वो file किया गया कि एक बंदे को जिसका नाम है सुशान जिंग राजपुत उसको क्या किया गया mentally इतना हराश किया गया उसको abate किया गया suicide करने के लिए abate करने का मतलब क्या होता बेटा kind of uksana साथ देना किया नहीं ते कोई काम करना ही चीए करके provoke किया गया गया उस बंदे को suicide करने के लिए and it should be considered as a murder अब माल लीजिए कि किसी भी actor, director या nepotism वाले जो भी लोग है उनके उपर case जो है वो file हुआ सबसे पहला point यहाँ पर क्या हुआ they are being prosecuted prosecute किया गया case file किया गया ठीक है लेकिन सबसे पहला option यह कि उनको क्या हुई उनको ना सजा भी हुई and punished यह दोनों काम हो गया ठीक है तो कहा गया है कि जब एक बार इस particular matter के अंदर कौन सा matter matter है सुषान सिंग राजपूर का कतल करना सर इस matter के अंदर सामने वाले के ओपर case भी हो चुका है प्लस सामने वाले को क्या मिल चुकी है punishment भी मिल चुकी है तो क्या उसी बंदे पे दुबारा case किया जा सकता है हो गई सामने वाले को उसके हिसाब से क्या मिल चुकी है सजा भी मिल चुकी है इसकी भी पुष्टे होगी लेकिन आप आपका ये बोलना सब मैं इतना ज़्यादा परेशान हूँ कि ऐसा हुआ तो हुआ कैसे में को बहुत दुख हो रहा हो यह वाली चीज का मैं चाहता हूँ कि ये बंदे को सजा पे सजा, सजा पे सजा, सजा पे सजा मिलती रहे दस साल की जेल काटे होगी उपरे उसने बट मैं चाहूँगा जैसी वो जेल से बाहर आए उसको फिर से जेल बेजो फिर से जेल बेजो फिर से जेल बेजो तो law कहता है कि एक ही इनसान को हिंदी में सुनिएगा आगे भी काम आएगा एक ही इनसान को किसी एक चीज के लिए बार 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 केस करके आप हार्ष नहीं कर सकते उसका कोई लॉजिक नहीं बनता है अगर किसे ने गुना किया था आपने उसके अगेंस में केस फाइल किया प्लस उसको क्या हो चुकी है सजा भी हो चुकी है बात कतम होगी ना और क्या चाहते हो गुलाब लेकिन हाँ अगर सामने वाले के उपर आपने केस फाइल किया था लेकिन सजा नहीं मिले थी सामने वाले के गेंस में आपने हाइप कोट में केस फाइल किया था पर सजा नहीं मिले थी तो क्या आप उसके उपर अगें केस फाइल कर सकते हैं क्या आपने यहां जो वर्ड यूस किया वो वर्ड क्या था वो वर्ड था एंड प्रोसेक्यूटेड एंड पनिष्ट अगर सिर्फ प्रोसेक्यूट हुआ था लेगिन पनिश्मेंट नहीं मिले थी कोट ने क्या कि उसको बाइज़त बरी कर दिया क्यों सबले कोट में जो जजज बैटा था ना वो भी उसका क्या है चाचा है मामा है नाना है कोई भी हो सकता इंसानी बैटता ना वाई साब रोबोर्ट थोड़ी बैटते है वहां पर जो कि अनबायस डिसिजन दे दे हो सकता है कि कोई नो कोई वहां पर रिलेटिव बैट understood the point, अच्छा है एक बात और ध्यान से सुनू, क्या, सर यहां matter किस चीज़ का है, matter है इसका, क्या इस बंदे का murder किया गया by this person, ठीक है, इसके उपर prosecution भी चला और prosecution चलने के साथ-साथ एक काम और भी हो गया, that is what, that is punishment, दोनों काम हो चुके, तो क्या इसी matter के लिए इसके उपर दुबारा case file हो सकता है, नहीं हो पाएगा, लेकिन एक second, एक second, मान लीजे, industry में वापस से कोई एक बंदा आया, जिसका नाम था Mr. X, ठीक है, और इस बंदे का actual में क्या हुआ, murder हुआ, और पता यह चला कि murder करने वाला बंदा भी कौन था, यह इस इम बंदा, तो क्या उसी बंदे के उपर किसी दूसरे matter के लिए case file हो सकता है क्या, बिलकुल साथ, अरे माना है कि उसको सजा मिली है, पर वो तो किसी और गुना के लिए मिली थी, यह तो दूसरा गुना है वाइसा, इसके लिए भी सजा मिलनी चाहिए ना, understood, वापिस से एक एक word को ध्यान से समझ ल होने चाहिए, अगर एक बार prosecution हो चुका है, प्लस उस prosecution के basis पे उसको सजा मिल चुकी है, for the same offense, उसी offense के लिए तो उसको दुबारा आप prosecute नहीं कर सकते, दुबारा prosecution नहीं हो सकता, ठीक है, लेकिन अगर दूसरा offense किया गया होगा तो, तो कर सकते, या फिर सब prosecution हुआ था, ल उसी matter पे दुबारा भी case किया, तो भी क्या होगा, चलेगा, कोई problem वाली बात यहां पे नहीं है, ठीक है सब, फिर उसके बाद में next point आता है क्या, article number 20, sub article 3, बहुत ही प्यारा, filmy type of article है, protection against self-incrimination, self-incrimination मतलब, मतलब यह किसी ने आपके उपर ना, एक case फाइल कर दिया, आप एक दम मतलब अच्छे इंसान है, कोई बुराई आप में नहीं है, लेकिन सामने वाला कोई बंदा है, जो पैसे वाला बंदा है, और आप से बहुत दुखी है, because of any reason, maybe आप competition में अच्छे होंगे, आपका business अच्छा चल रहा होगा, कुछ भी हो सकता है, सामने वाले ने क्य इसमें क्या बना दिया, witness बना दिया, ठीक है, हो सकता है, आपकी बीवी को kidnapped कर लिया, अच्छा सौरी आप तो अभी बच्चे हो, कहाँ आपकी बीवी को kidnapped करेंगा, ठीक है, या आपके मतलब जिसके भी, जो भी होगा, उसके बीवी बच्चों को kidnapped कर लिया, या ऐसा कुछ भी हो गया, जिसकी वजए से आपको मजबूर होना पड़ रहा है, अपने ही against में गवाई देने का, तो क्या ऐसा allowed रहेगा, नहीं, क्या कहता है बटा ज्यान से, no person shall be deprived of his life or personal liberty, except according to the procedure established by the law, ठीक है, आपकी जिन्दगी है, आपकी personal liberty है, क्या उस आजादी को चीना जा सकता ह नहीं, लेकिन हाँ, अगर law के हिसाब से आपको arrest किया जाए तो, मनलब आपने गुना किया है, पुलीस वाला आया, आपको arrest करके लेके चला गया, law के हिसाब से, law के काईदे के हिसाब, आपके against में F.I.R. register करी गई है, F.I.R. file की गई है, तो अगर आपको किया तो, तो भी चलेगा, या फिर दूसरा, अगर आपको कोई उकसाता है कि, अरे, तुमारी जिन्दगी खतम कर दो, बूले इसको, कोई काम की नहीं है, कोई दूसरा आपको उकसा रहा है क्या करने के लिए, suicide करने के लिए, क्या ही चलेगा, बिल्कुल भी नहीं चलेगा, understood the point, done, nobody shall be deprived of his life Sir, उसकी जिन्दगी है, उसको जीने दीजे, independent है वो बंदा, independent भारत का पार्ट है वो बंदा, उसको अपनी लाइक जो है, उसको जीने दीजे, उसको आप क्या मत कीजे, mentally, harsh मत कीजे, got it, ये भी कहा गया, और फिर उसके बाद में आता है, क्या, right to education, article number 21A, अभी यह ज्यान हाँ, 23 वाला जो था, वो था witness वाला, लगबख सेम सेम पॉइंट हो गए, किसी को भी उसके अगेंस्ट में गवाई देने की बात, नहीं की जा सको, फिर उसके बाद में आता है, कौन सा, 21, जो की बात करता है, protection of the life and personal liberty के बारे में, ठीक है, अब लेकिन इसके बाद में देखिए, कि 22 और 21 इसके बीच में क्या आया है, article 21A, जहां पे भी आपको ऐसा बीच में A वगरा लिखा हुआ मिलेना, तो समझ जाना, कि ये by amendment लाया गया है, ठीक है, कब आया था, जब भी आया था सर, अभी नहीं है, बहुत पुरान ठीक है, लेकिन जब 21 और 22 के बीच में, 21A आ रहा है, मतलब ये amendment के जरिए यहां पे लाया गया, क्या है, right to education, ये बहुत important, क्या कहता बैसाब, सब बोले, there should be a free and compulsory education, क्या होना चाहिए, free and compulsory education to all children, जिनकी age कितनी है, 6-14 साल, ये ध्यान रखेगा, exam में इसके उपर point आ सकत है, कि कितने साल के बच्चों के लिए, free education compulsory है, ठीक है, कितना है बटा, 6-14 साब, ठीक है, फिर उसके बाद में last point आता है, क्या, right against the illegal arrest, आपका रास्ते में किसी से जगडा हुआ, ठीक है, जिस से जगडा हुआ, उसके पापा, उसके चाचा, उसका भाई, ये कोई भी पुलीस में था, सामने वाले से जगडा हुआ, सामने वाले का इगो जो था, वो हर्ट हो गया, आपके गाड़ी का नंबर उसमें नोट कर लिया, या फिर एक मुवी शाद आपने देखियोगी, थोड़ी सी पुरानी मुवी है, बरदाश्त, बावी देवल, रितेश देश मुख, ठीक है, जिसमें रितेश देश मुख को अरेस्ट किया जाता है, हालां कि उसकी कोई गल्ती माँ पर होती नहीं, पुलीस वाले थे, दारू पिके थे, और बातो बातों में बातों में इतनी बात बिगड़ गई, कि उन्होंने उस बंदे को अरेस्ट किया, और उसको एंकाउंटर भी कर दिया, इनलीगल एंकाउंटर, तो क्या ये करना लाओड होगा, सोचने की बात है, आज की डेट में पुलीस ओफिसर जो है, उसके पास में इतनी अथारिटी है, कि वो बहुत सारे काम कर सकता है, या फिर दूसरे एक और मुवी आपने देख चोगी, इसके मुवी है, अक्षे कुमार की, उस मुवी के अंदर एक बंदा जिसका नाम था, इकबाल कादुरी, उस बंदे का फर्जी एंकाउंटर कर दिया जाता है, इल्लीगल अरेस्ट नहीं, अरेस्ट तो छोटी चीज होगी, क्या कर दिया, इल्लीगल एंकाउंटर कर दिया, ये बता के कि वो बंदा क्या है आतंग पादी तो क्या उसके सवाल उठ सकता है अरे उठा सर बकाइदा P.I.L. फाइल करीगे सर वोट इस P.I.L. पॉब्लिक इंटरस्ट लिटिगेशन ठीक है एक ऐसा केस जो की जनता के हित में किया गया हूँ पॉब्लिक इंटरस्ट लिटिगेशन ये फाइल किया गया द्यान से क्या कहता है बट इस नॉट अप्लाइट तो आल दा परसन यूनिफॉर्मली एंड मेक्स डिस्टिंक्शन बिट्वीन पहला एलियन एनमी बात करते हैं इसके बारे में बहुत द्यान से सुनिएगा और ध्यान से अभी भी हमारा जो में टॉपिक है वो क्या है बेटा फ्रीडम ठीक है अगर कोई भी बंदे को अरेस्ट कर लिया जाता है तो उसके पीछे जस्टिफाइड कारण होना चाहिए अगर जस्टिफाइड कारण नहीं है तो आप रेमेडी की बात महाँ पे कर सकते हो लेकिन एक सेक्ड़ अगर कोई बंदा एलियन एनमी है तो सर समझा नहीं मतलब आपने मुवी देखी थे क्या मुवी का नाम था सरब जीत ठीक है रियल स्टोरी थी जिसमें इंडिया का एक बंदा पुराने ज़माने में जब पीओ के वाला जो बॉडर है जहां पे तार लगे हुए वो नहीं हुआ करते थे पूरा लगबक आपका यह लगा लो सेम ही था बस इधर इंडिया और उधर पाकिस्तान था तो यह शरब जीत नाम का जो बंदा है वो स्कूटर से जा रहा था एलकॉल उसने पिया हुआ था और सड़नली गिर किया और पाकिस्तान में जाके गिर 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 थे उसको द जेल में रखाइब, इल्लीक रर्स अगर देखो गई तो बिल्कुल से अथिख यह यह रच्त नहीं होना चील है आपके, क्या कर रहा थो वह थ आप इंपे, बाद कि जमीन पर रहा हुआ था यह माना को प्या था था आठी ऑट इसको आप यह यह कह सकते ह। यह रही में चा द्यान रखिएगा law में एलियन का मतलब क्या होता है foreigner और enemy मतलब ऐसी country का बंदा जिससे हमारा जगड़ा है हमारा जगड़ा फिलाल दो country से है एक है आपका पाकिस्तान ठीक है और दूसरा को ने बेटा चाइना इन दो country से हमारा जगड़ा जो चल रहे है ठीक है तो इस country के र understood? done ठीक है साब फिर उसके बाद में दूसरा person arrested or detained under preventive detention law very much important कौन सा law बेटा प्रिवेंटिव प्रिवेंट करने का मतलब क्या होता है? रोखना detention करने का मतलब क्या होता है पिटा? कस्टडी में लेना ठीक है साब बुले कई बर कैसा होता है सामने वाले बंदे ने कोई offense नहीं किया यहम जानते हैं सामने वाले इंसान ने किसी भी टाइप का कोई offense नहीं किया ये हमको पता है बोले हम अच्छे से जानते इस चीज़ के बारे में लेकिन डाउट है कि शायद ये offense कर सकता है क्या कर सकता है शायद बोले ये offense कर सकता है तो ऐसे केस में आपको रोका जा सकता है आपको detain किया जा सकता है example देता हूं आपको for example जब आप जम्मू and कश्मीर की बात कर रहे थे तो article number 370 आपने सुना होगा कि इसको क्या कर दिया गया है हटा दिया क्या है जिसकी वज़े से अब ऐसा नहीं कहा जाएगा applicable to whole of India except German Kashmir ऐसा कहा जाएगा applicable to whole of India मतलब अब officially जम्मू and Kashmir is part of India except और इंडिया की जिते भी laws हैं पहले जम्मून कश्मीर पे नहीं लगते थे बट अब वो जम्मून कश्मीर पे भी लगेंगे correct तो अब point इसमें ऐसा आता भाई साब की article 370 को जब हटाया जा रहा था तो उस time पे जम्मून कश्मीर में एक तो था आपका अमर अब्दुल्ला ठीक है और दूसरा क्या नाम था मुफ्ती महमूद नहीं महबूबा ऐसा उस तो भी नाम था जो की lady थी वहां की जो actual में वहां की जनता को बढ़काने का काम करती थी तो अब point ऐसा है कि government को क्या लगा कि अगर हम section sorry article 370 को अठाने का काम करेंगे तो ये लोग क्या कर सकते हैं पंगा कर सकते हैं ठीक है तो ऐसे case में अगर मैं preventive detention की बात करूँ तो simple तरीके से इसको आप नाम दे सकते हैं क्या नजर बंद कर देना साहथ public interest के against में अगर कोई बंदा ऐसा लगता है अगर ऐसा लगता है कि वो बंदा कुछ गलत कर सकता है तो उसको वो गलत करने से रोकने के लिए prevent करने के लिए उसको क्या कर सकते हैं detain कर सकते हैं और उसको illegal arrest का नाम नहीं दिया जाएगा understood the point ये कहा गया और फिर उसके बाद में other persons depend करता है कभी specify किया जाएगा अलग से special cases के अंदर जिसमें हो सकता है कि आपको arrest किया जाए और उसके पीछे government के पास में कोई justified reason भी रहेगा कि इस वज़े से आपको क्या किया गया है arrest किया गया understood the point done so this is all about what the right to freedom note कर लीजे इसको अच्छे से ठीक है यह उपर का हो गया और फिर यह नीचे वाला जो है इसको भी आदो डाउन कर लीजे चलिए so welcome back everyone बढ़ते हैं अगर बात करते हैं हमारे अगले topic के बारे में अगर मैं बात करूं यहाँ पर यह देखिए simple तरीके से restriction जो है उनको बुले impose किया जा सकता है अगर आप speech और expression वाली की बात करे तो ठीक है लेकिं restriction जो है वो किस type से हो सकते हैं सबसे पहली बात बुले आप ऐसा कुछ भी नहीं बोल सकते जो हमारी country के sovereignty और integrity के against हो क्या नहीं कर सकते ऐसा आप कुछ भी नहीं बोल सकते या फिर आप कुछ भी express नहीं कर सकते जो की इंडिया के sovereignty और integrity के क्या है अगेंस्ट है पहली चीज़ या फिर दूसरा state की security के against मतलब क्या आप ऐसा कर सकते हैं कि किसी भी दूसरे country की जो आर्मी है उनको जाके हमारे country के जो trade secret से हो जाके देखे आजए यह कहके कि सर हमें तो बोलने का allowed था हम तो अपने आपको क्या कर सकते थे express कर सकते थे क्या ऐसा कर सकते हैं answer is no फिर उसके बाद में या फिर ऐसा कुछ भी बोलना या express करना जिससे कि जो भी foreign government है उनके साथ में हमारे relation क्या हो जाए खराब हो जाए या फिर ऐसा कुछ भी बोलना जिसके वाज़े से जो public order public order मतलब जो भी situation चल रही है इंडिया के अंदर शान्ती जो बनी हुई है उस शान्ती में भंग हो जाए कैसा कुछ कर सकते हैं या फिर decency या morality के अगेंस कुछ कर सकते हैं या फिर ऐसा कुछ भी कर सकते हैं क्या जो court के आदेश के अगेंस्ट हो मलब आपको court ने कहा था कि कोई पडलर काम जो है वो आपको नहीं करना आपको कुछ नहीं बोलना ऐसा आपको court ने कहा था बट आपने क्या किया कोट के ओर्डर की तोहीन करी ठीक है कंटेंट ओफ कोट का मतलब क्या बिटा कि कोट के ओर्डर के पालन नहीं करना कोट ओर्डर का पालन नहीं करना कोट का जो ओर्डर उसका पालन नहीं करना यह हो गया आपका क्या कंटेंट ओफ कोट और या फिर जैसा मैंने आपसे कहा था कि अगर किसी को defame करने का काम आप कर रहे होंगे defame करना हिंदी में क्या बूलेंगे इस चीज को मान हानी करना ठीक है अगर ये वाला काम भी आप कर रहे हो तो ये भी आपको allowed कते ही नहीं होगा और या फिर incitement to an offense मतलब किसी को अपराद करने के लिए उकसाना incitement का मतलब क्या होता है उकसाना अगर आप किसी को कोई अपराद करने के लिए उकसाते हैं तो भी आपको बुलना और या फिर express करना क्या नहीं होगा allowed नहीं होगा मतलब कि इस type के restrictions वगरा जो है वो आपके उपर लगाए जा सकते हैं ये बुलाए कि इसमें article number 19 के अंदर तो अगर मैं notes की बात करूँ ठीक है तो notes के अंदर अगर आप देखेंगे तो normally अपने क्या बताया कि restrictions यहाँ पर लगाए जा सकता है बट restriction in conditions के basis पर रहेंगे यह अपने बोला लेकिन अपने यहाँ पर क्या नहीं बताया था कि यह इस type के restriction यहाँ पर हो सकते है तो यह एक बर आप क्या करेंगे model से देखके इसको properly implement कर लेंगे ठीक है page number कौँसा यह 14 बागा understood the point ठीक है साब बढ़ते हैं आगे और बात परते हैं अगले point के बारे में जिसमें से है कौन सा protection of the life and the personal liberty article number 21 पूरी की पूरी बात जो है वो अपने यहाँ पर अच्छे तरीके से कर ली है और आपको यह पूरा content पढ़ने की कोई जरुवत नहीं फिर उसके बाद में आता है आपका right to education article number 21a जिसमें क्या कहा गया है there should be free and compulsory education to all children जिसकी उमर क्या है 6 साल से 14 साल के बीच की तो यह भी discussion अपने क्या किया था अच्छे से कर ली अब अगर मैं module की बात करूँ तो module में आपका जो article number 22 है वो दिया हुआ नहीं हलां कि अगर अ अपने नोट के इसाब से बात करेंगे तो हमने article number 22 को भी अच्छे तरीके से यहां पर cover कर लिया additional information जो है वो अपने आपे देख लिए understood the point done and I hope कि आपने इसको नोट भी कर लिया हुआ अब इसके बाद में बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं right against the exploitation exploitation करना मतलब हिंदी में इसका होता है किसी का भी सोशन करना क्या करना सोशन करना सब बच्चे अगर आप चोटे-चोटे बच्चों की बात करो तो देखा है काफी सारे factories होती है जहां पर बच्चों से काम करवाए जाता है अलावड होगा क्या अलावड होना चाहिए क्या या फिर कई जगह हमने ऐसा भी देखा है कि मजदूरी करवाई जाती है बड़ उनको जुत्ते पैसा देना चीए वो पैसा नहीं दिया जाता है या मजदूरी जो है वो करवानी चाहिए आठ घंटे के लिए दिन बर में बट उसी एक इंसान से बारा घंटे पंदरा घंटे बंदूवा मजदूर की तरह काम जो है वो करवाया जाता है काम करवाते हैं वो अलग बट साथ ही साथ जो उनको फैसलिटी प्रोवाइट की जानी चाहिए वो फैसलिटी प्रोवाइट नहीं की जाती यह क्या? आंसर is no. तो ऐसे किसमें क्या कहा गया है? कि किसी भी टाइप को कोई exploitation करना allowed नहीं होगा और सामने वाले बंदे का यह अधिकार है कि उसके against वो क्या कर सकता है? रोक सकता है. एक्षन लेने का काम जबू कर सकता है, remedy मांग सकता है. ठीक है? चली. क्या कहता है? सब बोले, अगर मैं Article 23 के साब से बात करूए, इसका चार्ट मैं नहीं बना पाया, बट अभी बना लेंगे इसको अगर Article 23 के साब से बात करूँ, सबसे पहली बात, human trafficking is not allowed. क्या लाओड नहीं बेटा? Human trafficking. शयद मुवीज वगरा में आपने काफिकर देखा होगा, किसी कंटेनर के अंदर मजदूरू को बांग के लेके जाये जा रहा है, या फिर एक मूवी आपने देखे होगी, जिसका रहा था, कुलार गोल्ड फिल्ड, KGF. गाना था उसके अं मेरे रिंटोन है, जब से वो मूवी आई है, तब से लेके अभी तब, इतने साल हो गए, बट मेरे रिंटोन जो है, वो अभी भी वही है, बहुत ही प्यारा लगता होगा, ठीक है, जो भी है, उसके अंदर अगर आप देखोगे, तो ट्रक बर के मजदूरू को ले जाये ज ठीक है, पहली बात, या फिर बेगर, या फिर other similar form of forced labor, किसी से भी खमंगवाना, या फिर किसी को बंदूवा मजदूर बनाना, are prohibited and any contravention shall be an offense which is punishable in accordance with the law, अगर ऐसा कुछ भी करवाया गया, तो ऐसी केस में आपको punishment जो है, वो जरूर मिलेगी, इस बात करहाना रखिए, अप Article 24 जो है, वो भी कुछ कहता है, क्या कहता है, it says, no child below the age of 14 years, 14 साल से कम का बच्चा, फिर चाहे वो 13 साल का हो, 5 साल का हो, 4 साल का हो, कोई वे बंदा क्यों हो, ठीक है, 14 साल से कम का, अगर कोई बच्चा है, उसको employ नहीं किया जा सकता है to work in any factory or mind, और engaged in any other hazardous employment, अब ये बात ब 13 साल का बच्चा है, वो अगर किसी चाहे के ठेले पर काम करता है, चलेगा क्या, हाँ, चलेगा, क्यों, क्योंकि से dance सुनियेगा, क्या, चाहे को, ये चाहे की जो टपरी है, क्या उसको मैं फैक्ट्री का नाम दू, नहीं सा, वो फैक्ट्री नहीं है, ये फिर अगर चाहे क की बात करें तो क्या माइन में काम कर रहे हैं नहीं सब माइन में काम नहीं कर रहे हैं और नहीं चाय की जगह क्या है हजार्डस हजार्डस मतलब क्या होता है खतरनाक ठीक है वो भी यहां पर नहीं है ठीक है सब तो इसके हिसाब से अगर मैं नोट्स बनाने की बात करूं जस् सेकेंड चली तो ध्यान से सबसे पहली बात तो यहां पर क्या राइट अगेंस्ट एक्स्पोइटेशन ठीक है इसके अंदर सबसे पहले आपको दिया गया है आर्टिकल नंबर 23 जिसमें कहा गया है क्या देट नो पर्सन नो पर्सन शेल भी इंगेज़्ट इन हुमन ट्रैफिकिंग ठीक है स्पेलिंग तो अगर गलत होगी तो मार्क कीजेगा देख नहीं रहा होगा तो मैं दुबारे इसको कनेक्ट कर देता हूं ठीक है कोई भी बंदा किसमें इंगेज़्ट नहीं होना चाहिए यूमन ट्रैफिकिंग में इंगेज़्ट नहीं होना चाहिए एंड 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 नो वन शुड़ बी फोस्ट टू बिकम बेगर ठीक है भीकारी नहीं बनाने किसी को बेगर और फोस्ट लेबर ठीक है उससे फोस्ट लेबर भी मतलब अगर कोई बंदा अपनी मर्जी से काम करना चाहता है बहुत अच्छी बात है कोई दिक्कत वाली चीज़ नहीं है अपनी मर्जी से वो बंदा वो काम कर रहा है ठीक है लेकिन आप उसको force कर सकते हो कि नहीं ते कोई काम करना ही पड़ेगा नहीं साथ independent भारत का independent citizen है वो बंदा उसको force किया नहीं जा सकता ठीक है ये कहा गया है किसके अंदर आर्टिक्रमर 23 के अंदर लेकिन फिर आता है आपका आर्टिक्रमर 24 क्या कहा गया है कहा गया है that no child no child below the age of 14 years shall be employed ठीक है अब यह अंसर सुनो भैसा आप force नहीं बूला है क्या बूला है shall be employed मतलब किसी भी बच्चे को employ नहीं करना है sir अगर कोई बच्चा खुद से आके बूलता है कि मैं आपके factory में काम करना चाता हूँ तो भी employee नहीं करना है straight away मना कर दिया बहले ही सामने वाला बंदा अपनी मर्जी से यह कहता होगा कि sir मैं आपके factory में आपके mind में काम करने को तयार हूँ उसके बावजुद कहा गया है कि उसको employ नहीं करना है ठीक है इसके पहले अगर आप 23 वाले की बात करोगे तो उसमें क्या कहा गया था कि आप किसी को force नहीं करोगे human trafficking जो है वो तो बहुत करनी ही नहीं है लेकिन किसी से भीख मंगवाना क्या करना भीख मंगवाना या फिर किसी से जवरस्ती काम करवाना ये बिल्कुल भी allowed नहीं होगा लेकिन हाँ अगर वो voluntarily वो काम करना चाहता है उसकी मर्जी वो कर सकता है लेकिन वहीं पर अगर आप article 24 के साब से बात करों तो क्या कहता भी ऐसा that no child below the age of 14 years shall be employed कहां पर in factory या फिर माइन और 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 अधर हजार्ड़स Hazardous please ठीक है वहाँ पे इनको employ करना नहीं है यह आपको सिदह सिदह यहाँ पे बोल दिया अंडऱ्ूर्ट थीक है साब बढ़ते हैं और बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे Sir right against exploitation यह बात अपन कर चुके हैं इस पे और माथा पच्चेगर के मतलब नहीं आता लेकिन हाँ आगे बढ़ते हैं there is a right to freedom of religion Sir हमारी country जो है वो secular country है हमारा constitution कहता है कि हमारी country धर्म निरपेक्ष country है हमारी country का कोई भी धर्म नहीं है इसका मतलब यह नहीं कि हमारी country में किसी धर्म को माना नहीं जाएगा इसका मतलब यह है कि हमारी country में जो बंदा जिस धर्म को प्रॉफिस करना चाहता है जिस धर्म को अपनाना चाहता है जिस धर्म के इसाब से पूजा करना चाहता है या फिर क्या बोलेंगे उसी इसको नमाज पढ़ना चाहता है या फिर अपने गौड को याद करना चाहता है या फिर सिखिजम के इसाब से काम करना चाहता है कर सकते है कोई प्रब्लम वाली बा होता है धर्म निर्पेक्ष होना किसी धर्म का पक्ष नहीं लेती है किसी भी एक धर्म का पक्ष नहीं लेती है सभी एक समान है ऐसा यहां पर बोला जा रहा है ठीक है अब इसके हिसाब से आर्टिकल 25 से लेके कहां तक 28 तक, आर्टिकल 25 से लेके कहां तक 28 तक, क्या बात करते हैं, सबसे पहली बात, freedom of consigns and free profession, practice and propagation of the religion, freedom of the consigns, आपको क्या समझ में आता है, आपको कौन सा दर्म चूस करना चाहिए, या फिर आपको कौन से दर्म को profess करना चाहिए, practice करना चाहिए, या फिर उसको propagate करना चाहिए, मतलब उसको बढ़ाना चाहिए, तारीफ करनी चाहिए उसके, आपकी मर्जी है, you have what, you have freedom, मर्जी बोले आपकी, कोई आपको आके ये कहने वाला नहीं कि तुम इस दर्म की बात क् पहली बात, दूसरी बात, freedom to manage the religious affairs, क्या कर सकते हो, कहीं पर अगर आपको मान लीजिए, 25 डिसंबर आता है, चर्च वगरा में क्या होते हैं, प्रेयोस वगरा होती है, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, दिवाली मना नहीं आपको, मना ये दिवाली, एद मनाना चाहते हो, म जैसे अपने religious affairs को manage करना है, पूरी freedom है, आप अच्छे से अपना काम जो है, वो कर सकते है, ठीक है, फिर उसके बाद में, freedom as to payment of taxes for the promotion of any political religion, ये बहुत ध्यान से सुनियेगा, ये थोड़ा सा, मेरे इसाब से यहां model में प्रॉफरली लिखा हुआ, नहीं है, क्या, सर, आज ब लिया जाता है, और दूसरा कॉन सा, सर्वो GST वाला, goods and service tax, ठीक है, जो कि basically अगर मैं आपको बताऊं, तो ये kind of आपका indirect tax की category में आ जाता है, अब मान लीजिए हम लोग उसे क्या लिया गया, टेक्स लिया गया, आप कौन है, आप एक सिक है, और आप से टेक्स वसुल किया आएगा ना, इस से बोले हम हिंदु धर्म को क्या करेंगे, बढ़ाएंगे, चलेगा क्या, answer is no, किसी एक पर्टलर धर्म को बढ़ाने के लिए, उसको प्रमोट करने के लिए आप से टेक्स वसुल किया जाए, कैसा किया जा सकता है, नहीं साब, ऐसा होना तो नहीं चीए, तो यहाँ जो यह freedom word लिखा हो है ना, यह freedom word आपका क्या हो गया, गलत हो गया, अरे बैसाब, आम जनता से आप पैसा लेने की बात कर रहे हो, और उस पैसे से आप यह कहना चाहरे हो, कि किसी particular religion, particular मतलब specific, किसी एक, एक से जद नहीं, किसी एक ही religion को क्या किया जाएगा, उसी को propagate किया जाएगा, उसी को promote किया जाएगा, सही बात है क्या, नहीं सब गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए, अगर कर रहे हो, तो हर दर्म के लिए रहना चाहिए, नहीं कर रहे हो, तो किसी भी दर्म के लिए मत करो, सीधा simple point, understood, done, और फिर उसके बाद में, freedom as to attendance at the religious instructions, और religious worship in a certain educational institution, अब इसमें भी, kind of मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ कि आपकी मर्जी है, क्या मर्जी है, मान लीजे कि आप एक Muslim है, और किसी स्कूल में आप जाते हैं, वहाँ जाके आपको पढ़ा चलता है, कि जो हिंदूओं की आरती होती है, वो आरती वहाँ पर करवाई चाहती example देरों में यहाँ पर simply है, और आपकी इच्छा है कि नहीं साब, मैं चुकि मुसलिम हूँ, तो मैं यह आरती वगरा चीजों में बिलीव नहीं करता हूँ, तो मैं उसमें participate नहीं करना चाहता हूँ, तो क्या कोई आपको force करेगा, क्या, नहीं कर सकता, या फिर दूसरा, मा आपको कोई कमपेल कर सकता है कि आप ऐसे नहीं, आप ऐसे ही करके खड़े रहेंगे, again, answer is no, got it, जिसको जिस हिसाब से, जिस धर्म को मानना है, जिस तरीके से मानना है, जो आपको करना है, वो आप कर सकते हैं, आपके उपर किसी भी टाइप को कोई burden जो है, वो नहीं डाला तक का, got the point, अब इसमें 25 से 28, सबसे पहले अगर मैं इसकी बात करूँ, तो ये हो गया आपका article 25, ये 26, और ये 27, और ये कौन सा है 28, understood the point, एस बात को ध्यान में रखेगा, चलिए, इसका भी मैं आपको चार्ड बना जिता हूँ, ताकि आपको दिक्कत ना हो, क्या है topic का न इसमें अगर मैं बात करूँ, article 25 के बारे में, तो यहां पर क्या बोलता है, freedom of consigns, freedom of, तीन-चार चीज़े आपको दी गई है, चारो अलग अलग लिख लिएते हैं, सबसे पहला, spelling वापर से गरत हो गई, consigns, ठीक है, फिर उसके बाद में दूसरा, profession, freedom, to profess कर देता हूँ, इसको मैं, profess, to practice, and to propagate, ठीक है, to propagate any religion, religion of your choice, ठीक है, आपको जो लगता है, आप उसको follow कर सकते हैं, आपको छूट है, कोई दिकत नहीं, पहली बात, फिर उसके बाद में एक आता है, article number 26, यह article क्या कहता है आपको, freedom to manage the religious affairs as you want, ठीक है, आप अपने इसापस, उसको manage कर सकते हैं, आपको कोई force नहीं करेगा कि आप, जैसे मालने जिए, for example, सबले गणेश चतुर्थी आ रही है, बट आपको मना कर दिया गया कि नहीं, आप उसको क्या नहीं कर सकते हैं, आप उसको मना नहीं सकते हैं, उस ते ओहर को आप मना नहीं सकते हैं, ऐसा आपको कोई बोलने वाला नहीं है, नहीं इत के बारे में बोलने वाला है, नहीं बैसाखी के बारे में बोलने वाला है, और नहीं Christmas Day के बारे में बोलने वाला है, आपकी मरजी है, करो, enjoy करो, कोई दिक्कत नहीं है, जैसा करना है वैसा करो, ठीक है, डन, लेकिन हाँ, अगर उसी पढ़ले चीज़ को, country के sovereignty against आप यूज़ करने की बात कर रहे हूं, नहीं चलेगा, public interest के against यूज़ करने की बात कर रहे हूं, नहीं चलेगा, उसमें आपको र no person can be compelled, compelled to pay taxes, to pay taxes, for the purpose of, for the purpose of प्रमोटिंग एनी स्पेसिफिक एनी स्पेसिफिक रिलीशन ठीक है? गवर्मेंट ऐसा कोई टेक्स इंपोज नहीं कर सकती है जैसे माली जे डाल दिया हिंदू टेक्स, मुसलिम टेक्स नहीं साथ नहीं चलेगा ठीक है? और फिर आता है लास्ट में आर्टिकल नंबर ट्वेंटी एट यह क्या कहता है? इसको भी मेरी लेंवेज में नो पर्सन शेल बी फोस्ट टू अटेंड एनी रिलीजियस रिलीज न्स्रिक्षा क्ट्टियरिश्टिश्टिन Regist रिय Courts आप्स ए्यूड यूश् निलीजियरिश्चर्टियश्टिश्टियर न्स्रिक्षा आल इन्सिट च्चिश्ण managed by state fund ठीक है अब ये बात थोड़ा ध्यान से समझेगा भैसाब क्या अगर आप मश्जिद में पढ़ाई कर रहे हैं मुस्लिम होने के नाते ठीक है तो वहाँ पे आपको कुरान पढ़ाई जाती है क्या पढ़ाई जाती है गरान कर सकते है ऐसा अरे असवाज बिलकुल कर सकते हैं तो उसमें problem क्या है यह फिर अगर किसी का private school है जो कि Christian ने बना है और अगर आप उस school में जाके admission लेते हैं और अगर आपसे कहा जाता है कि यहाँ आपको जो prayer बोलना पढ़ेगा वो वही वाला बोलना पड़ेगा जो Christians के लिए बोला जाता है या फिर बगवान येशु के लिए बोला जाता है वो बोल सकता है आपको ऐसा करने के लिए लेकिन अगर ऐसे जगह की बात आप करें ऐसे educational institutions की बात आप करें जो कि किस से manage किया जा रहा है स्टेट फंड से manage किया जा रहा है क्या वहाँ पर आसा करने के लिए आपको बोला जा सकता है क्या answer is again no सवाल ही पैदा नहीं होता है ये बाद धन में रखिएगा ठीक है चली फिर उसके बाद ये जो बाकी है उनको पढ़के अपन खतम करते हैं ताकि पार्ट फ्री जो है वह आपका यहाँ पर complete हो जाए और फिर उसके बाद में आगे उसमें बढ़ेंगे पार्ट फूर की बाद जो वो करेंगे ठीक है लेकिन पार्ट फ्री के अंदर एक बहुत ही important वाली चीज यहाँ पर आती है that is right to the constitutional remedy article कहां दिया गया है 32 वाला बहुत मतलब बहुत ही zายँ बहुत जहां से सुनिए कÜ इसमें कहना क्या चाहते है ŧुयना चाहते है अब के आपको article number 14 से लेके article number 30 तक कहां से लेके कहां तक spot article number 15 तक आपको क्या दिये गया है सब उले हमको दिये गए है fundamental rights ठीक है यानि कि हर एक बंदा कुछ cases में citizen, कुछ cases में हर एक बंदा क्या कर सकता है इन fundamental rights को enjoy कर सकता है लेकिन अगर इन rights का infringement होता है क्या होता है infringement मतलब आप से ये अधिकार जो है वो छीन लिया गया या आपको ये अधिकार जो है उसको freely enjoy नहीं करने दिया गया या government जो है वो आपको इस अधिकार से क्या कर रही है वंचित कर रही है जान बुच के आपको deprive कर रही है अगर ऐसा आपको पदा चलता है तो आप उस infringement के against में क्या कर सकते हो आप remedy ले सकते हो ठीक है ये remedy के लिए आपको कौन बोलता है बेटा ये remedy के लिए आपको बोलता है article number 32 जो कि आपसे ये कहता है कि अगर कोई भी government officer या फिर government या फिर government की कोई agency अगर आपके right को infringe करती है तो आप सीधा जा सकते है Supreme Court के पास straight away Supreme Court ध्यान दीजिएगा Supreme Court के पास जाना मतलब इंडिया के सबसे बड़े क्या बात कर रहे हूं ऐसा हो सकते है क्या सीधा Supreme Court के पास में जा सकते है अरे yes आप straight away सीधा Supreme Court के पास जा सकते है और उनके पास जाके आप writ petition नाम के एक चीज होती है ठीक है word यहां पर यूज किया गया है petition जिसका अगर मैं simple तरीके से मतलब निकालूं तो वो होता है क्या application जब आप application किसी court के पास में फाइल करते हैं तो उसे क्या कहा जाता है legal words में petition कहा जाता है तो आप petition फाइल कर सकते हो अब चूकि अपने को यहीं पर मिल रहा है तो यहां पर अच्छे से बात कर लेते हैं ठीक है अगर मैं writ petition के types की बात करूं तो मैं आपको बता दू कि यह पाँच type का होता है किते type का होता है पाँच type का ठीक है एक होता है जिसको नाम दिया जाता है habis corpus क्या नाम दिया habis corpus मतलब यह की एक latin word है और इसका अगर मैं English में मतलब निकालने की बात करूं तो इसका मतलब होता है to have the body क्या मतलब होता है to have the body सब कई बार ऐसा होता है बहुत ध्यान से हिंदी में समझ येगा क्या बोल रहा है सब बोले कई बार ऐसा होता है कि किसी इंसान को एक police officer पकड़ के ले गया अरेस्ट कर लिया लेकिन उस police officer को जाके हम पूछ रहे है कि साहब आपने इनको मतलब relative गया relative ने जाके पूछा कि साहब आपने इसको गिरफतार क्यों किया इसका गुना तो बताईए पुलिस वाला बोलता है नहीं बताऊँगा अरेस्ट किया हुआ है एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पास दिन हो चुके है अरेस्ट किया हुआ है लेकिन कारण नहीं बता रहा उस चीज़ का अच्छा हाँ लॉग के इसाब से माप को एक बात और बता दू यूजुवली कैसा होता है मान लीजे किसी भी बंदे को पुलीस वाला आया और उठा के लेके चला गया पुलीस वाले की ये ड्यूटी है कि जब से उसको अरेस्ट किया गया है उसके अगले 24 आर्स के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने उसको क्या करना पड़ेगा प्रेज़ेंट करना पड़ेगा किसके सामने मजिस्ट्रेट के सामने ठीक है कोट का जो जज आपका होता न उसके सामने उसको क्या करना पड़ेगा present करना पड़ेगा ये law कहता है और फिर उसके बाद में उसको और लंबी custody में रखना है या नहीं रखना है ये magistrate बताएगा पुलीस वाले को और अगर magistrate कहता है कि नहीं इसको छोड़ दो तो छोड़ना पड़ेगा समझ मैं लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपसी ग्रज की वज़े से हो सकता है कि किसी पुलीस वाले के साथ में आपका जगडा हो गया पुलीस वाले का ego जो वो हर्ट हो गया और उसने आपको क्या कर लिया? अरेस्ट कर लिया तो हैव दा बॉड़ी क्किम बाड़ी कौन है अपन अपने को क्या कर लिया? अरेस्ट कर लिया किसने किया? पुलीस वालेने तो अब हम जाएंगे सिधा सुप्रीम कोट के पास कौन जाएगा? मेरा रेलेटिव सुप्रीम कोट के पास जाएगा रिट पेटिशन फाइल करेगा और उसमें लिखेगा सहाथ सोएन सो पुलीस ओफिसर था उसने मेरे लेटिव को अरेस्ट कर लिया लेकिन कारण ही नहीं बता रहा है अगर कोई जस्टिफाइड कारण है तो बताओ बले हमको हम उसके लिए कुछ अपोज नहीं करेंगे लेकिन बिना किसी कारण के आप कैसे किसी को अरेस्ट कर सकते हो भाई साब सवाल ही पादा नहीं होता है तो इसमें क्या होगा कि जब हमने पेटिशन फाइल करी सुप्रीम कोट के पास में तो सुप्रीम कोट जो है उसका कारण क्या है कारण बताओ ऐसा आपको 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 पुछा जाएगा यह होता है किसके अंदर है बस कॉर्पस के अंदर understood the point ठीक है साब लेकिन फिर उसके बाद में एक और important आता है आपका जिसको नाम दिया जाता है क्या करना prohibition ठीक है नाम खुदी बता रहे है क्या prohibit करना रोकना मना करना कई बार ऐसा होता है कि government authority जो है या फिर कोई government का officer जो है वो अपने limit को पार कर देता है अपने jurisdiction को पार कर देता है ठीक है तो ऐसे के इसमस बंदे से कहा जाता है भाई साब सुनो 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 जो काम करने के लिए आपको बोला नहीं गया है आप वो अला काम क्यों कर रहो भई आप वो अला काम करी क्यों रहे हो जहां आपका jurisdiction नहीं है वहां तक आप जाही क्यों रहे हो ठीक है तो ज्यान से prohibition issued by तो नहीं लेते हैं आपे issued to subordinate court which exercised beyond its jurisdiction or power ठीक है जिसने अपने दायरे को cross करने की कोशिश करी उसको कहा जाता है example देता हूँ वापिस आपको मान लीजे कई बर ऐसा हो सकता है कि आपका कोई case है जो कि कोई court entertain कर रहे है लेकिन सवाल ही आता है कि भैस सब क्या उस court के पास में authority है कि वो उस case को entertain करे example देता हूँ आपको इस चीज के बारे में sir आज की date में हमारे country में 21 high court है कितने high court है 21 high court है ठीक है हर एक state को represent करने के लिए कही ना कहीं high court जो है वो बना हुआ है Bombay high court है जो कि महारास्टा को represent करता है फिर उसके बारे में जबलपूर high court है जो कि मध्यपरदिस को represent करता है फिर करनाटका high court करनाटका के लिए God the point, Madras high court है जो कि किसके लिए है तमिल नाडू के लिए अब आप बोलेगे से एक मिनट स्टेट तो एक किस नहीं है सब स्टेट तो जादा है बिल्कुल लेकिन कई बार कैसा होता है कि कुछ union territory या फिर एक से जादा स्टेट के लिए एक ही high court दिया हुआ example अगर आप चंडिगड high court के बात करेंगे तो हरियाना पंजाब और चंडिगड चंडिगड क्या है union territory है ठीक है तो हरियाना पंजाब दो स्टेट और चंडिगड तीन स्टेट ये तीनो जगों के लेके एक ही high court जो है वो बनाए गया ठीक है लेकिन कई बार ऐसा हो सकता है कि basically आपको जाना चाहिए था करनाठका high court के पास बढ़ आप चले गए कहां बॉंबे high court के पास बॉंबे high court के पास में इसका decision लेने का कोई authority था ही नहीं क्योंकि property कहां पे है करनाठका high court में ठीक है तो case कहां जाना चीए था करनाठका में तो ऐसे case में अगर बॉंबे high court इस बात को ध्यान में रखे बिना ही कोई decision अगर देता होगा तो आप क्या कर सकते हो supreme court के पास जाके writ petition file कर सकते हैं हमारे साथ ये गलत हो रहा है case जो entertain किया जाना चाहिए वो बॉंबे high court में नहीं बलकि करनाठका high court में होना चाहिए हमको decision वहां से चाहिए ठीक है तो उसके लिए वापिस से ये कौन issue करेगा supreme court किसको करेगा subordinate court को करेगा understood the point ठीक है साब फिर उसके बाद में एक और यहाँ पे Latin word आता है जिसका नाम दिया जाता है mandamus सर ये कैसे कैसे नाम ले रहे हो सर अरे ये तो foundation है foundation मतलब cswt basic base है आपका नीव है आपकी ठीक है आगे आगे देखो होता है क्या जब आप executive में आओगे तो एक से एक भारी word आपको यहाँ पे मिलेंगे ठीक है बट ठीक है that is a part and parcel of the life profession वैसा है तो उसमें वैसे words यूज होंगे होंगे अच्छा अब अगर मैं यहाँ mandamus की बात करूं तो mandamus का मतलब होता है we command क्या मतलब होता है इसका इसका मतलब होता है we command command करने का मतलब क्या होता है order देना sir यहाँ आपने prohibition की बात करी यहाँ आपने mandamus की बात करी प्रोहिबिशन में आप क्या कर रहे थे कोई बंदा जो अपने पावर से आगे जा रहा था उसको आपने रोका उसको आपने ये कहा कि जो आथोरिटी आपको दी गई है आप उसके बियॉंड मत जाईए उसी पावर में रहे कि आप काम करो चीक है और वही पे ऐसा भी हो सकता है कि कोई बंदा है जो कि आलसी है कौन है आलसी है मतलब मतलब यह कि कि किसी बंदे का दायरा जो है किसी गर्मेंट दिला ही जा सकते हैं, तो Supreme Court क्या करेगा? Supreme Court यहाँ पर उसको command देगा, उसको आदेश देगा, कि तुमको so and so काम करना है, जो कि तुमारी जिम्मेदारी है, और अभी तक तुम यह करने ही रहे थे, अभी order देने के बाद तुमको यह काम करना पड़ेगा, उससे कहा जाता है, क्या? मेंड़मस, मेंड़मस का मतलब क्या है बिटा? वी कमांड, अब यह आपके MCQs के साब से ध्यान में बस यही रखेगा, कि मेंड़मस का मतलब क्या होता है? ठीक है? इसका, अगर expression लिखना है, तो मैं वो भी लिख देता हूँ, Supreme Court order the subordinate court or the government officer to comply with his duty properly ठीक है? जो तुमारा काम है बोले, उस काम को तुम को करना पड़ेगा, यह उसको यहाँ पर क्या किया जाता है? remind करवाया जाता है, फिर उसके बाद में अगला जो point यहाँ पर आता है, that is again very much important, नाम है कुवो वारंटो सर यह कैसे कैसे नाम आप यूज़ कर रहा हूँ सर, पैबलो एसको बार, कुवो वारंटो, एक सेकिंड ना, कुवो वारंटो को अगर मैं मतलब की बात करूँ, तो हिंदी में सिंपली बूला जाएगा किसने अधिकार दिया? हिंदी में क्या बोलेंगे? किसने अधिकार दिया? या फिर इंगलिश में हूँ गेव दा ऑथोरिटी या हूँ ऑथोराइजड यू सर, कई बार ऐसा होता है, शाद आपने मुवीज वगरा में देखा होगा, साउथ इंदिन मुवीज में यूजूली होता है, क्या? एक पुलीस वाला है, कौन है? पुलीस वाला है, SP है, वो जाता है डेली अपने पुलीस ऑफिस के अंदर, जाके अपना नॉर्मल काम करता है, रूटीन वर्क करता है, वापिस अपने घर पे आता है, और बीवी बच्चों के साथ में टाइम स्पेंड करता है, और आराम के जिन्दी उसकी चल रही होती है, अगले वाले दिन जो बंदा पुलीस ऑफिसर है वो अपने स्टेशन पे नहीं जा रहा है, बलकि एक ऐसा बंदा जो की रिलेटिव था, बट वो पुलीस ऑफिसर नहीं है, वो जाके पुलीस स्थाने में बैठ गया, क्या उसको अलाउड है क्या, नहीं, ठीक है, कल को जाके अगर इसी इसका डाउट आता है कि भाई साब ये बंदा यहां बैठा हुआ है, पर सवाल है कि क्या इसके पास में इस बात की ऑथरिटी है, कि वो यहां पे बैठ सके, आंसर इस नो, ठीक है, तो ऐसे केस में, अगर कोई भी बंदा किसी गवर्मेंट ओफिस का मिस्यूस कर रहा है, मतलब उस गवर्मेंट ओफिस पे बैठने की ऑथरिटी उसके पास में नहीं थी, बड़ उसके बाउजुद वो वहां पे बैठा है, और एकॉर्डिंगली वहां पे काम कर रहा है, और अगर किसे को डाउट जाता है, तो सुप्रीम कोट के पास में जाके अप्लिकेशन किया जा सकता है, कि सर, ऐसे ऐसे सीट पे एक बंदा बैठा है, लेकिन नहीं तो वो बंदा अपना आईडी कार दिखाता है, और हमें तो ये भी डाउट है, कि शायद वो बंदा वहाँ बैठने के डिजर्फ करता ही नहीं है, मतलब ऑथर्टी नहीं उसके पास में कोई भी, तो ऐसा अगर डाउट जाता है, तो सुप्रीम कोट उसको और इशू कर सकता है, कि आपको ये बताना होगा, कि आप जिस पोस्ट पे बैठे हो, वहाँ बैठने का अधिकार आपको दिया किसमें, कोई एक्जाम एक्जाम पास की होगे ना बोले आपने, तो अगर की है, तो दिखाई ये उस चीज़ का प्रूफ, कि आपने एक्जाम पास करी है करके, ठीक है, कुओ वारिंटो, किसके ओर्डर से तुम आपे बैठे, अंडर्सूट दा पॉइंट, ठीक है सब, और फिर उसके बाद में आता है आपका, लास्ट बट नॉट दा लीस्ट, ये वाँज़ लेज़ लेज़ सर्शियरी, क्या ना बाता है, सर्शियरी, सर्शियर क्या है, अब इसका जो मतलब होता है, वो बहुत रैंसर सुन लीज़े, सिंपल तरीके से क्या, कि आपका जो सुपीरियर कोट होगा, सुपीरियर कोट जो है, इट ओर्डर्स, सरी, इट रिव्यूज, रिव्यूज, इस लोवर कोट, ठीक है, अभी ध्यान दीजेगा वैसाब, क्या, सर, इसके पहले हमने जहां पे भी बात की न, चाहे आप हैबस कॉर्पस की बात करो, मेंडमस की बात करो, प्रोइबिशन की बात करो, या कोब वरंटो की बात करो, ये हमने court के बारे में भी बात कर ली और court के साथ-साथ में जो government officers हैं, चाहे वो police officer होगा, income tax officer होगा या कोई भी और officer, सब की बात कर ले लेकिन जब आप यहाँ पर surgery की बात कर रहे हो तो इसमें it is always against a particular court जो subordinate वाले court होते हैं, lower वाले court होते हैं अगर उन्होंने कोई decision दिया, ठीक है, बहुत answer देखिएगा क्या बुला हमने, हमने कहा कि यह जो आपका lower वाला court है इसने क्या किया, इसने अपना कोई decision जो है, वो सुना दिया लेकिन यह decision को सुनाते टाइम पे, उसने evidence को डंग से देखा नहीं दोनों पक्षों की बात जो है, उसको सुना नहीं decision दे दिया, लेकिन biased वाला था एक party की बात सुनी और उसी की favor में decision जो सुना दिया दूसरे party की पूरी बात सुनी नहीं, ऐसा हो सकता है, बिल्कुल सकता है सामने वाला जो बंदा है, सामने वाला जो judge है, वो हो सकता है कि एक party से मिला हुआ होगा, या उसका relative होगा तो decision accordingly सुना सकता है और अगर किसी दूसरी party को जो की aggrieved है, जिसकी बात सुनी नहीं गई उसको अगर ऐसा लगता है, तो वो सीधा किसके पास जाएगी superior court के पास, उसके पास जाएगी जाके क्या गएगा sir, मेरी बात को वाँ पे डंग सर सुना नहीं गया order pass किया गया है, लेकिन वो order, genuine order pass किया हुआ नहीं है, तो accordingly बोले क्या करना है accordingly उसके decision को check करना है, review करना है और अगर आपको सही लगे तो उसको क्या करना पड़ेगा, revise करना भी पड़ेगा got it, done, तो इस तरीके से ये 5 क्या हो सकते हैं, ये ध्यान में रखेगा इनके उपर exam में question आना एकदम पक्का है, आएगा मतलब आएगा ही आएगा doubt ही नहीं इस बात का कोई, ये पांचों के उपर question जो है, वो आएगा ही आएगा ठीक है, लेकिन ज़रा एक second, एक और कहानी में twist जो है, वो मैं आपको बताता हूँ ये जो writ petition है ना, these writ petition can also be filed in high court कहा कर सकते हो, high court में भी जा सकते हो, under article number 226 article number 226 के साब से, लेकिन important point dancer सुनिएगा but, but, it is not to be considered as fundamental right ये बहुत important point भाई साब, सर, fundamental right की बात अगर आप करोगे, तो हमने क्या बुला, हमने कहा था, article number 14 से लेके 32 तक, वैसे तो 33 तक है, लेकिन, fundamental right जो है, वो कहा तक है, 32 तक है, अगर आप 35 तक की बात करो, तो जो पार्ट नंबर 3 आपको दिया हुआ है, वो पार्ट नंबर 3 14 से लेके कहा तक जाता है, 35 तक जाता है, और उसमें भी अगर आप 33, 34 और 35 की बात करोगे, तो उसमें general वाली बाते जो हैं, वो बोली गई है, जनरल वाली बातों का मतलब क्या है, मतलब यह है कि आपना इन points को enforce करने की बात नहीं कर सकते, उसमें जो point दिये गए हैं, अग तो please हमको क्या दिलवाओ, नहीं दिलवाओ, यह नहीं बोल सकते, ठीक है, बट ध्यान देने वाली बात क्या है यहां पे, हमने क्या कहा, कि सर, article number 14 से लेके 32 तक जो है, वो fundamental rights है, और अगर आपके fundamental rights का harm होता है, तो ऐसे के इसमें आपके बास में remedy रहेगी, यह हमने कहा, Supreme Court के पास में, और अगर इंड में से किसी भी एक matter पे आप क्या करते हो, writ petition file करते हो, तो Supreme Court आपको यह नहीं कह सकता, कि मैं आपकी बात नहीं सुनूगा, उसको सुनना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि article 32 जो है, वो आपको constitutional remedy प्रोवाइड कर रहा है, जो कि एक आपका क्या है, fundamental right है, आप से यह अधिकार को चीन नहीं सकता, सामने होले को सुनना ही पड़ेगा, लेकिन आपको additionally यहाँ पे क्या बताया गया, कि आप High Court के पास भी जा सकते हो, लेकिन यह कहां बोला हुआ है, Article 226 के अंदर बोला हुआ है, सब क्यों बोला, क्योंकि Supreme Court इंडिया में किते ह है, एक, High Court के ते है, 21, अगर सारे के सारे के से Supreme Court अगर हैंडल करेगा, तो burden बहुत जादा हो जाएगा, आपको क्या मिलेगा, तारिक, तारिक पे, तारिक, तारिक पे, तारिक, तारिक पे, तारिक, तो case जल्दी solve हो पाएगा, नहीं, तो ऐसे case में High Court के पास भी power दिया गय है कि अगर Supreme Court के पास में time लगेगा ऐसा आपको लगता है तो आप अपने state के High Court के पास में चले जाईए वो आपके problem को solve कर देंगे लेकिन आप High Court के पास में गए पर जाने के बाद में High Court ने आपको बोला कि नहीं मुझे इसमें कोई problem नहीं लगता है आपके writ petition को मैं reject करता हूँ कर सकता है क्या हाँ सर High Court जो है वो आपके writ petition को अगर चाहे तो reject कर सकता है it is not at all important कि वो आपकी बात को वहाँ पे माने और आपके writ petition को वो entertain करे अगर उसको लगता है कि हाँ करना चाहिए तो कर लेगा अगर लगता है कि नहीं करना चाहिए तो नहीं करेगा मरज़ी है उसके और यह मरज़ी क्यों है क्योंकि हाई कोट के परस में रिट पेटिशन फाइल करना is not your fundamental rights यह आपका fundamental right नहीं है बिल्कुल भी इसी understood the point done चलिए साथ ठीक है तो सबसे पहले आप यह no down कर लीजिए आप यहाँ पे ठीक है इसको मैं जूम कर देता हूँ प्रॉपर ले आप इसको no down कर लीजिए ठीक है फिर उसके बाद में अगले वाला आर्टिकल 25 जो है उसको no down कर लीजिए फिर आर्टिकल 26, 27, 28 जो है इसको आप no down कर लीजिए राइट और फिर यह वाला पेज इसको भी प्रॉपर ली आप no down कर लीजिए डन चली हम यह देख लीजिए यहां पर आपको दिया हुआ है हेबस, कॉर्पस, मेंडमस, प्रोहिबिशन, को वरंटो, सर्शरी ठीक है तो यह पूरा कंटेंट जो है वो अपने यहां पर देख लिया और एवन अगर मैं आपको बता हूँ तो यह आपको आगे भी दिया हुआ है जब आप ड्यूटे की बात यहां पर कर लेंगे तो आगे चल के आपको यह कहां मिलेगा यह देखें, टाइपस ओफ रिट के बारे में यहां पर दिया हुआ है, यह पूरी जो बाते हैं इसके अंदर का जो कंटेंट दिया हुआ है यह पूरा मैं आपको बताया मेंडमस के बारे में पूरा मैंने आपको बताया प्रोइबिशन के बारे में बताया सरशरी के बारे में बताया जितना बताया है उतना ही sufficient रहेगा इसके जादा आपको पढ़ने के यहां पर ज़रूरत नहीं रहेगा स्टिल एक रीडिंग अगर आप यहां पर लेना चाहते होंगे तो ले सकते हैं अदर्वाइस जितना आपने नोट्स में किया उतना ही आपके लिए क्या रहेगा sufficient होगा understood done चलिए वैसा अब इसके बाद में हम यहां जब बात कर रहे थे freedom की बात हो गई थी enforcement of fundamental rights 32 हाँ अब यह वाला एक paragraph यहां पर देख लेते हैं जहां पर article number 33 से 35 के बारे में भी कुछ बोला गया क्या कहता है that they are supplementary supplementary का मतलब क्या होता है additional कुछ additional आपको दिया गया है and do not create or guarantee any right so माना कि यह part 3 का ही part ठीक है माना कि यह 14 से लेके 35 तक part 3 का part लेकिन section number sorry article number 14 से लेके 32 जो है यह आपको fundamental right create करता है but 33, 34 और 35 जो है यह क्या है बटा यह सिफ supplementary matters के बारे में दिया हुआ है यह किसी भी टाइप के guarantee यह right create नहीं करते है यह ध्यान में रखेगा therefore we shall discuss article 32 first and then rest of the article 33 to 35 32 की बात यहां पे हो गई 32 की जो बात है वो यहां पे आपकी हो गई got it that's it चली हाँ जी so बढ़ते हैं आगवे बात करते हैं अगले point के बारे में जो की बहुत ही ज़्यादा important वाला point है नाम है directive principle of the state policy ठीक है अब इसने एक बात बहुत जान से सुनिएगा हमने सबसे पहले बात किस के बारे में करी fundamental rights के बारे में fundamental rights क्या है अधिकार किसके Indian citizen के या फिर कुछ cases में लोगों के लेकिन इसके अलावा यहां पे कुछ principles बताए गए हैं जो की जो की enforceable नहीं है मतलब यह नहीं कहा जा सकता कि sir government ने या फिर government offices ने इन principles को follow नहीं किया इसलिए बोले आप इनके against में case करो ठीक है उसको आप fundamental rights का infringement नहीं बोल सकते लेकिन उसको आप directive principles का नाम जो है वो जरूर दे सकते हैं of the state policy understood the point तो अब यह बहुत जांग से तुरह सा पढ़ना पढ़ेगा यहां पर बोल हो सकता है लेकिन एक एक लाइन जो है वो पढ़ना जरूरी हो है क्या कहता है the subcommittee on the fundamental right constituted by the constituent assembly suggested two type of fundamental rights पहला जिसको enforced क्या जा सकता है दूसरा जिसको enforced नहीं कर सकते है सिर्फ क्या रहेगा directive रहेगा ठीक है one which can be enforced in the court of law and the other which because of their different nature cannot be enforced in the law ठीक है साब now later on however the former were put under the head of fundamental rights जो की part 3 में cover किये गए है which we have already discussed and the latter were put separately in part number 4 यानि कि जहन से अगर आप fundamental rights के बारे में बात करते हैं तो part number 3 में cover किये गए है लेकिन अगर आप directive principles के बारे में बात करते हैं ठीक है तो ये आपके cover किये गए है part number 4 के अंतर understood the point ठीक है साब article कहां से कहां तक 36 से लेके 51 तक article number 36 से लेके 51 तक जो है वो directive principles के बारे में बात करते हैं ये रहान रखिएगा it contains the certain directives which are the guidelines क्या है ये guidelines है guidelines for the government to lead the country article 37 provides that the provisions contained in this part पहला shall not be enforced by any court जैसे fundamental rights को enforced के जा सकते हैं वैसे इनको enforced नहीं किया जा सकता बस guidelines दी गई है government को के आपको consequence चीजों का ध्यान रखना चाहिए अगर आप government को proper तरीके से चलाना चाहते हैं या फिर country को lead करना चाहते हैं but the principles therein laid down are nevertheless क्या दूसरा point fundamental in the governance of the country and it shall be the duty of the state to apply these principles in making the laws दो बाते क्या बोली गई? सबसे पहली बात तो ये कि प्लीज ये directive principles को आप ये समझ के मत चलियेगा कि ये fundamental rights अगर इन में से कुछ भी छूट जाता है कभी इनको follow नहीं किया जाता है तो आप government के against में case कर पाएंगे ऐसा मान के मत चलियेगा ये कह दिया गया पहली बात दूसरी बात क्या कहा गया? सब बहुले government government जब भी क्या कर रहे होगी? कंट्री के towards अपना governance निभा रही होगी अपने जिम्हेदारी को निभा रही होगी तब इन principles को follow करना ये government की क्या होगी बेटा? duty होगी ठीक है? Now, the directives however differ from the fundamental rights contained in part number 3 of the constitution और the ordinary law of the land in the following respect मतलब वो क्यों अलग है fundamental rights से उसके पीचे कित्ते कारण है? इस तरह difference किया दोनों के अंदर? और किस कारण से डिफरेंस है? छे कारण बताएगे, सबसे पहला कारण the directives are not enforceable जो कि हम पहले ही बात कर चुके है लेकिन वहीं पे अगर आप fundamental rights के बारे में बात करते तो वो क्या है? enforceable होते मतलब अगर आपके fundamental rights का infringement किया जाता है तो आप writ petition file करने की बात कर सकते हैं लेकिन अगर government directive principles को किसी case में follow नहीं करती है तो आप ये नहीं कह सकते कि government ने ऐसा क्यों नहीं किया पहली बात, ठीक है? फिर उसके बाद में दूसरी बात the directives required to be implemented by legislation and so long as there is no law carrying out the policy laid down in the directive neither the state nor an individual can violate any existing law वापिस एक बाद हैं से क्या कहता है यहाँ पे? just a second क्या कहता है? the directive principles require to be implemented by the legislation जो parliament है, state legislature है उनका काम इसको क्या करने का? implement करने का and so long as there is no law carrying out the policy laid down in the directives and so long there is no law carrying out the policy laid down in the directives मतलब इनको किस तरीके से carry करना है जो directives यहाँ पे दिये गए है इनको कैसे carry करना है? इसके उपर चुकि कोई law बना हुआ नहीं है neither the state, नहीं government, नहीं individual क्या कर सकता है? can violate any existing law आप किसी भी law को violate नहीं कर सकता है ठीक है साथ? फिर उसके बाद the directives per se do not confer upon और take away any legislative power from the appropriate legislature directives क्या है बिटा? सिर्फ guidelines से बोले क्या कहा गया है? कि अगर आप law को बनाओगे तो जो directives principles आपको यह नीचे में दिये गए हैं इनको ध्यार में रखना अगर रखोगे यहां में बहुत अच्छी बात है लेकि नहीं रखा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है चलेगा फुल यह नहीं कहा जाएगा कि आपने ऐसा क्यों नहीं किया फिर उसके बाद मलब गुमा फिरा के वही वाली बात जो यहां पर बोली जा रही है ultimately पूरे statement का मतलब क्या निकलता है that directive principles are not enforced by the court of law अगर directive principles को follow नहीं किया गया है तो ऐसे के इसमें आप court में case file करने की बात यहां पर नहीं कह सकते और नहीं यह का जा सकता है कि कि किसी भी law को इसलिए void मान लिया जाएगा क्यूंकि उनको directive principles को ध्यार में रखके बनाया नहीं किया था ठीक है पाच्पोपंट क्या कहता है the courts are not competent to compel the government to carry out any directive or to make any law for that purpose court यह भी नहीं कह सकता है कि आपको directive principles को follow करना है यह उनको follow करना चाहिए इस तरीके का कोई law बनाया चाहिए यह भी नहीं बोल सकते या फिर though it is the duty of the state to implement the directives क्या है यह state की duty है कि आपको क्या करना है directives to implement करना है मानना बोले ऐसा बूला हुआ है लेकिन it can do so only subject to the limitations imposed by the different provisions of the constitution upon the exercise of the legislative and the executive power by the state इन सबको द्यान में रखके आपको यह काम करना पड़ेगा understood the point अब यह मापको simply यहाँ पर बता दूँ कि अगर आपने यह पूरा भी नहीं पड़ा तो चलेगा simple तरीके से इसका एक chart जो है वो मैं आपको बना के दे देता हूँ क्या तॉपिक का नाम है डिरेक्टिव प्रिंसिपल्स और स्टेट पॉलिसी ठीक है कवर कहां किया गया है साब इसको बोले इसको कवर किया गया है पार्ट नम्बर फोर में और आर्टिकल्स की बात अगर आप करोगे तो 36 से लेके 51 तक आते है and apart from that अगर मैं इसके मतलब की बात करूँ कि इसका मतलब क्या निकलता है तो कहा गया है ऐसे प्रिंसिपल्स ठीक है ऐसे प्रिंसिपल्स जिनको ध्यान में रखकर रखकर कोई भी लौ बनाया जाना चाहिए इनको ध्यान में रखके लौ बनाओ बुले ऐसा यहां पर कहा गया है ठीक है बनाओ परिंस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्법टम्ysical से Istघए प्रिंसिपल वाइल मेकिंग एनी लॉउ ठीक है जब भी कोई लॉउ बनाय जा रहा है उस टाइम पे अगर इसको क्या नहीं किया गया है देन सच एक्ट और लॉ cannot be declared as wide उसको कह नहीं बोला जा सकता है उसको wide नहीं बोला जा सकता है understood the point ठीक है सब ये बात आपको समझ में आ गई ये है डिरेक्टिर प्रिंसिपल और स्टेट पॉलिसी के बारे में और इसके बाद अगर बात करें टाइट के बारे में मतलब की कौन से कौन से प्रिंसिपल है तो यहां से पढ़ लेते में क्याल से वही काफी रहेगा इंपोर्टेंट डिरेक्टिव प्रिंसिपल ये इंपोर्टेंट है इसमें एक्जाम में कोशिन जो है आपको पूछा जा सकता है To be specific, the principles are as follows सबसे पहला principle क्या है? State to secure social order for the promotion of welfare of the people मतलब government की ये जिम्हेदारी है कि society को properly maintain किया जाए दंगे वगरा नहीं होने चाहिए ठीक है? जो peace है society के अंदर वो peace बनी रहनी चाहिए ताकि जो समाज है, जो लोग है, उनका क्या हो सके? Welfare हो सके इसके संदर में अगर बात की जाए तो state must strive to promote the welfare of the people by securing and protecting as effectively as it may a social order in which justice, social, economic, political should inform all the institutions of the national life मतलब justice maintain करना जरूरी है society के इसाब से देखके चलना जरूरी है economic welfare के इसाब से देखके चलना जरूरी है और political शांती जो है वो बनी रहनी चाहिए उसके बारे में सोचना आपको जरूरी होगा the state shall in particular strive to minimize the inequalities in the income and endeavor to eliminate inequalities in the status, facilities and opportunities not only among the individual but also among the group of people residing in the different areas or engage in the different vocations मतलब यह कि लोग अपना काम कर रहे है लोग अपनी income जो हो उसको कमा रहे है लेकिन government की यहाँ पे duty बनती है इस बात को ध्यान में रखना कि लोगों के पास में income की opportunities जो है वो लगबख equal रहे हैं अगर अमीर बंदा है तो उससे tax जादा लीजिए अगर गरीब बंदा है तो उससे tax क्या लीजिए जहाँ पे जुगी जोपड़िया वगरा है जैसे अगर आप बात करेंगे MIDC जो आपका industrial development area जो आपका रहता है ठीक है तो वहाँ पे अगर factories रहेंगी शहर से थोड़ा दूर तो वहाँ के जो आजपास के लोग रहेंगे उनको क्या मिलेगा जोब के opportunity मिलेगी वो लोग होई के वही क्या करने जासकेंगे जोब करने जासकेंगे ठीक है तो इन सारे चीजों का ध्यान रखना आपको क्या होगा ज़रूरी होगा यानि कि ultimately अगर मैं पहली ही line को लेके चलूँ तो यह आपके लिए क्या होगा sufficient होगा कि government की duty है कि social order को maintain किया जाए ताकि लोगों की भलाई करी जासके उनका welfare जो है उसको promote किया जासके यह पहला आपका objective होना चाहिए यह principle ठीक है फिर दूसरा certain principles of the policy to be followed by the state the state particularly must direct its policy towards securing that the citizens men, women equally लगबख सेम बात है ना जैसा fundamental rights में अपने पढ़े थे लगबख वही बात है कि लोगों को सेम मान के चलना चाहिए ठीक है have the right to an adequate means of the livelihood हर किसी के पास में equal offer होना चाहिए equal opportunity होनी चाहिए कि अपनी जिंदगी जीने के जो साधन है means का मतलब क्या है यहां पे साधन वो उनके पास में क्या रहे adequate रहे ठीक है apart from that that the ownership and the control of the material resources of the community are so distributed as best to subserve the common good मलब जो भी resources बगड़ा है वो इस तरीके से distribute किया होने चाहिए ताकि सब का भला जो है वो किया जा सके apart from that that the operation of the economic system economic system हमारे country का जो भी है उसका काम जो भी चल रहा होगा वो इस तरीके से होना चाहिए which does not result in concentration of the wealth and mean of production to the common detriment मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि कुछ लोग जो already अमीर हैं वो और अमीर बनते जाए by doing the exploitation of poor people सबके भले के बारे में आपे सोचा जाना चाहिए फिर उसके बाद में there should be equal pay for the equal work for both men और women ये भेदवाव नहीं होना चाहिए कि अगर एक मर्द 12 गंटे काम कर रहा है उसको 50,000 के salary दी लेकिन वही 12 गंटे का काम अगर एक woman ने किया तो उसको 40,000 रुपे दी जा रहा है नहीं अगर दोनों का काम बराबर है दोनों का time बराबर है तो उनको payment भी क्या मिलना चाहिए equal मिलना चाहिए apart from that that the health and the strength of the workers health and the strength of the workers and children is not abused exploit नहीं करना है right against the exploitation यादा है लगबग वही वाली बात होगी लेकिन उसमें कहा गया था कि अगर exploitation किया जा रहा है तो action लिया जा सकता है यहाँ क्या कहता है यहाँ कहता है कि government को law बनाते टाइम पर यह धान देना है कि ऐसा कुछ ना because of that reason आपको बताऊं कि एक act बनाया गया है जिसका नाम है Factories Act 1948 उसके अलावा बहुत सारे acts बनाया गया है जिनको अगर मैं पूरा का पूरा एड कर दू कहा जाता है labor laws उसमें बताया गया है कि एक महिला को maternity leave जो है वो मिलने चीए छे महिने की जिसमें उसको salary भी मिलेगी उसमें बताया गया है कि अगर किसी भी factory में number of workers एक limit से जादा है तो वहाँ पे medical facilities होनी चाहिए वहाँ पे canteen होनी चाहिए अगर कोई महिला अपने बच्चे को लेके factory में आती है तो उसके लिए crunches होने चाहिए जहाँ पे उसका बच्चा जो वो खेल सकता है और time जो वो spend कर सकता है तो ऐसे बहुत सारी चीज़े जो है उसके बारे में law बना हुआ है क्यों बना हुआ है ऐसा law ऐसा law इसलिए बनाया गया है the reason being यह directive principles यहाँ पे दिये गए otherwise शार ऐसा law नहीं बनता ठीक है? चली क्या कहता है? that the health and the strength of the worker and the children are not abused and citizens are not forced by the economic necessity to enter evocation unsuited to their age or the strength the childhood and the youth are protected against exploitation and against moral and material abandonment अगर किसी युवा को रोजगार नहीं मिल रहा है तो government के जिमेदारी बनती है कि उसके लिए रोजगार उत्पन किया जाए उसके लिए रोजगार जो है वो बनाया जाए उसके opportunities बनाई जाए हमारे country का जो यूथ है वो बेकार नहीं जाना चाहिए उसके पास में opportunities की कमी नहीं होनी चाहिए इस बात का ध्यान रखना government के जिमेदारी है ऐसा यहां पे कहा जाए फिर उसके बाद़ the state shall secure that the operation of legal system जो भी legal system है they should promote justice on the basis of equal opportunity and shall in particular provide free legal aid by suitable legislation or the scheme or in any other way to ensure that the opportunities for securing justice are not denied to any citizen by reason of the economic and other disability मतलब यह कि अगर कोई इन्सान है जो कि court के case वगरा जो है उसके लिए fees भी नहीं कर सकता तो इसका मतलब यह नहीं है कि उसको justice नहीं मिलेगा just because of the reason because he will not be able to afford it economically सिर्फ और सिर्फ वो economically उसको afford नहीं कर पाएगा इसके लिए आप उसके साथ में क्या कर रहे हूँ आप उसको justice नहीं दिलवाओगे कैसा चलेगा answer is no because of that reason there is something जिसे आप क्या कहते हैं कि government की तरफ से भी advocate होते है government की तरफ से भी क्या होते हैं advocate होते हैं जो कि ऐसे cases में क्या करवाएगा आपको relief दिलवाने की कोशिश करेगा justice दिलवाने की कोशिश करेगा understood the point ठीक है सब now state must take steps to organize the village panchayat and enable them to function as units of the self-government गाओं की जो panchayat वगरा है उसके लिए proper तरीके से provisions रहने चाहिए ताकि गाओं के development के बारे में proper steps जो है वो यहाँ पर लिए जासके apart from that within the limit of economic capacity and development the state must make effective provision for securing the right to work to education, public assistance in case of unemployment, old age, etc because of that reason आपने 11-12 में पढ़ा भी होगा कि हमारे country के अंदर 5-year plans वगरा बनाया जाते है हमारे country के अंदर पर्धान मंतरी, सवरोजगार, योजना ऐसे वाले चीज़े जो है वो बनाई जाती है क्यों? ताकि ऐसे लोग जो पढ़ाई करके बैठ चुके हैं पर उनके पास में जॉब नहीं है उनको रोजगार दिया जासके ठीक है? कोई अगर old age वाला होगा उसके पास में काम नहीं है तो उनको रोजगार दिया जासके एक पढ़लर गाओं है जहां पर की और development किया जासकता है प्लस वहाँ के लोगों को रोजगार भी दिया जासकता है उसके towards कुछ काम किया जासके ठीक है? यह सब चीज़ है इसकी बात अपन नहीं करी वो proper होनी चाहिए सही होना जस्ट का मतलब यहाँ पर क्या है? सही होना अगर कोई lady है जो की pregnant है क्या उससे नौवे महिने तक काम करवाना फेक्टरी में ज़रूरी है? answer is no क्या बताया गया है? government ने बकायदा क्या किया है? छे महिने की paid maternity leaves का provision किया living wages and good standard of the life to all type of the workers and must endeavor to promote cottage industries on an individual of the cooperative basis in the rural areas मतलब जादा कुछ ना सही कम से कम उतना पैसा जित्ते से उसकी क्या उसके जो रोजी रोटी है वो कमें जासके दो टाइम का खाना जो वो उसको मिल सके दूसरा good standard of the life रोटी, कपड़ा और मकान ये उसके पास में आसके इसके लिए जो जो step लिए जा सकते है by the government उनको लेना चाही sir cottage industries अगर मैं हिंदी में बोलूं तो लगू उद्धोग मुम्बत्ती बनाने वाला काम हो गया ठीक है? या फिर जो paper bags होते है वो बनाने वाला काम हो गया इन सब को promote करना चाही है ताकि rural areas के अंदर भी proper development जो है उसको लाया जासके apart from that the state take steps by suitable legislation or in any other way या तो बोले law बनाओ या फिर किसी और तरीके से क्या करने के लिए to secure the participation of the worker in the management of undertaking undertaking का मतलब यहाँ पर क्या है company, established का मतलब क्या है company, or other organization मतलब company, ठीक है? उसमें जो worker है, अब अगर आप worker की बात करोगे है तो इनसान ही ना ऐसा दोड़ी होता है कि जो worker होता है उसके पास में दिमाग नहीं होता है, कई बार हो सकता है कि जो worker है वो इतने अच्छे तरीके से चीजों को manage कर सकता है कि शायर एक पड़ा लिखा manager भी ना कर पाए, तो ऐसे provision बनाए जाने जाने जिसमें जो बंदा worker वाला काम कर रहा है वो बंदा management में participate कर सके ऐसे provision जो है वो बनाए जाने जाने जी ठीक है, ताकि जो बंदा आज worker के तौर पे काम कर रहा है अगर उसके अंदर दिमाग होगा तो वो अपने आपके अंदर growth ला सकता है उससे उसका भी growth होगा as well as company का भी growth होगा organization का growth होगा ठीक है, apart from that the state must endeavor to provide a uniform civil code for all the Indian citizen मतलब आपको यहाँ पे क्या करना है एक ऐसा code बनाना है एक ऐसा law बनाना है जो कि सारे के सारे लोगों पे क्या होगा equally applicable होगा आगे चलके आप पढ़ेंगे भी executive के अंदर there will be something called as CPC जो कि 1908 का है यह आपको पढ़ना पढ़ेगा आगे चलके ठीक है, फिर उसके बाद में provision for the free and the compulsory education बात कर चुके है fundamental rights में यह fundamental rights में भी दे दिया गया है और directive principles में भी दे दिया sir, directive principles में लगबग वही वाली बाते बोली गई है जो की fundamental rights में भूली गई लेकिन आप यह कहेंगे कि अगर ऐसा बुला ही क्या था, तो फिर directive principles को बताने की जरुद क्या थी, simple सा point यहाँ पर यह है कि directive principles के साब से यह कहा गया है कि कल को जाके जब आपका parliament या फिर state tax literature law बनाएगा क्या करेगा law बनाएगा तो उस time पे आप इन बातों को ध्यान में रखके ही law बनाएगा ताकि यह जो principles से इनको follow किया जासके और सारी की सारी जो जनता है उनके हित में decisions को लिया जासके got it, done apart from that the state must promote the educational and economic interest वापर से देखे scheduled caste, tribe and other weaker section उनके development की बात जो होगा आपको करनी चाहिए उनके towards steps आपको लेने चाहिए फिर उसकी बाद state must regard it one of its primary duty to raise the level of nutritional आपने सुना होगा midday meal वगएरा ठीक है वो इसी की वजे से आ रहे nutritional and the standard of living and to improve the public health and in particular it must endeavor to bring about the prohibition of the consumption except for the medicinal purpose in intoxicating drink and of the drug which are injurious to the health मलब सिरी सिरी बात यह है कि nutrition की बात जब आप कर रहे हैं तो midday meal वगएरा का प्लान होना चाहिए फिर उसके बाद में अगर आप बात करते हैं standard of living के बारे में तो रोजगार की योजना होनी चाहिए फिर उसके बाद में अगर आप पब्लिक हेल्थ की बात करते हो तो सरकारी अस्पताल अच्छे होने चाहिए उसमें proper facilities होनी चाहिए फिर उसके बाद में अगर आप बात करते हैं किसके बारे में intoxicating drinks के बारे में सर क्या cocaine वगएरा heroin वगड़ा ये सब allow किया जाना चाहिए नहीं सब नहीं होना चाहिए उल्टे law ऐसे होने चाहिए कि अगर किसी medicinal purpose के लिए इन drugs के इस्तिमाल हो रहा है तो ठीक है बट otherwise इन drugs के इस्तिमाल का weed के इस्तिमाल का allow नहीं किया जाना चाहिए जो कि हमारे health के लिए क्या है हानिकारक है ये कहता है आपका article number 47 just take a readout अपने को करना है इसको ठीक है फिर उसके बाद में the state must organize agriculture and the animal husbandry on the modern and the scientific line and improve the breed and prohibit the slaughter slaughter मतलब काटना slaughter of the cows and the calves and other milch and the drought kettles ये बहुत important सब बोले हमारे country की बात अगर की जाए तो हमारे country जो ना वो कृष्षी परधान दी इस agriculture हमारे country में बहुत जादा है कोई time हुआ करता था अभी फिलाल तो industries बढ़ गई है बट कोई time था जब 60% of the income जो आती देना हमारी country में GDP का 60% जो था वो किसके वज़े से था अगरी कल्चर की वज़े से तो ऐसे case में क्या decide किया गया था कि हमारी country में जो अगरी कल्चर है या एनिमल हजबेंट्री है ठीक है उसको और modern करने की कोशिश की जाए हाला कि हम देख भी रहे हैं आज के time बगर आप किसी भी गाउं वगरा में जाते हैं तो बैल गाड़ी वगरा बहुत कम लोग यूज़ करते हैं ट्रेक्टर्स आ गए कल्टिवेशन की मशीन्स आ गई इक्विप्मेंट्स वगरा आ गए ठीक है देक्विशन के अगरवक जो भी लॉज आपके बनाये जाएंगे उनको इस ही सबस्टाप को बनाना है कि जो भी हमारा इनवार्मेंट है उसको क्या क्या है? जसके सेफगार्ड करें उसको प्रेटेट करें और उसको और ज्यादा इंपरूब करें और wildlife अगरा जो है उसको भी क्या करें, improve करें उसके against में कुछ भी decide करना नहीं है फिर apart from that, protection of the monuments monuments मतलब ऐसी जगे या ऐसी चीजे या ऐसे structure जो की historical type के पुतले अगरा जो बनाए गए हैं, उनका protection किया जाए ऐसा होना चीए and places and the objects of the national importance is obligatory upon the state जितनी भी धरोवर, monuments का मतलब धरोवर, ठीक है for example जो खुदाई वगरा में, मोहन जोदड़ो ये सब की जो अपने को ये मिले थे, पुराने अवशेस वगरा मिले थे वो सब, खजुराहो के मंदर, ठीक है ये स्टेट को बोला गया, फिर अपार्ट फूम देट, the state must separate the executive from the judiciary in the public service of the state ये तो बिल्कुल किया हुआ है, अगर मैं judiciary की बात करूँ, मैं आपको पहली बताया था, judiciary independently काम करती है ठीक है, अगर मैं executive body की बात करूँ, जिसमें कौन आते है बेटा, ministry आती है M.C.A. हो गया, ये ministry of finance हो गया, ministry of education हो गया, ठीक है तो ये और judiciary दोनों क्या है, अलग-अलग, उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि judiciary system के उपर executive का दबाप नहीं रहेगा, judiciary system जो भी decide करेगी वो अनबाइस तरीके से decide करेगी, और अगर executive को कुछ भी गलत करते हुए पाया तो उसको बोल सकते कि तुम ये काम क्या कर रहे हो, गलत कर रहे हो, understood, फिर उसके बाद में, in the international matter, cross-border matter जो आपके रहेंगे, the state must endeavor to promote peace and security, maintain just and the honorable relation in respect of international law between the nations, treaty, obligations and increase the settlement of the international dispute by the arbitration, ये बहुत ही ज्यादा important वाली बात क्या सब बोले हमारे country के, दूसरी country के साथ में जो relations है, उनको बहुत ही सोच समझके शान्ती पुर्वक, security के साथ में सुलजाये जाने चाहिए ठीक है, कल को जाके, अगर किसी भी type का को dispute create होता है between the countries, इंडिया और चाइना के बीच, इंडिया और पाकिस्तान के बीच बंदा बीच में appoint किया जाता है, जो कि दोनों पक्षों की बात को सुनेगा और उसके हिसाब से decide करेगा कि सही कौन और गलत कौन, किसकी बात सही, किसकी बात गलत, यह decide करेगा, ठीक है, तो वो किया जाना चाहिए और ऐसा नहीं होना चाहिए, कि dispute है, चलो बोले पन क्या कर करक्ते हैं, क्यों आपके लड़ाइ कर लेते हैं, क्यों है अगर ऐसा करेंगे, तो हमारे country की जो resources हैं, वो भी तो waste होंगे, वो waste होंगे, इसका impact जो है वो economy में पड़ेगा, और हमारे country की जो लोग हैं, जो सिपाही हैं, वो लोग भी मरेंगे, क्या यही objective हमारा है? नहीं, ह बढ़ाई वाला काम करना बढ़ाई करना यह हमारा काम नहीं है बराबर तो अगर लडाई हो रही होगी तो ऐसे कि इसमें पहले हम लोग कोशिश यह करेंगे कि उस पढला चीज को सुलजाये जाज़े अगर लास्ट रिजॉट् लडाई ही बचती है तो भी आपकी मर्जी है पहले हमने बोला कि directive principles को follow करके ही काम करना पड़ेगा जरूरी नहीं आपकी मर्जी है अगर कहीं पर surgical strike करना चाहते हो कर दो बोले कोई पंगे वाली बात नहीं चलेगा in case of international matters it's okay आप देख लो बोले लेकिन वो करने के पहले देख लिना कि क्या ये करने से solution हो सकता है या वही आपका last resort अगर आप कहते हैं कि नहीं सर वही last resort है go ahead कोई दिक्कत नहीं है you can do that understood the point that's it तो ये थे कि आपके directive principles मैं कहूंगा कि directive principles पे बहुत ज़ादा जोर देनी की ज़रत नहीं है क्योंकि इस में से questions उतने ज़ादा नहीं आएंगे कि article number ये क्या कहता है लेकिन हाँ ये ज़रूर दीजेगा कि अगर मैं directive principles की बात करूं तो part number 4 में दिये गए हैं इसमें से क्यों आ सकता है article 36 से 51 में इसके बारे में बात की गई है इसमें से क्यों आ सकता है apart from that सबसे important point ये है कि they are not legally enforceable just like the fundamental rights fundamental rights अगर infringe होते हैं तो आप court के पास जा सकते हैं लेकिन law बनाते टाइम पे directive principles को follow नहीं किया था इस बात की basis पे court पे नहीं जाय जा सकता या court ये नहीं कह सकता कि law क्या है invalid है just because इनको आपने comply करके law को नहीं बनाया understood the point अगर आपको लगता है कि आपको directive principles लिखने हैं तो आप यहां पे उसको लिख भी सकते हैं ये आपका homework ठीक है but copy paste मत कीजेगा otherwise कोई मतलम नहीं आएगा conceptually आप इसको क्या करेंगे लिखेंगे और ये जो है इसको आप क्या करेंगे properly no doubt कर लीजे करेंगे done चल बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अगले topic के बारे में that is what fundamental duty is very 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 much important fundamental rights आपको एक right दिया जा रहा था जिसने आपको ये कहा गया था चिंता मत करो माना की government नाम की जो चीज़ उसको बनाई गई है बट वो आपके भले के लिए बनाई गई आपके साथ में सब अच्छा होगा लेकिन एक second अगर सिर्फ और सिर्फ आपके favor की बात की जाए तो आप तो सरपे चड़ जाओंगे आप बोलोगे कि मैं ही राजा हूँ सब कुछ मेरे लिए हो रहा है मेरी किसी के towards को जिम्मेदारी नहीं बनती है लोगों को मेरे towards जिम्मेदारी जो है क्या करनी पड़ेगी निभानी पड़ेगी कैसा चलेगा answer is no ध्यान दीजेगा यहाँ पे हमने क्या कहा कि constitution जो है it is by the people of the people for the people ठीक है तो इसमें जहां हमारे कुछ अधिकार बनते हैं तो वहां हमारे कुछ duty भी बनते हैं वो भी basic वाले fundamental वाले बाकी कुछ अगर आप नहीं भी करते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बट कम से कम जो यह fundamental duties है न यह duties को आपको क्या करना पड़ेगा निभाना पड़ेगा हलेकि यह भी बहुत आसान आसान है देख लेते हैं क्या क्या बोलता है यहां पे अच्छ तरीके से सर, fundamental duties आर्टिकल कौन सा दिया गया है 51A आर्टिकल कौन सा है 51A डिरेक्टिव प्रिंसिपल्स के जस्ट बाद में उसको अबाइड करना है उसको मान के चलना है कोई भी ऐसा काम नहीं करना है जो कि क्या रहे अनकॉंस्टिटूशनल रहे यह कॉंस्टिशन के अगेंस्ट रहे ठीक है साथ रिस्पेक्ट इट्स आइडल्स एंड इंस्टिटूशन्स अगर आप तिरंगी का अपमान करने के बारे में सोचेंगे गलत हो जाएगा मतलब आप फंडमेटल डूटी को नहीं नहीं बारे अगर आप नैशनल एंथम का सम्मान नहीं करते हैं तो वो भी चलेगा क्या नहीं साब नहीं चलेगा बीच में कुछ केसेज आपने देखे होंगे कि कोई मूवी थेटर है उसमें नैशनल एंथम जो है वो बज रहा है और कोई बंदा वहां पे खड़ा नहीं हुआ ठीक है एक मतलब अलग पॉइंट है यह मेरा परसनल अपिनियन है अगर नैशनल एंथम चल रहा है उस पर आप खड़े नहीं हुए तो क्या यह कहा जाएगा कि आप उसका सम्मान नहीं कर रहे है मेरे सब से नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए ऐसा कहीं पर लॉव में भी लिखावा नहीं ठीक है और खड़े सब यह ऐसे ही खड़े होना ज़रूरी है क्या नॉर्मली मतलब ऐसे भी तो खड़े हो सकते सम्मान करने का मतलब क्या है कि आप उसके बारे में गलत सोचते नहीं हो आप उसके बारे में गलत कहते नहीं हो उसे कहा गया है क्या करना सम्मान करना अब्यूस तोड़ी कर रहे हैं अगर कमर में दर्द होगा अगर कोई बंदा विकलाम होगा तो कैसे करेगा विचार विल देट बी पॉसिबल ठीक है तो समान मेरे हिसाब से समान करने का अब सिर्फ यह नहीं होता कि आप खड़े ही रहेंगे और वह एकदम सावदान खड़े हो सकते हैं साथ आप नॉर्मली अगर मुझे बोलते हैं साथ में अगर आप जंगनमन गाते हैं तो वो भी एक समानी है उसको अपना नहीं कहा जाएगा अंडर्सूर दा पॉइंट कहने का मतलब यह है कि कॉंस्टिशन जो है उसकी इज़त करना है हमारे जितने भी आइडल रहे हैं साथ नतर्रा सिनानी जितने भी रहे हैं जिन्हों ने देश के लिए कोई भी कॉंट्रिबूशन किया है उन सब का समान करना है इंस्टिटूशन का समान करना है नेशनल फ्लैग तिरंगे का समान करना है और नेशनल एंथम जन गनमन ठीक है वंदे मातरम वाला ने तो उसका सम्मान जो है वो अपने को करना है अपार्ट रूम देट तो चेरिश एंड फॉलू दर नोबिल आइडल्स विच इंस्पायड आर नेशनल स्ट्रगल फॉर दर फ्रीडम जितने भी लोगों ने सवतंता सेनानी के तौर पे काम किया था उन सभी का सम्मान कीजे और उनको चेरिश कर चेरिश करने का मतलब क्या है उनको जितना उसके उतना प्रमोट कर ताकि आने वाली जो पीडी रहेगी उनको इस चीज का पता रहे कि यह जो आजादी मिली है यह फ्री में नहीं मिली इसके लिए हमारे जो पुरवज है उन्होंने लड़ाई लड़ी ठीक है फिर उसके बाद में तो अफोल एंड प्रोटेक्ट दा सोवर्निटी सोवर्निटी का मतलब क्या होता है वेटा सुपरमेसी ठीक है सोवर्निटी, यूनिटी एंड इंटेग्रिटी ओफ इंडिया इसका ध्यान हमको रखना है अगर कल को जाके कहीं पे लड़ाई हो जाती है पाकिस्तान या फे चाइना के साथ में तो हम लोगों को वहाँ पे खड़े रहना चाहिए और कभी भी तयार होना चाहिए अगर हमें जाना पड़े आर्मी जोइन करनी पड़े हम तयार है कर लेंगे लड़ लेंगे ठीक है अपार्ट वम देट तो प्रमोट हार्मणी हार्मणी मतलब एकता काइंड ओफ एकता ठीक है पीस बोल दीजे एकता बोल दीजे वेलफेर बोल दीजे अब एकता अब अब ऐसा कोई भी काम नहीं करना चाहिए जिससे किसी भी महिला का अपमान किया चाहिए पुराने जमाने में हुआ करता था ठीक है कहा गया है कि अब हम को ऐसा नहीं करना है महिला का सम्मान करके चलना है भाईचारा बढ़ाना भाईचारा बढ़ाना है एक दूसरे के फाइदे की बाते जो है वो अपने को करना understood या to value and preserve the rich heritage of our composite culture ठीक है ये करना है to protect and improve the natural environment including the forest lake, river and wildlife सर ये तो state को भी का गया था सर सिर्फ state नहीं हमारी भी जिम्यदारी है कल को चले मत जाना जाके कोई काला इन मार के मत आ जाना बाकी result क्या निकलेगा वो आपको पता है ठीक है फिर उसकी बाद में to develop the scientific temper humanism and spirit of the inquiry and reform मतलब ऐसा नहीं कि सब कुछ आपने government के उपर छोड़ दिया कभी-कभी जब विब्दा आती है तो ऐसे केस में आपको भी आपकी जो जिम्यदारी है वो निभानी है जिस field के अंदर जैसा आप काम कर सकें हो सकता है कि scientific nature का काम होगा हो सकता है कि इंसानियत का काम करना पड़े हो सकता है कि आपको कुछ चीजों का inquiry करना पड़े या फिर reform करने के लिए आपके जरुद पड़े तो जो चीज़ें आप से country को बहतर बनाने के लिए की जा सकते हैं उनको कीजिए ये आपकी basic duty रहेगी फिर उसके बाद to safeguard the public property and to abjure violence abjure का मतलब क्या ओदर बेटा मना करना या refrain ठीक है violence को बड़ावा नहीं देना है उसको क्या करना है abjure करना फिर उसके बाद to strive towards excellence अपने आपको और बहतर बनाईए आप बहतर बनोगे तो society बहतर बनेगी economy बहतर बनेगी और हमारी country क्या होगी वो बहतर बनेगी अपने आपको develop करनी की बात करता बैसाब यहां पर अपने आपको आप develop कीजे आप अपने आपको पहले सो और excellent बनाईए in all sphere of the individual and collective activity so that the nation constantly rise to the higher level of endeavor and achievement जैसा मैंने आपको बताया आप आगे बढ़ोगे तो देश आगे बढ़ेगा तो वो अंको करना अच्छी ठीक है now since the duties are imposed upon the citizen and not upon the state states के लिए का आते है directive principle हमारे लिए क्या है fundamental duties legislation is necessary for their implementation मतलब इन duties को implement करने के लिए law का होना क्या होगा जरूरी होगा the duties can't be enforced by the writs obvious ही बात है duties का infringement थोड़ी होता है तो उसके लिए writs को कैसे आप वो करेंगे writs is not the solution for that ऐसा बोला गया सुरे नारायन versus union of India के case के अंदर got the point अब ये बहुत ही brief में आपको दिया गया कि fundamental duties आपके क्या-क्या बनती है तो इसके लिए तो क्या ही बनाना है इनको अब अच्छे से देख लीजिए